नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rational World में। दोस्तों आज हम लोग चर्चा करेंगे, आपने नाम सुना होगा, एक कोई जग्गी वासुदेव हैं और उन पे बहुत सारे जो उनकी बातें हैं वो पब्लिक में शेयर हो रही हैं। बहुत सारे लोग उस पर सोच विचार करते हैं। बहुत लोगों का मानना है कि वो काफ़ी साइंटिफिक बातें करते हैं, तो इसलिए हम आज पूरा उसकी फैक्ट चेकिंग भी कर लेंगे और जो भी जो कंक्लूजन होगा, जो बातें होंगी वो सबके सामने आ जाएंगी कि वो कितने साइंटिफिक बातें करते हैं। कुछ लोग उन्हें स्पिरिचुअल गुरु की तरह ट्रीट करते हैं, कुछ लोग सोचते हैं कि वो कोई स्पिरिचुअल गुरु हैं, तो वो भी हम देख लेंगे कि उनकी स्पिरिचुअलिटी क्या है, वो क्या बताना चाहते हैं, क्या पब्लिक को मैसेज देना चाहते हैं, वो सारी बातें यहाँ सामने आ जाएंगी। तो ये हम लोग शुरू करते हैं। ये आपने देखा होगा, इनका, इनको तो पहचानते ही होंगे आप लोग, आप लोगों के पास भी मैसेज गया होगा। मैं पहले आप लोगों से ये कहूँगा कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कर दीजिए ताकि जो भी पब्लिक है उन लोगों को इनके बारे में पता चल जाए, क्योंकि ये काफ़ी फेमस हैं और बहुत सारे लोग इनके चक्कर में फंसे हुए हैं। सबको लगता है कि कुछ तो सही बता रहे होंगे, इतना गलत कैसे कोई बता सकता है, कुछ ना कुछ तो सच्चाई ज़रूर होगी। तो इसीलिए इनको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाना, इनकी सच्चाई जो है ज़रूरी है। हम बहरहाल हम लोग आगे बढ़ते हैं। अ, सबसे पहले तो मैं यहाँ पे Legal Disclaimer दिखा देता हूँ। यहाँ पे जो भी प्रेजेंटेशन होती है, यहाँ पे जो भी डिबेट्स होती हैं और यहाँ पे जो भी बातें होती हैं, उनका उद्देश्य साइंटिफिक temperament को इंकरेज करना है। तो चले आगे बढ़ते हैं हम। मैं सबसे पहले तो इनके कुछ बातें जो हैं उसको दिखा देता हूँ, ये क्या कहना क्या चाहते हैं। और उससे पहले मैं थोड़ा सा आप लोगों को आइडिया दे देता हूँ कि आज 21वीं सदी में भारत में अलग-अलग तरह के बाबा उभरे हैं। पहले प्राचीन काल में क्या था कि जो भी भारत की सम्यक कल्चर था, श्रमण परंपरा थी, तो उसी में से थोड़ा-सा उठा के या थोड़ा जादू टोना दिखा के लोग अपना-अपना धर्म मत पथ उठा लेते थे। लेकिन सबको एक बात पता थी कि आप बुद्ध को डिनाई नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो भारत के कोर थे। तो सब बुद्ध को ही लेकर अपनी-अपनी कुछ न कुछ बातें वहाँ पे रख देते थे। जैसे शिव मार्ग आया, शैव मार्ग जो नाइन्थ सेंचुरी के बाद आया, तो उसने भी बुद्ध का ही जो स्तूप था उसको शिवलिंग वगैरह कहना शुरू किया। फिर इसके बाद से जो थेरवादी थे ना, थेरवादी ही स्तूप बनवाते थे और जो मूर्ति महायानी जो मूर्ति पूजा बनाते थे, मूर्तियाँ बनाते थे, उनको जो इसके बाद से शैव मार्ग के बाद से जो वैष्णव मार्ग आया, उसने 11वीं 12वीं सदी में कब्जा किया और मूर्तियों को ही विष्णु विष्णु कहना शुरू कर दिया, बौद्ध प्रतिमाओं को, बोधिसत्वों को, बुद्ध को ही बना के। तो इन दोनों ब्रांचेज ने एक एक ने थेरवाद को कब्जा किया और दूसरा ने जो महायान शाखा थी उसको कब्जा किया और इस तरह से ये सब अपनी गाड़ी आगे बढ़ाते गए। तो उस समय उनके लिए बड़ा आसान था कि बुद्ध की ही बातों को तोड़ मरोड़ के पेश कर दो और बाहर से मुस्लिम को भी बुला लिए थे। अब कोई शासक भी नहीं था भारत का, तो बहुत आसान था इन लोगों के लिए अपनी चीज़ों को आगे बढ़ाना। तो इसीलिए ये लोग आगे बढ़ाते गए। लेकिन आज जब 21वीं सदी है, जब देश आज़ाद हो चुका है, जब साइंस इतनी प्रगति पे है, टेक्नोलॉजी काफ़ी आगे बढ़ चुकी है, तो अब किसी के पास ऐसा कोई निंजा तकनीक नहीं है कि किसी चीज़ को आसानी से पब्लिक को बेवकूफ़ बना सके। तो आप देखे होंगे मार्केट में तीन तरह के बाबा घूम रहे हैं। एक होगा जो पूरे सरेआम धड़ल्ले से ही आ, मतलब जितने अंधविश्वास है, पाखंड है, उनको मान रहा होगा और वो ये क्या कहेगा कि भाई आप लोग इतने थोड़े विद्वान हो गए हो, आप दो चार किताबें पढ़ लिए हो, आप थोड़ी मोड़ी ये चीज़ें पढ़ लिए हो, इसका मतलब ये थोड़े है कि आप बहुत ज़्यादा विद्वान हो गए हो। तो ऐसे कह के वो अपने धंधा पानी जो है चला रहा होगा। और इस पर आप देखें मार्केट में बहुत सारे ऐसे कथावाचक हैं जो सीधे सीधे सरेआम इस तरह की कथाएं वाच रहे हैं और अपना धर्म का धंधा जो है चलाए जा रहे हैं। कईयों पर मैंने स्ट्रीम भी की है। तो ये एक तरह के बाबा हैं। एक दूसरे तरह के बाबा आ गए हैं, उनका क्या कहना है कि भाई जितनी भी भारत के जो सम्यक परंपरा की जितनी भी जो शिल्प कला थी या भारत का जितना भी ऐतिहासिक जो धरोहर है, उसको ये उठा के बढ़ा चढ़ा के दिखाना शुरू करेंगे और फिर उसको अपने रामायण महाभारत या किसी देवी देवता से जोड़ लेंगे और फिर कहेंगे ना इन सब में साइंस है। तो उनके जितने चेले चपाटे हैं वो क्या करेंगे कि पोस्ट बना बना के, अब कोई मंदिर मिल गया, भले ही वो 500 साल पुराना हो, भले ही 100 साल पुराना हो, उसको भी, उसकी भी फोटो, उसकी भी शिल्प कला को उठा के ऐसे दिखाएंगे जैसे ये हजारों साल पुराना हो या दस हज़ार, पाँच हज़ार या सत्रह लाख साल पुराना हो, ऐसे दिखाएंगे और फिर बताएंगे देखो इसीलिए हिंदुइज्म में विज्ञान है, इतनी शिल्प कला है, ये है। तो ये दूसरे तरह के बाबा लोग इस तरह की बातें कर रहे हैं, स्यूडो साइंस फैला रहे हैं। और एक तीसरे तरह के भी बाबा आ गए हैं मार्केट में। इन तीसरे तरह के।
जो बाबा हैं उनकी तो कहानी ही बिल्कुल गजब की है। इनका क्या कहना है कि ये जो एक तर्कसंगत बातें होती है उस तरह से ये प्रेजेंट करेंगे, क्योंकि इन लोगों को ये आइडिया हो चुका है कि आज 21वीं सदी में सबको बेवकूफ़ नहीं बनाया जा सकता है। जैसे जो अनपढ़ पब्लिक थी प्राचीन काल में, तो उनको बड़ा आसान था, एक शब्द बोल दो और लोग उसी को लकीर मान के फ़कीर बन जाते थे। लेकिन अब वो तो समय नहीं रहा, अब सबके हाथ में मोबाइल है, टीवी है और कंप्यूटर है, कहीं भी बच्चा सर्च वर्च कर लेगा, खोज खाज के देख लेगा, किताबें हैं ढेर सारी, अवेलेबिलिटी है, लाइब्रेरी है, कहीं से भी बच्चा पढ़ लेगा, जानकारी निकाल लेगा। तो इतना आसान नहीं है उन्हें बेवकूफ़ बनाना। तो इन लोगों ने एक नया तरह का गेम खेला है। ये क्या करते हैं कि जो सुपरस्टिशियस जो बातें हैं, जो अंधविश्वास है उसको और उसमें थोड़ा-सा मिक्सअप करते हैं जो भारत का जो ऐतिहासिक जो जिसको लोग ऐतिहासिक मान बैठे हैं लेकिन वो ऐतिहासिक नहीं है, जो काल्पनिक चरित्र हैं, जो महाकाव्यों के जो पात्र हैं, नायक हैं, उनको और अंधविश्वास को दोनों मिश्रित करके और ऐसे प्रेजेंट करते हैं जैसे पब्लिक को क्या लगता है कि यार बाबा तो बड़ा तर्कसंगत बात कर रहे हैं। वो किसी को बुरा भी नहीं कहेंगे, वो तारीफ भी करते रहेंगे। जैसे उनसे आप पूछेंगे कि अच्छा ये बताइए कि आपका शिव जो है बुद्ध के कंपेयर में दोनों में क्या अंतर है, तो वो ना बुद्ध की बुराई करेंगे या ना शिव की बुराई करेंगे। लेकिन शिव को ऊंचा उठाने के लिए बुद्ध की बात करते करते, बुद्ध की तारीफ करते करते धीरे से उसमें एक अपना गोटी खेल देंगे और पब्लिक को लगेगा कि हाँ यार ये बड़े अच्छे बाबा हैं। अब जो बुद्ध का भक्त होगा या बुद्ध के जो अनुयायी होंगे उनको भी लगेगा चलो कम से कम बुरा तो नहीं कर रहा है, थोड़ा सा चलो कमतर दिखाया लेकिन बुरा तो कम से कम नहीं कर रहा है ना, मान तो रहा है कि हम बुद्ध लॉजिकल बातें थे। तो वो इस तरह का गेम खेलेंगे कि इन पर कोई आपत्ति भी नहीं कर सकता है। और ये क्या करते हैं कि इस तरह के अंधविश्वास परोस-परोस के और पूरे पब्लिक को गुमराह करते हैं। और ऐसे बाबा अब तेजी से उभर रहे हैं जो थोड़े से एजुकेटेड है, पढ़े लिखे हैं, और ये इस धंधे में उतर के और पूरे जो पब्लिक है, पढ़ी लिखी जो एजुकेटेड पब्लिक है, उनको गुमराह कर रहे हैं। तो ये जो आप आज जग्गी वासुदेव की जो बात होने वाली है, ये इसी तीसरे कैटेगरी के हैं। ये अपनी सारी बातों को इस तरह से प्रेजेंट करते हैं जैसे लगता है कि यार बड़ा तर्कसंगत बात कर रहे हैं। इनसे आप कोई भी सवाल जब बात करोगे तो ऐसा दिखाएंगे, ये क्या करेंगे कि जो हंसुए की शादी होती है ना, उसमें खुरपे का गीत होता है। अब मान लीजिए कि कोई ऐसा बंदा आया जिसको ना हंसुए के बारे में पता है ना खुरपे के बीत बारे में पता है, बस उसको ये पता है कि शादी में गीत गाया जाता है। तो वो सोच रहा है कि हाँ चलो गीत तो गाए गा ही रहे हैं, बाबा साहब कुछ ना कुछ तो बता ही रहे हैं। अब उसको फ़र्क नहीं पता है। लेकिन जो तर्कसंगत लोग हैं, जो तार्किक है, जो रेशनल है, वो उस चीज़ को पकड़ लेते हैं कि बेटा यहाँ तो खुरपे की बात ही तू हंसुए की गीत गा रहा है। वो तुरंत इनकी चतुराई पकड़ लेते हैं। तो जग्गी वासुदेव के चक्कर में बहुत सारे लोग इसलिए फंस गए क्योंकि उस चतुराई को वो पकड़ नहीं पाए। उनको लगा कि यार इंग्लिश बोल रहा है, विदेशों में जा रहा है और वहाँ जा रहा है, वहाँ जा रहा है। एक तो सबसे बड़ी खास बात क्या हो गई है कि जितने भी एजुकेशन संस्थान हैं या कहीं-कहीं बड़ी-बड़ी जगह है, तो और विदेशों में तो क्या होता है कि जब भी कोई भारत से वैसा कोई आता है आध्यात्मिक गुरु या इस तरह की कोई जाता है, तो अगर आप उनसे रिक्वेस्ट करें तो वो बुला लेते हैं कि आओ भाई हम तुम्हारी बात सुन लेते हैं। उन लोगों को किसी की बात सुनने में कोई दिक्कत नहीं है, भैया हम आपकी भी विचार सुन लेते हैं। डेमोक्रेसी क्या होती है? डेमोक्रेसी में या फ्रीडम ऑफ स्पीच क्या होती है कि आपकी जो विचारधारा है वो हम सुन लेते हैं। तो उसके फ़ायदा उठा के ये लोग कहीं के किसी संस्थान में या कहीं-कहीं जगह पे जाके अब फ्रीडम ऑफ स्पीच का फ़ायदा लेते हुए वहाँ पे अपनी बातें रख लेते हैं। उनके अनुयायी भारत में ऐसा प्रचार करते हैं कि देखो देखो अगर उन उनकी बात में दम नहीं होता, अगर वो इतने बड़े रिलीजियस गुरु नहीं होते, तो वो यूनिवर्सिटी वाला उनको बुलाता, वो लोग उनको बुलाते हैं। तो यहाँ की पब्लिक सोचती है हाँ यार वो ज़रूर सही बोल रहे हैं, तभी तो देखो अंग्रेज हैं, अमेरिकन्स हैं, यूरोपियन देश हैं, वो भी उनकी चीज़ों को उनको बोलने का मौका दे रहे हैं, अब बुला रहे हैं अपने यहाँ। लेकिन वो लोग असल गेम को नहीं समझ पाते कि उन देशों में फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात होती है, किसी को भी कोई बात कहने की आपत्ति या प्रतिबंध नहीं है। तो आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं इनका कारनामा। ये एक जो वीडियो है इसको मैं शेयर करने की कोशिश करता हूँ, जरा एक एक करके इनकी बात को हम लोग सुनेंगे, देखेंगे ये क्या बोलना चाह रहे हैं।
को आम तौर पर जो तरीके बताए वो हमेशा कई जीवन कालों तक के लिए थे। आप इसे आज साफ तौर पर देख सकते हैं। बौद्ध बात करते हैं वो हमेशा कई जीवन कालों की साधना की बात करते हैं।
मेरे ख्याल से इनकी साउंड नहीं आ रही होगी, इनका साउंड मैं लाने का प्रयास करता हूँ।
तो अगर आपके पास
ये सुनना ज़रूरी है क्योंकि जब तक हम लोग इन्हें सुनेंगे नहीं तब तक हम लोग इन्हें सही से पकड़ नहीं पाएंगे कि दरअसल ये बताना क्या चाह रहे हैं।
आम तौर पर जो तरीके बताए वो हमेशा कई जीवन सुरक्षित है। आपका जीवन पूरा हो गया अगर आप बस इसमें कूद जाएं, बस हो गया, आप बस गिरते रहते हैं।
मेरे ख्याल से साउंड आप लोगों को नहीं आ रही होगी ना?
अगर आप गिर रहे हैं तब अगर आप कुछ हजार फुट के लिए पैराशूट न खोलें तो उस दौरान आपको पता नहीं चलता कि आप
अच्छा, मैं ऐसा करता हूँ इनको दूसरी जगह से प्रयास करता हूँ इनको चलाने का। तो यहाँ पे साथियों आपने सुना कि इन्होंने किस तरह से अपनी बातें रखी हैं। इनका ये कहना है ये दरअसल हुआ क्या था कि एक बच्चा जो है इनसे एक प्रश्न पूछ देता है कि जो गौतम हैं, गौतम बुद्ध जो हैं और शिव जो हैं, इनके बीच में वो जानना चाहता है कि किसका मार्ग बेहतर है। तो sadguru क्या करते हैं कि उसका उत्तर देते हैं और बताते-बताते उसमें भ-, भावनाओं में बह जाते हैं और क्या बताते हैं कि जो गौतम का जो मार्ग है वो बड़ा लॉजिकल मार्ग है, बड़ा अच्छा मार्ग है और उनके जो अनुयायी हैं वो कई जन्मों की बातें करते हैं। तो यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, इन्होंने पुनर्जन्म शब्द नहीं इस्तेमाल किया। अब बिना इस्तेमाल किए इन्होंने जन्मों की बात, कई जन्मों की बात जो है कर दी, यानी पुनर्जन्म स्थापित कर दिया यहाँ। ये इतने बड़े धुरंधर खिलाड़ी होते हैं ये लोग, इनको दरअसल इनकी बातों से आम तौर पे लोग जो है वो नहीं पकड़ पाती है, लेकिन हम लोग जो रेशनल व्यक्ति हैं वो आसानी से इनको पकड़ सकता है। इस बंदे ने ऐसा दिखाया यहाँ पे कि वो गौतम बुद्ध की बड़ी अच्छाई बता रहा है, बड़ी सारी चीज़ें बता रहा है, लेकिन धीरे-धीरे करते-करते इन्होंने पुनर्जन्म स्थापित कर दिया और क्या कह दिया, अगर आपके पास इतना धैर्य है, इतने इतने जन्मों का या इसका, तो फिर आप ये मार्ग अपना सकते हैं। समझ रहे मेरी बात को? अच्छा, यहाँ पे ये लोग लिख रहे हैं नो साउंड। नहीं, अभी साउंड मैं फिर से दोबारा सुनाऊंगा आप लोगों को। आवाज़ नहीं आ रहा है, मेरी भी आवाज़ नहीं आ रही आप लोगों को? मेरी आवाज़ नहीं आ रही है? ये कोई बोल रहा है कि आवाज़ नहीं आ रही है। तो मैं इनको अब फिर से जो है आप लोगों को सुनाता हूँ। अच्छा, वीडियो नहीं सुनाई दी सर, वीडियो नहीं सुनाई दी। ये बोल रहे हैं कि वीडियो की आवाज़ जो है किसी को सुनाई नहीं पड़ी। क्या सिस्टम में प्रॉब्लम आ गई? ये sadguru ने जादू टोना कर दिया क्या? अरे भाई sadguru, ऐसा मत करो यार, आज तुम्हारी पोल खुलने वाली है, ऐसे जादू टोना करोगे तो कैसे काम चलेगा भाई? ये भाई इसमें क्या चक्कर क्या आ रहा है? ये रहा, ये कर दिया मैंने ओपन, ये यहाँ पे तो आ गया, यहाँ पे तो दिखा रहा है, एड टू स्क्रीन भी हो गया,
को आम तौर पर जो तरीके बत वो हमेशा कई जीवन कालों तक के लिए थे।
लेकिन साउंड, साउंड नहीं आ रहा है यहाँ से, और वहाँ से कर रहा हूँ, मुझे तो सुनाई पड़ रहा है, आप लोगों को क्यों नहीं सुनाई पड़ रहा है ये मैं नहीं समझ पा रहा।
आप इसे आज साफ तौर पर देख सकते हैं। बौद्ध भिक्षु हमेशा इस बारे में बात करते हैं।
खैर मैं बता देता हूँ, अगर आप लोगों को
वो हमेशा कई जीवन कालों की साधना की बात करते हैं।
नहीं सुनाई पड़ता है, नहीं पड़ रहा है तो भी कोई बात नहीं है, मैं आप लोगों को बता देता हूँ ये कहना क्या चाहते हैं महोदय।
तो अगर आपके पास उतना धैर्य है कि आप कई जीवन कालों तक साधना
दरअसल ये जो है ये ये बताना चाह रहे थे कि जो शंकर का मार्ग है, ठीक है ना, जो शंकर का मार्ग है वो बिना तली का मार्ग है।
तरीका बहुत असरदार।
मतलब एक कुआँ जो होता है ना, एक कुएँ में जैसे आप गिर रहे हो, तो जब कुएँ में गिर रहे हो तो उसका जो बॉटम है ना, तो बुद्ध का मार्ग जो है वो बॉटम है, उसमें नीचे बॉटम है, गिर जाओगे। और ये बता रहे हैं कि शिव का जो मार्ग है वो बॉटमलेस है, उसमें कोई बॉटम नहीं, मतलब गिर रहे हो तो गिरते ही चले जाओ, गिरते ही चले जाओ। ये बंदा ये बता रहा है। अब इसी से आप जरा सोच लीजिए कि भाई एक व्यक्ति जो शिव का प्रचारक है वो ऐसी बातें बोल रहा है कि बॉटमलेस है और शिव जो है वो बॉटमलेस है, इसीलिए उनके मार्ग में आप गिरो आ गिरते चले जाओ, ठीक है ना, इसीलिए वो अच्छा है। ये चीज़ समझिएगा। ये बंदे का ये कहने का मतलब है कि इसीलिए वो अच्छा है। अब आगे सुनिए जरा ये क्या बोलते हैं, मैं शेयर करता हूँ यहाँ पे। ये मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि ये क्यों नहीं चल रहा है, हालांकि इसके पहले तो ये चीज़ें चलती थी, आज पता नहीं क्यों नहीं चल रही है। नाउ साउंड इज कमिंग, ये बोल रहे हैं Amol Wankhede, sound is coming. कहाँ से साउंड आ रही है ये मैं नहीं समझ पा रहा हूँ भाई। जब एक कोई बोल रहा है कि साउंड नहीं आ रहा है, कोई दूसरा बोल रहा है कि साउंड आ रहा है। तो सुना आपने, ये कह रहे हैं कि जब आप तली से टकराते हो तभी दिक्कत होती है, और शिव का जो मार्ग है ना उसमें तली ही नहीं है, बस गिरते जाओ गिरते जाओ गिरते जाओ, इतना गिर जाओ कि पता ही नहीं चले। मतलब इन्होंने ये कहा कि जो बुद्ध का मार्ग है वो बड़ा लॉजिकल लगता है, लॉजिकली उसमें बात है, जो लॉजिकल माइंड्स हैं उनको बड़ा अच्छा लगता है। लेकिन जो शिव का मार्ग है वो ए बिना तली का गड्ढा है, उसमें गिर रहे हो गिर रहे हो। अब ये चतुराई देखिए यहाँ पे, बंदे ने बुद्ध की बात पूछी और ये जो महोदय हैं इन्होंने बुद्ध की तारीफ करते हुए शिव पर ये देखे कैसे ये स्लाइड लिया रहे हैं। शुरू में ऐसे दिखाएंगे जैसे ये शिव की तारीफ नहीं कर रहे हैं, पर ये बंदा शिव भक्त है। और देखें इस चीज को, इस चतुराई को समझिएगा कि कैसे ये बुद्ध भक्तों को भी अपने उसमें लेकर क, मतलब अपने पाले में लेकर शिव की कैसे तारीफ करते हैं। आगे सुनते जाइए ये इनकी कहानी। एक मिनट, ये जो है ऐसा ऐसा क्यों हो रहा है, कभी आ जा रहा है कभी नहीं आ रहा है। वो बोल रहा है, जग्गी वासुदेव क्या बोल रहा है कि जो जो ये है आ, आ, मतलब कि जो शिव है उसने 112 चक्र बताए हैं। ये ध्यान दीजिएगा जरा, इस चीज़ को समझिएगा। इनका कहना है जग्गी वासुदेव का कि शिव जो सात ऋषि थे उनको उसने 112 बताए थे। दरअसल 114 चक्र होते हैं, आयाम होते हैं, और जो बुद्ध का मार्ग है वो सिर्फ एक है। ये बोल रहे हैं कि सिर्फ एक है। उन्होंने ऋषियों को सात, जो सात ऋषि थे, सप्त ऋषि थे, उनको मार्ग बताए थे और उनमें से बुद्ध जो है वो सिर्फ एक मार्ग पर चले हैं। ये बातें ये यहाँ पे बताना चाह रहे हैं। सुनिए इनकी बात को जरा ध्यान से। तो ये बोल रहे हैं कि ये जितनी भी जो ज्ञान आया है सारा का सारा ज्ञान जो है वो शिव से आया हुआ है। ये ठोक के बंदा कहता है कि ये सारा ज्ञान जो है शिव से आया हुआ है और बाकी जो, जो ज्ञान है, ये जितनी भी चीजें हैं वो सारा का सारा शिव से आया हुआ है। ये बंदे का कहना है। तो अब ये कहते कहते ये और भी इसमें गपोड़ मारते जाते हैं। जरा सुनिए, इनकी पूरी गपोड़ सुन लेते हैं, फिर हम इस पर चर्चा कर लेंगे, ठीक है ना। इनकी गपोड़ सुनना जरूरी है, फिर हम इस पर चर्चा कर लेते हैं। हाँ, यहाँ पे कह रहे हैं कि बुद्ध ने शिव के सिर्फ एक मार्ग पे काम किया जो जागरूकता का मार्ग था, उसी पे काम किया। और शिव जो है 112 मार्ग दिए थे, उसमें से सिर्फ एक मार्ग पर बुद्ध ने काम किया। ये सब इनका कहना है, ये इनका क्लेम है। आगे सुनते हैं इस चीज को। अब ये बोल रहे हैं कि गौतम बुद्ध जो है उनका जो तरीका है वो बहुत ही वैज्ञानिक और क्लिनिकल है, ये बोल रहे हैं। और फिर क्या बोलते हैं ये, हाँ, लॉजिकल माइंड को अच्छे लगते हैं, लेकिन शिव तो बस शिव है, मदहोश है, एक पियक्कड़ की तरह है। बोल रहे हैं कि शिव जो है वो पियक्कड़ की तरह मतवाले होकर नाचते थे और बुद्ध का जो लॉजिक था वो पसंद आता था, वो लोगों को पसंद आता था। अच्छा देखिए यहाँ पे लोग कह रहे हैं कि नो साउंड, भाई ये ये क्यों ऐसा क्यों हो रहा है? कभी साउंड आ रही है कभी नहीं आ रही है, मैं नहीं समझ पा रहा हूँ। अच्छा ओके, बिल्कुल सही कहा आप लोगों ने, साउंड नहीं आ रही है। चलिए कोई बात नहीं है, मैं यहाँ पे कंटिन्यू कर देता हूँ क्योंकि ऐसे नहीं बात बन पाएगी, मैं बताते जाता हूँ, बाद में मैं साउंड की फीलिंग कर दूँगा। तो यहाँ पे ये कुल मिला के शिव की खूब चर्चा करते जाते हैं, चर्चा करते जाते हैं। ये बोल रहे हैं प्लेयर चेंज करें, नहीं मुझे सुनाई पड़ रहा है, क्लियरली साउंड आ रही है। जो स्ट्रीम यार्ड है वो वो इसे एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा है, वो ही नहीं ले रहा है, ठीक है ना। ये स्ट्रीम यार्ड की प्रॉब्लम है, वो क्यों ऐसा कर रहा है। यहाँ से कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ से चीज़ें ऑडियो वगैरह सारी चीज़ें ऑन है यहाँ पे, ठीक है ना।
वो स्ट्रीम यार्ड जो है उसकी ये दिक्कत है, वही कुछ इसमें दिक्कत कर रहा है। <clears throat> तो खैर हम आगे बढ़ते हैं इसमें। तो कुल मिला के ये जब दोनों की तुलना कर रहे थे तो तुलना करते करते ये इतना आगे निकल गए कि आगे निकलते निकलते इन्होंने क्या कह दिया कि शिव जो है वो चालीस हजार साल पहले 112 जो आयाम है उसका कंसेप्ट दिया था। ये sadguru का कहना है। अब ये बताइए जरा दोस्तों कि एक व्यक्ति जो है, जो sadguru है, वो ऐसी बातें बता रहा है कि 112 आयाम शिव ने दिया चालीस हजार साल पहले। क्या चालीस हजार साल पहले कौन सा व्यक्ति लोग रहते थे? कभी सो, सोचा है आप लोगों ने? चालीस हजार साल पहले क्या शिव रहते थे भारत में? कोई बता सकता है कि चालीस हजार साल पहले शिव रहते थे? कौन रहता था? अरे दस हजार साल पहले, बारह हजार साल पहले आइस एज हुआ करता था। आपने पाषाण काल सुना होगा, आपने आपने सुना होगा पाषाण काल। और ये आइस एज में ये बंदा इतना कंट्राडिक्टरी है, मतलब एक तरफ तो ये वैज्ञानिक बातें करते हैं और दूसरे तरफ इतिहास की माँ बहन एक कर देते हैं। विज्ञान की तो माँ बहन बेटी सब एक कर देते हैं। ये ये इनकी हालत है। ये बंदा बता रहा है कि शिव जो है चालीस हजार, फिर कहता है चालीस से साठ हजार साल पहले उन्होंने स्थापित किया। अब बुद्ध तो मात्र पच्चीस सौ छब्बीस सौ साल पहले आए और उन्होंने उन, उन 112 में से एक मार्ग जागरूकता का मार्ग उठा के आगे बढ़ाया उस काम को। अब जरा इसी से सोच लीजिए आप कि ये व्यक्ति क्या sadguru होंगे, ये जग्गी वासुदेव जो हैं क्या sadguru होंगे। इन पर खुद इनकी पत्नी का हत्या का आरोप है। लोगों ने कहा है, ऐसा कहा कि आरोप लगाते रहे हैं। अब आरोप सिद्ध होना न सुना, जब आप अच्छे बड़े व्यक्ति बन जाते हो, जब आपके पास पैसा हो जाता है तो कौन साबित करा पाएगा, लेकिन आरोप है इन पे। तो ये जो है इस तरह की बातें करते हैं। फिर आगे ये क्या करते हैं, एक और दूसरी कहानी बुनते हैं। कहते हैं कि दक्षिण भारत जो है वहाँ पे ये परंपराएं बची हुई हैं और दक्षिण भारत में जो है एक अगस्त ऋषि थे, अगस्त, वो गए थे। फिर एक नई कहानी सुना देते हैं कि वो दक्षिण भारत में गए और हर एक गांव में हर एक लोगों को उन्होंने योगा सिखा दिया। सुबह उठ के ब्रश करना, सोच जाना से लेकर दिनचर्या सिखा दी, योगा की दिनचर्या सिखा दी। अब ये बंदे को ये नहीं पता है कि भाई जो योग शब्द है ना वो वो भी बुद्धिस्टों का है। आप जो ये शिव की बात कह रहे हो, जो आपका शैव संप्रदाय आया है नाइन्थ सेंचुरी में, ये चालीस हजार और साठ हजार साल पहले अभी आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मांग देंगे, आर्कियोलॉजिकल छोड़ दो ना, स्क्रिप्चर एविडेंस मांग देंगे तो इनके ऊपर से नीचे तक पसीने से तरबतर हो जाएंगे। किसी ने मांगा नहीं है इनसे दरअसल।
इन्होंने तो एक तरफा आज तक बातें की है ना, इनसे तो सबूत किसी ने मांगा ही नहीं, ये एक तरफा बातें करते रहे हैं। तो एक चीज़ आपको समझनी होगी कि जो व्यक्ति जो है इतना सरेआम झूठ बोल रहा है, भाई किसी आपने किसी इतिहासकार से पूछा है कि आज से चालीस हजार से साठ हजार साल पहले शिव जो है भारत में रहता था? और फिर ये अगस्त ऋषि की एक कहानी कि वो जाके दक्षिण में गए और दक्षिण में जो विंध्याचल पर्वत है वो उनको देखकर असर झुका लिया। अब बताइए, पर्वत जो है अगस्त को देख के सर झुका लिया और फिर वो दक्षिण में बस गए। दरअसल अगस्त की जो पूरी कहानी है वो आई है रामायण से, वाल्मीकि रामायण से। इनके जितने भी जो बातें होती हैं ना, उसका आप सोर्स पता लगाइए, फिर आप इनकी पूरी चोरी पकड़ लेंगे। इनका सोर्स कहाँ है तो वाल्मीकि रामायण है, इनका सोर्स कहाँ है तो पौराणिक कथाएं हैं। जितने पुराणों में गप्पे लिखी गई हैं अंग्रेजों के समय में, मुगलों के समय में, उन्हीं गप्पों को उठा के और उसके आधार पर ये बंदा जो है सीधे किसी चीज़ को चालीस हज़ार, पचास हज़ार, साठ हज़ार साल पुराना बताएगा और फिर कभी तरंग की बात करेगा, कभी फ्रिक्वेंसी की बात कर देगा, कभी नए-नए इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स इस तरह की बात कर देगा और लोग क्या समझेंगे, अरे बाबा साहब तो बड़े वैज्ञानिक हैं, बड़ी वैज्ञानिक बात करते हैं, और उसका भी और छोर नहीं होगा। एक बार तो इस बंदे ने यह बता दिया कि जो सूर्य ग्रहण होता है, चंद्र ग्रहण होता है, तो उसमें से जो वो निकलता है ना, अ, मतलब खाना, अगर आपका पहले से पका हुआ खाना बनाए हुए हैं, आज चंद्र ग्रहण लग गया या सूर्य ग्रहण लग गया, तो जैसे ही वो बीतेगा ना तो आपका जो पका पकाया खाना है ना, वो उसमें जहर आ जाएगा, जहर हो जाएगा, वो पॉइजन हो जाएगा, मत खाइएगा उसको, फेंक दीजिएगा, उसमें की एनर्जी जो है वो खराब हो जाती है, बर्बाद हो जाती है। ये बातें कहती थी ये महोदय। मतलब आप इस बंदे की लॉजिक देखिए, कोई भी एक नॉर्मल भी बंदा जो होगा उसके पास भी इतनी अकल होगी, वो भी इस बात को समझ सकता है कि भाई सूर्य ग्रहण लगे या चंद्र ग्रहण लगे, उसका खाना पकने से या पका हुआ खाने से क्या लेना देना है। भाई पका हुआ खाना जो है वो सिविलाइजेशन विकसित हुई है पिछले आठ दस हजार साल में, तब जाके लोग खाना पका के खाना शुरू किए हैं। वो भी आठ दस हजार छोड़ दीजिए, उस समय भी लोग कच्चा कच्चा ही खाते थे। धीरे धीरे आग का आविष्कार होना शुरू हुआ है, लोग धीरे धीरे पका कर खाना शुरू किए हैं। भाई बाकी के जितने जीव जंतु हैं वो तो कच्चा ही खाते हैं, वो तो पकाते भी नहीं हैं। तो ऐसा क्या है सूर्य ग्रहण में और चंद्र ग्रहण में कि वो अपनी नजरें जो हैं तलाशते रहती हैं कि कहाँ पका हुआ खाना है, उसी में घुस के उसमें जहर देना है। अब मान लीजिए कि पेड़ पौधे हैं, इतने सारे पेड़ पौधे हैं, दुनिया भर में पेड़ पौधे हैं, हर साल जो है इतनी बार चंद्र ग्रहण, ग्यारह बारह बार चंद्र ग्रहण लगता है और सूर्य ग्रहण भी कहीं ना कहीं दुनिया के किसी न किसी कोने में लगते रहता है। अब जरा सोचिए कि जब कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ लग, लगा रहता है, पेड़ पौधे, फल फ्रूट्स हैं, गाय वाय रहते हैं, इतने सारे पशु पंछी रहते हैं, सब तो ऐसे ही मैदान में रहते हैं, कहीं सूर्य ग्रहण लगा, चंद्र ग्रहण लगा, तो क्या सब के सब रेडिएशन के शिकार हो जाते हैं? सबके बच्चे अपंग पैदा हो जाते हैं?
वो जो खाना पेड़ों पे जो फल वगैरह लगा रहता है, उसमें क्या वो बर्बाद हो जाता है सारे के सारे? अरे पेड़-पौधे उनको आप छुपा के घर में कैसे रख लोगे? और जो किचन में पूरी दुनिया से, वातावरण से, इवन सूर्य च- ग्रहण और चंद्र ग्रहण के रे से भी हट के किचन में जो रखा हुआ है पकवान, वो जहर हो जाएगा। अब ऐसे-ऐसे स्यूडो साइंटिस्ट जो हैं, जब भारत का भविष्य तय करने लगेंगे, भारतीय जब युवा पढ़े लिखे, मैं देखता हूँ ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट, पीएचडी धारक भी sadguru का नाम लेते हैं, उसकी वीडियो शेयर करते हुए पाए जाते हैं। बताइए ऐसे-ऐसे स्यूडो साइंटिस्ट जो हैं, अब इसी से समझ जाइए भारत में एजुकेशन का कितना बुरा लेवल है कि ऐसे-ऐसे स्यूडो साइंटिस्ट जो हैं, इनकी इतनी ए, ए, धाक हो गई है, लोग इनको पूछ रहे हैं। जो बंदा बता रहा है कि घर के भीतर पका हुआ खाना है, उसको खोज के सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण की रेत जहर बना देती है। ये इनका दिमाग है। यही नहीं, ये बंदा इतना आगे बढ़ गया, अभी मैं दिखाता आप लोग, खैर ये जो वीडियो है इसमें फिर वो भी दिखा देता हूँ। ये बंदा और भी क्लेम करता है, बहुत सारे क्लेम किए हैं इन्होंने, लेकिन चूंकि वीडियो चल नहीं पा रही है तो इसका मुझे ध्यान देना चाहिए था पहले ही, लेकिन मुझे लगा कि हर बार की तरह चल जाता है तो चल ही जाएगा। लास्ट में तो ये बंदा जो है ना, ये तुर्की का एक सीन था, वो भी मैं आप लोगों को दिखाने का प्रयास करता हूँ।
को आम तौर पर जो तरीके बताए पूरे शरीर पर राख, बालों में जटाएं, पूरी तरह मदहोश।
ये क्या करता है बंदा कि दिखाता है कि तुर्की में इसको 4700 साल पहले का एक शिवलिंग मिल गया।
700 साल पहले वहां एक पूर्ण
ये देखिए, थोड़ा सा बड़ा करता हूँ इसको, ये सबको थोड़ा देखना जरूरी है। ये बंदे का क्लेम देखिए, ये ये हाँ, ये, ये ये दिखाता है, एक पत्थर है, एक, एक स्टोन है, गोलाकार स्टोन है, उसको दिखा के ये बंदा क्या बताता है कि तुर्की में इन्हें जो है 4700 साल पहले जो है एक शिवलिंग मिल गया है।
ऊंचा लिंग था। हमने रुद्राक्ष रखकर दिखाया कि किस तरह अलग-अलग जगहों पर लिंग अलग-अलग तरह से बर्ताव करता है।
और ये रुद्राक्ष माला ये दिखाएगा कि रुद्राक्ष माला जो है हर जगह पे लगा लगा के चेक कर रहा था और वहां पे वाइब्रेशन जो थी, हाँ, देखिए
सारा यूरोप इस तरह के मंदिरों से भरा हुआ था।
गौतम ने लोगों को आम तौर पर जो
शिवलिंग खोज कर दी इन्होंने। ये इन्होंने जो है शिवलिंग खोज दिया है तुर्की में। ये स्यूडो बाबा जो है लिंगम पुरुष हैं, ये भी लिंगम पुरुष से कम नहीं है।
सारा यूरोप इस तरह के मंदिरों से भरा हुआ था।
गौतम ने लोगों को
तो हम्म, शिवलिंग की खोज कर दी sadguru ने की 4700 साल पहले। जरा सोचिए, तुर्की में ये बंदा शिवलिंग बता रहा है, जिस पत्थर को ये बता रहा है वो पत्थर कैसा था वो जरा देख लीजिए आप लोग एक बार। ये रुद्राक्ष लेके बोल रहा है कि अलग-अलग वाइब्रेशन। अब फिर इसमें ये क्या क्लेम करता है ये बंदा कि ये जो पूरे यूरोप में, ये बंदे का क्लेम क्या है कि पूरे यूरोप में उस समय मंदिर हुआ करते थे, भव्य मंदिर हुआ करते थे, और फिर ये सारी चीजें धीरे-धीरे लुप्त हो गई। अब ये बंदा ऐसी बातें क्यों कह रहा है, तो आप लोगों को एक बात समझनी होगी कि ये लोग जब विदेश में जाते हैं तो ऐसा प्रदर्शित करते हैं कि भाई हम जो है ना, हम लोग, क्योंकि विदेशों में बुद्ध की बुद्ध की बातें सुनी जाती है ना विदेश में, तो ये सारी बातें जो हैं उन्हीं तरह से करेंगे जैसे कि ये किसी मॉन्क की तरह हो, और फिर धीरे से उसमें अपना एक गेम खेल देंगे कि हिंदुइज्म का गेम खेल दें, फिर शिविज्म का, और फिर बंदा ये बोलता है कि लास्ट में अब हम जाएंगे यहाँ से, बुद्ध जो हैं, बुद्ध बड़े एक अच्छे प्रचारक थे और लॉजिकल माइंड उन्होंने प्रचार किया, अपने दिमाग का यूज किया, और शिव को तो बस मतलब ही नहीं था, वो तो एक पियक्कड़ की तरह नाचते थे। ऐसी बातें ये कहते हैं, इसी वीडियो में कहते हैं, जो पहले मैं दिखा रहा था उसी में ये कहते हैं। तो अब फिर बोलते हैं कि शिव प्रचार नहीं करते, आप लोगों को करना चाहिए शिव का प्रचार। तो फिर बताते हैं कि अब मैं प्रचार करूंगा शिव का, और जितना वो फेमस है मरने से पहले उससे ज्यादा फेमस करके जाऊंगा। आप यहाँ पे समझ सकते हैं कि एक व्यक्ति जो ऐसा व्यक्ति जो झूठा है, जो झूठ बोल रहा है, लगातार झूठ बोल रहा है, जो एक सिंगल सबूत नहीं दे पाता है शिव का, और वो बंदा उनको चालीस हजार से साठ हजार साल भी पुराना बताता है, फिर एक गोल पत्थर को उठा के उसे शिवलिंग भी बता देता है कि ये शिवलिंग है, और वो गोल पत्थर जो है न पीछे कोई योनि है न आगे कोई योनि है, मतलब दोनों तरफ एक ही शेप है, अंडाकार शेप है, उसको उसने शिवलिंग बता दिया। अब मैं थोड़ा सा इनको दिखा देता हूँ, वो पॉइंट भी दिखा देता हूँ, ये जो इसमें थोड़ा सा आप लोगों को बेटर दिखे। देखिए शिवलिंग ऐसे होता है। तो इन लोगों ने क्या किया कि जब इसने ये क्लेम किया sadguru ने कि शिवलिंग उसे मिल गया है सैंतालीस सौ साल पहले, तो भक्तों को तो आपको पता ही है, भक्त लोग जो होते हैं वो बड़े तूफान मेल होते हैं। उन्होंने क्या किया, एक चित्र बनाया शिवलिंग का, ये आप देख लीजिए, और ऊपर लिखा इन्होंने सैतालीस सौ years old Shivlinga found in Turkey by Sadhguru. समझ रहे हैं ना क्या लिखा यहाँ पे, बाई sadguru. इनको ये बात पता थी कि ये कह देंगे कि फाउंड बाई एएसआई या तुर्की का जो वहाँ का आर्कियोलॉजिकल सर्वे है वो बता देंगे, तो ये तो फंस जाएंगे अच्छी तरह से, क्योंकि उसने तो कहीं नहीं बता रखा है। तो वहां पे इन्होंने एक शब्द जोड़ दिया, फाउंड बाई sadguru. अब बताइए sadguru क्या है, क्या है मतलब भारत के आर्कियोलॉजिकल एविडेंस, आर्कियोलॉजी जो है वहाँ का कोई हेड है, वहाँ का कोई इन्होंने आर्कियोलॉजी में कोई वो डिग्री ली है, क्या ली है, मतलब किस हिसाब से इन्होंने खोज कर लिया कि वो शिवलिंग है। और चित्र देखिए बनाया इसका इन्होंने, जबकि चित्र कुछ और था, चित्र था ये, ये देखिए अंडाकार। दूसरी जगह जो है अंडाकार इस तरह का है, अंडा है बिल्कुल, ना कोई लिंग विंग नहीं है, बिल्कुल अंडा की तरह एक पत्थर है। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी लिखा हुआ है 4700 years old lingam found in Turkey. तो ये आपको पता ही है, साउथ से जितने भी आते हैं बाबा ढाबा, इनको लिंगम से बड़ा प्यार है। इनको किसी ने समझा दिया है कि लिंगम जो है ना साउथ में ही बना है। इनको ये नहीं पता है कि वेद भी साउथ से ही लिखा गया है, शैविज्म और वैष्णविज्म भी साउथ से ही आया है, ये भी इन लोगों को नहीं पता है, ठीक है ना, ये भी इनको नहीं पता है। दरअसल ये टकराहट थी जो बौद्ध मार्ग और जैन मार्ग नॉर्थ से गए हैं, पूरा बौद्ध और जैन जो है नॉर्थ से गए और ये दोनों जो हैं नॉर्थ से होने के बावजूद साउथ में लंबे समय तक छाए रहे। सबसे बड़ा प्रभाव रहा उन दोनों का, टकराहट थी इसको। इस कहानी को पहले इन लोगों ने आर्य और द्रविड़ में वो किया, ट्विस्ट किया। इस कहानी को इन लोगों ने आर्य और द्रविड़ में बांटा। फिर उस कहानी को इन्होंने अब शैव मार्ग और जो वैष्णव मार्ग था वो नॉर्थ में आना था, तो ये कहानी फिर फेल होनी थी आर्य और द्रविड़ की, कि आर्य द्रविड़ की लड़ाई हुई थी। क्योंकि भाई जब आप ये कहोगे कि आर्यंस जो हैं वो आपके तरफ आके द्रविड़ियों पर कब्जा कर लिए हैं, तो फिर ये कहानी आपकी वहाँ पे फेल हो जाएगी कि फिर ये महिदर उवट सायण कौन थे जिन्होंने वेद लिखा, जिन्होंने गीता का भाष्य लिखा, जिन्होंने वेद का भाष्य लिखा, जिन्होंने सारे शंकर के जीवनी लिखी, शंकर के भाष्य लिखे, जिन्होंने रामानुजम का श्री भाष्य और ये सारी चीजें कंपाइल की, फिर ये लोग कौन थे? ये सब के सब साउथ के थे। पूरा आज का जो ब्राह्मण धर्म ग्रंथ है सब के सब साउथ वाले जो हैं 15वीं सदी में बैठ के लिखे हैं, यही लिखे हैं मध्वाचार्य, उवट सायण और ये सारे बैठ के लिखे हैं। नॉर्थ में तो पता ही ना, नॉर्थ वाले तो पूरा बैठ के मुगलों का चाटुकार बन के अल्लाह उपनिषद लिख रहे थे। पूरे नॉर्थ वाले बैठ के ब्राह्मण ये लिख रहे थे, अब वो साउथ वाले बैठ के वेद लिख रहे थे, ये लिख रहे थे। तो अब ये थियरी यहाँ पे फेल हो जाती है कि अगर आर्यंस आके आपको अपना चीज पकड़ा दिए तो आपके लोग फिर से दोबारा नॉर्थ वालों को ये क्या वैष्णव मार्ग, शैव मार्ग और वेद और गीता ये सब क्यों पकड़ा दिए? तो ये कहानी पूरी फेल होनी थी। तो ये पूरा बात आपको कोई नहीं बताएगा। ये सब आके यहाँ पे लिंगम लिंगम जरूर करेंगे। साउथ वाला कोई आएगा, एक और गपोड़ी लाल है, आपको याद होगा, मोहन करके नाम है, वो भी आके पूरा का पूरा हर चीज में लिंगम खोजता है। क्योंकि ये लोग क्या करते हैं, इन्होंने जो बौद्धों के जितने स्तूप थे उनको तो पहले लिंग कहना शुरू कर दिया कि ये लिंग है। इनको हर चीज का जो थेरवाद था, इनको थेर थेरवाद को खत्म करना था, तो थेरवाद को इन्होंने उसके जो स्तूप होते थे, छोटे-छोटे स्तूप होते थे, उसको लिंग कहना शुरू किया। लिंग कहते कहते बाद में नीचे से यूनिट टाइप का भी जो हालांकि उसके लिए बनता था, मतलब वो एक अलग शेप थी उसकी, उसको योनि कहना शुरू कर दिए। और ये देखें, ये तो अंडाकार है बिल्कुल, ये कहीं से भी आपको शिवलिंग लग रहा है? नहीं लग रहा है ना। ये sadguru वहां पे तुर्की में जाके बोल दिया फाउंड बाई sadguru, ये है लिंगम तुर्की में। और फिर एक नया क्लेम ठोक दिया कि ये पूरा का पूरा यूरोप में ही मंदिर बने हुए थे। अरे भाई, आप तो भारत में हजार साल से पुराना मंदिर अपना हिंदुइज्म का नहीं दे पाए, अपने शैव मार्ग का, वैष्णव मार्ग का हजार साल पुराना ये लोग सबूत नहीं दे पाए। और तुर्की में सैंतालीस सौ साल पहले जो है क्लेम ठोक दिए कि वहां पे मंदिर मिला है।
तो ये इनके क्लेम थे। इसी तरह से इनके और भी बहुत सारे क्लेम थे। इनके क्लेम जो है मैं दिखाना चाहता था, आज तो काफ़ी मैं लेकर आया था, लेकिन हुआ क्या कि इनकी वीडियो ही नहीं चल पाई। अच्छा, यहाँ पे स्क्रॉल इन जो है ये फैक्ट चेकिंग वेबसाइट है, इसने क्या लिखा है इनके बारे में वो भी एक बार ज़रा आप लोग सुने, फैक्ट चेकिंग भी सुननी चाहिए। क्या कहता है ये? ये कहता है he has perfected a dish that is a mix of religious politics and blind faith and yet tastes surprisingly like a blend of rationality and ecumenism. देखिए, एक्यूमिनिज्म शब्द इस्तेमाल किया है, सार्वभौमिकता का शब्द इस्तेमाल किया है। ये बोल रहा है कि ये बंदा जो है, जो sadguru है, ये इस तरह से क्या करता है कि जो पॉलिटिकल, जो रिलीजियस, जो पॉलिटिकल जो बात है उसको और ब्लाइंड फेथ यानी कि अंधविश्वास, इन दोनों को मिश्रित करता है और मिश्रित करके इस तरह से आश्चर्यजनक रूप से इस तरह से पेश करता है जैसे लगता है कि ये रेशनैलिटी की बात कर रहा है और सार्वभौमिकता यानी कि यूनिवर्सल ट्रूथ इस टाइप की बात कर रहा हो, और पब्लिक इसी में गुमराह होती है। ये फैक्ट चेकिंग जो वेबसाइट है उन्होंने इसकी तमाम जितने गपोड़ गाथा इन्होंने स्यूडो साइंस फेंकी थी उसको जांच करके बताई। ये बंदे ने चार्ल्स डार्विन के बारे में बताया था। sadguru जो है चार्ल्स डार्विन के बारे में क्या बोलता है कि चार्ल्स डार्विन जो है ना, इन्होंने जितनी एक चिंपैंजी को इसलिए बना दिया कि वो इंतज़ार कर रहा था कि हम इंसान में वो कर देंगे, बदल देंगे, मतलब मजाक टाइप का उड़ाते हुए इस तरह से बात करते जाता है, करते जाता है। पूरे अपने इस सेशन में जो है चार्ल्स डार्विन को आपको ऐसा लगेगा कि मजाक उड़ा रहा है, और उड़ाते उड़ाते लास्ट में ऐसा पेश करेगा कि ये जो इसने पहली बार थोड़े दिया है चार्ल्स डार्विन ने, ये चार्ल्स डार्विन जो बात कह रहा है विकासवाद का, ये पहली बार थोड़े कह रहा है, ये तो पंद्रह हजार साल पहले हमारे आदि गुरु देके गए हैं, आदि योगी देके गए हैं। अब ये बंदा ये इतना कंफ्यूज है, इसको ये नहीं पता है कि इसका आदि योगी कभी कहीं पे साठ हजार साल बताएगा, कहीं पे बता देगा कि वो चालीस हजार साल है, और कहीं पे बता देगा पंद्रह हजार साल पहले देखे गए हैं। भैया शिव जो है कितने साल तक जिए थे? साठ हजार साल भी पहले, चालीस हजार साल भी पहले, अब पंद्रह हजार साल भी पहले। आ सुन कौन रहा था? यही चीज नहीं बताता है। ठीक है, उन्होंने बता दिया पंद्रह हजार साल पहले पाषाण युग में रहते होंगे, पत्थर वत्थर घिस के रहते होंगे, ठीक है, पत्ता वत्ता पहनते होंगे, लेकिन ये तो बता भाई कि सुन किसने लिया, किस भाषा में सुना, किस लिपि में लिख के लेकर आया उस विकासवाद को। अब बैठे बैठे इनको ज्ञान प्राप्त हो गया। तो ये बंदा इस तरह से बेवकूफ़ बनाता है, sadguru जो है इस तरह से बेवकूफ़ बनाता है और इसकी जम के मजाक उड़ता है। इनके जितनी भी फैक्ट साइट जो है, जो फैक्ट चेकिंग वेबसाइट है, इनकी धर के खाल खींच रखी है, लेकिन होता क्या है कि पब्लिक उतनी पढ़ती नहीं है। अब ये जो मैंने आप लोगों को बताया था, ये जो फोर्टी सेवन हंड्रेड ईयर्स वाला, देखिए इसने भी लिखा है।
कि ये बंदा कहता है here is finding what he calls Shiva Lingam on the ground of the archaeological museum in Konya. ये गया था वहाँ तुर्की में, वहाँ का कोन्या जो म्यूजियम था उसमें एक आर्कियोलॉजिकल ग्राउंड्स पे कुछ पत्थर रखा हुआ था, उसी को उठा के इसने क्या क्लेम ठोक दिया कि ये शिवलिंगम है। The rudraksha mala is brought out again and affirming that as far back as 4700 years ago all of Europe was full of temples. और साथ में इसने ये भी क्लेम ठोक दिया कि जितने भी यूरोप हैं वो पूरे के पूरे मंदिरों से भरे पड़े थे। मतलब सबूत कुछ नहीं है, मुंह खोला शब्द गपोड़ा, बस हो गया, क्योंकि sadguru ने मुंह खोल के गपोड़ा है, बस सबूत हो गया। अनुयायी हैं ही, भक्त हैं ही, तभी तो भारत में भक्तों की संख्या इतनी क्यों ज्यादा है, इतने बाबा भारत में क्यों पनप रहे हैं? क्योंकि यहाँ कोई फैक्ट चेकिंग नहीं करता, किसी को सच सुनने की आदत नहीं है। यहाँ पे पीछे भीड़ के पीछे खड़े हो जाओ और खड़े होके एक बाबा ने ढाबा मुंह खोला, उसी को लेकर गपोड़ते रहो, हर जगह फैलाते रहो। ये है। नीचे क्या है कि that is exactly the sort of thing raving a loony Hindutva history would have us believe, though there is no archaeological evidence for it whatsoever. मतलब कोई भी आर्कियोलॉजिकल एविडेंस नहीं है, उसकी कोई बात नहीं है, बस कह दिए हैं, बस उसी को मान लो। ये इनका जो है sadguru की ये कहानी है। इसी तरह से इन अगस्त ऋषि की जब बातें बता रहा था तो उसमें भी इस बंदे ने क्या कहा था कि अगस्त ऋषि जो थे वो चार हजार साल तक जिए थे। अगस्त ऋषि जो है चार हजार साल तक जिए थे। अब अगस्त ऋषि कब था भाई साहब, कब था अगस्त ऋषि? अगस्त का कहीं नाम नहीं आएगा। अगस्त का नाम आएगा आपको रामायण में, वाल्मीकि रामायण में। अब वाल्मीकि रामायण कब लिखी गई है? उसमें शकों का नाम है, उसमें जो सम्राट कनिष्क के द्वारा बन-, बनाया गया जो, अ, शक संवत है उसका उसमें मेंशन है, शक संवत उसमें मेंशन है। मतलब सोच लीजिए पहली सदी के बाद की बात है। बुद्ध को तो गाली दी गई है, तो बुद्ध के तो बाद है ही है, शकों का उसमें है, यवनों का है, मलेच्छों का उसमें नाम है। और तो और स-, जिस जो लिपि और भाषा प्रयोग की गई है वो दसवीं सदी के बाद की ही है, देवनागरी में लिखी गई है। तो उसके आधार पर उसमें अगस्त की बात लिखी गई है। अब यहाँ एक बात समझिएगा, ब्राह्मणिकल सिस्टम का जितना क्लेम है वो क्लेम और जो जमीन के नीचे से जो खुदाई से जो मिलता है, दोनों बिल्कुल उल-, उल्टा होता है। ब्राह्मण्स ने ब्राह्मणिकल सिस्टम के जितने भी, चाहे वो राष्ट्रवादी हों या चाहे उनके जितने भी इतिहासकार हों, इन्होंने जितने भी क्लेम किए हैं वो पूरे के पूरे उल्टे होते हैं। इन्होंने, हम जानते हैं कि भारत में जब खुदाई होती है तो इंडस वैली civilization मिली, ये हम लोगों को पता है कि साढ़े चार हजार साल पहले।
हमें ये भी पता चल गया कि उस साढ़े चार हज़ार साल के बाद कोई भी ऐसा हमें सबूत नहीं मिला कि जो लोग साउथ पर जाकर हमला किए, ऐसा कोई अभी तक सबूत नहीं मिला। लेकिन ये जो बंदा है अगस्त को बुला लाया और अगस्त को विंध्याचल पार करके पहुंचवा दिया। ये घटना कब हुई थी भाई साहब? अगस्त पहल, अगस्त नाम जो है ये भारत का नाम नहीं है। अगस्त नाम एक रोमन नाम है। अगस्टस नाम होता है जो ईसा से 300-400 साल पहले था रोमन में। वो बंदा क्या करता है, वो वहां का राजा था और वो राजा ने अपने अगस्टस नाम से जो कैलेंडर था वहां का, उस कैलेंडर में जो मंथ होते थे तो एक मंथ का नाम चेंज करके अगस्त मंथ उसमें जोड़ दिया था। इसीलिए आज भी जो रोमन कैलेंडर है या आप कहें कि जो ग्रेगोरियन कैलेंडर है उसमें अगस्त महीना आता है। अगस्त महीना जो आता है ना अगस्त, वो उसी राजा की देन है जो ईसा से 300-400 साल पहले का था। उसके अलावा अगस्त आपको कहीं भी नाम नहीं मिलेगा। और इन बंदों ने उस अगस्त का नाम जो है उठा के एक ऋषि बना के यहाँ पे पहुंचा दिया यहाँ पे, क्योंकि इनकी सारी कहानी ही कहाँ से चोरी है, तो कहीं रोम से, कहीं ग्रीक से, कहीं कहीं से चोरी है। भाई आज तक आपने सुना है कहीं पे अगस्त नाम का? नहीं सुना होगा आपने। अगस्त नाम आपने कोई आर्कियोलॉजिकल एविडेंस देखा है? आपने इतने सारे नाम सुने होंगे, राजाओं के नाम, इनके नाम, उनके नाम, और ये बंदा जो है एक अगस्त की कहानी लेकर आया, और वो भी रामायण से, जो बहुत बाद में लिखी गई है। वो भी वो मांसाहारी था। उसमें भी जब लोग उसमें दिखाता है कि जो दो भाई थे वो घुस जाते थे श्राद्ध में जाकर मांस मंगा के ये लोग खाते थे। रामायण जब आप पढ़ेंगे, ये जो 1927 की जो नेट पे अवेलेबल है उसको जब आप पढ़ेंगे तो उसमें मांस खाने की बाकायदे चर्चा है। जो नई लेटेस्ट रामायण आई हुई है उसमें इन लोगों ने उस प्रसंग को थोड़ा सा ऐसा वेजिटेरियन दिखाने का प्रयास किया है, लेकिन पुराना वाला जो पढ़ेंगे उसमें साफ-साफ लिखा है कि इससे पता चलता है कि उस समय ये सारे लोग मांस खाते थे। प्रॉपर सारी चीजें लिखी है। तो ये लोग धीरे-धीरे अर्थ भी बदल रहे हैं और नाम और शब्दावली पर जरा ध्यान दीजिएगा कि ये कहाँ से लेके आते हैं। इसमें से सबसे जो खास बात है sadguru की वो ये है कि ये बंदा एक भी सबूत नहीं देता है। इनसे पूछ दीजिए कि अगर बुद्ध ने सिर्फ एक मार्ग पे काम किया जो जागरूकता थी, तो शिव ने जो 112 मार्ग बताए थे आज से 40 से 60 हजार साल पहले, वो उसके एविडेंस कहाँ है? कौन से आर्कियोलॉजिकल एविडेंस से आपको पता चला शिव का और शिव ने इतनी सारी चीजें दी थी 112 मार्ग, ये आपको कहाँ से पता चला? उसके बारे में कोई जानकारी नहीं। उससे पूछ दीजिए कि वो जो जागरूकता का मार्ग बुद्ध ने काम किया तो बाकी के 111, 113 मार्ग आप बता दो तो वो नहीं बता पाएगा, क्योंकि उसको खुद भी जानकारी नहीं है। वो गपोड़े जा रहा है, फेंके जा रहा है, फेंके पर फेंके जा रहा है, बार बार फेंक रहा है, कई बार फेंक रहा है और एक बार फिर से फेंक रहा है और हर बार की तरफ फिर से फेंक दिया।
तो ये जो है ये sadguru की पूरी कहानी है दोस्तों। अब मैं फिर कभी स्ट्रीम करूंगा तो इनको वीडियो के साथ में दिखा के आप लोगों को दिखाऊंगा, क्योंकि जब तक वो आप लोग खुद से नहीं सुनेंगे ना तो वो थोड़ा अच्छे से समझ में नहीं आता है उस चीज़ को। तो फिलहाल मैं जो यहाँ पे तो तो फिलहाल जो है मैं आप लोगों को यहाँ पे लिंक शेयर कर देता हूँ और आप लोग जो है यहाँ पे जिनको भी डिबेट करना हो, जो कमेंट वीर हैं वो लोग ज़रूर आएँ और आकर इस पर डिबेट कर सकते हैं। कोई sadguru के चेले हों उनका स्वागत है, आएँ, वो अपनी बातों को रखें। अच्छा, बीच में कुछ सुपर चैट्स आ गए थे, उनको भी देख लेते हैं। यहाँ पे हरभजन सिंह जी का सुपर स्टिकर था, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हरभजन सिंह जी। और इसके बाद यहाँ पे आरवी रोक जी का भी सुपर स्टिकर था, आपका भी बहुत शुक्रिया। फिर यहाँ पे कैलाश चंद जी का भी सुपर स्टिकर था, आपका भी शुक्रिया। यहाँ पे बिंग राइटियस ने लिखा है, सर फिर चली गई साउंड। अच्छा किसकी, अच्छा ओके ओके ओके, वो वो पहले का सुपर चैट है जब उस समय की बातें हो रही थी। अमोल वानखेड़े जी ने भी लिखा था नो साउंड। ओके, सतनाम सिंह जी ने लिखा है सर बाबा की साउंड नहीं आ रही है। ओके, मैं समझ सकता हूँ, उस समय थोड़ी प्रॉब्लम हुई थी और इसीलिए मुझे ऐसे वो करना पड़ा। खैर Anmol Wankhede ji, change the player, हाँ प्लेयर चेंज करके भी मैंने देख लिया था, जो भी हो सकता था वो मैंने किया। कुणाल पाखले जी का भी सुपर स्टिकर आया है, शुक्रिया आपका कुणाल जी। और फिर हरभजन सिंह जी एंड सन्स ने लिखा है यहाँ पे, मैंने जम्मू में अपने सभी भाइयों को rational world and science journey के लाइव का टाइम शेयर किया है और बोला मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा आपको, आपको इनवाइट है, ऑल are invited today. जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका हरभजन सिंह जी, बहुत शुक्रिया। फिर इसके बाद यहाँ पे जीवन कुमार जी का भी सुपर स्टिकर आया है, शुक्रिया आपका जीवन जी। और यहाँ पे तारिका छत्रिया जी ने लिखा है, सर टुन्नियों को बताओ बाबा साहब के डिग्री कितना है। आ, वो बताने की जरूरत नहीं है ना, डिग्रियां तो बोलती है ना, बाबा साहब की चीज़ें जो हैं वो बोलती हैं। हम लोगों को उतनी चीज़ें इनको बताने की नहीं जरूरत है, उनसे पूछने की जरूरत है कि उनके पास कितनी डिग्रियां हैं, ठीक है ना। चलें देखें कौन यहाँ पे आए हैं डिबेट के लिए। उनको विनोद रजा राजक, आपका डिवाइस नॉट कनेक्टेड है, तो उसको कनेक्ट करें। और यहाँ पे न्यू थिंकिंग जी ने यहाँ पे लिखा है, सर शायद गुरुजी जान जाते कि पृथ्वी भी अंडाकार है, नहीं तो गुरुजी इसे भी शिवलिंग कहते कि हम लोग शिवलिंग <laughs> पे निवास करते हैं। जय भीम। हाँ, ये तो आपने बिल्कुल सही कहा है। वो स-, sadguru हैं, वो कुछ भी सड़ा सकते हैं। आ, मुकेश कटारा जी का भी सुपर स्टिकर आया है, शुक्रिया आपका मुकेश जी। तो चलें, ये देखें, ये आए हैं यहाँ पे साइंस एंड बुद्धा बुद्धिज्म। हाँ जी, साइंस एंड बुद्धिज्म बताएं क्या कहना चाहते हैं।
अ, जी सर, अ, मैं साइंस एंड बुद्धिज्म से बात कर रहा हूँ। आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं सर, आपने जो आज का विषय चुना है बहुत ही अच्छा है। ये sadguru ये बहुत ही फेंकू आदमी है सर, बहुत बड़ी बड़ी फेंकते हैं और बहुत दिनों से ये अ, अपनी अ, खुद की एक अलग सी दुनिया बनाए हुए हैं और उसमें जो है सर एक तरफा बातें जो होती है, आप जो जैसे बोले आपने कि वन साइडेड बातें, उसको कोई लॉजिक मतलब कोई उनको क्रैक नहीं करने देते वो किसी को, और अगर कुछ कोई करेगा भी तो वो भीड़ के सामने उसको शर्मसार कर देंगे।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
तो कोई भी बंदा जो है ना, हाँ हाँ हाँ।
नहीं, डिबेट करने नहीं आता ना वो, वो डिबेट करने नहीं आता वो बंदा। वो डिबेट करे तब तो उसको बताया जाए ना कि भाई दूसरे तरफ क्या कहना चाहता है।
जी जी।
वो एक तरफा बातें चलती हैं उनकी। हम्म, हम्म।
और आपने नाम बहुत अच्छा दिया सर, sadguru <laughs> बहुत अच्छा लगा। <laughs> sadguru नाम बहुत अच्छा है sir, thank you thank you.
वही है, वही ठीक है। Science and Buddhism, okay okay.
ji ji sir, thank you thank you.
Hmm, okay. अच्छा, यहाँ पे शनकी आए हुए हैं। चलें शनकी, हाँ शनकी बताएं क्या कहना चाहते हैं।
हाँ जी सर, नमस्कार सर।
हाँ जी नमस्कार।
सर इनका ना एक डिबेट है जावेद अख्तर के साथ, पूरी पैंतालीस मिनट की डिबेट है।
हम्म, हम्म।
उसमें जावेद अख्तर ने उनको ना धो धो के मारा, धो धो के, और इतनी भयंकर तरीके से मारा।
ओके। ओके।
वो देखना एक बार, ये जितनी कहते हैं ना कि ये हर वो हर चीज में इनको धोया है।
हम्म, हम्म।
और सेकंड थिंग ये है कि सर ये अपने आप को अपडेट रखते हैं टाइम के साथ और टेक्नोलॉजी के साथ, तो इनके जो चेले हैं ना वो काफी अमीर रहते हैं और काफी मशहूर रहते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
इनको पता how To use technologies और कैसे कैसे लोगों को आप बेवकूफ बना सकते हो।
hmm. हम्म, हम्म, हम्म।
ये तो एक बार वो जा- जावेद अख्तर वाला देखना, वो बहुत धो धो के मारते हैं। उसके बाद उन्होंने I think वो एक ही डिबेट इन्होंने करी थी, उसके बाद कोई डिबेट नहीं करी उन्होंने।
हाँ, हाँ जी, ओके।
तो सर मेरी ओके सर,
हाँ बोले बोले।
ठीक है, ठीक है।
सर एक मैंने आपको एक फोटो भेजी।
अच्छा पूछ लीजिए, पूछिए।
हाँ, एक एक सवाल ऐसा था वो मुझे ना आज तक पता नहीं चला, वो थोड़ा सा आउट ऑफ द कोर्स है, मतलब अभी से अलग है। सर मैंने कई बार पढ़ने की शुरू करी कि पेगन्स, यहूदी और जोरास्ट्रियन ये धर्म कैसे थे और कहाँ शुरू हुए, मुझे जस्ट शॉर्ट बता दो।
हम्म।
मैंने इंटरनेट पे पढ़ा पर मुझे समझ में नहीं आया ये, ये तीनों धर्म कैसे शुरू हुए और खासकर पेगन्स कौन थे, जोरास्ट्रियन जो, जो पारसी है वो, और ती, तीसरे जो यहूदी है वो कहाँ से शुरू हुए। बस मुझे ये ये मेन मेरा क्वेश्चन है, मुझे मिला नहीं आज तक इसका ढंग से आंसर सर।
अच्छा, ओके, ओके सानकी जी। देखें, एक चीज़ समझें पहले कि दुनिया में जितने भी जो अ, संगठित जो वो हुए हैं, मतलब कि जिन्होंने संगठित किया अपने धम्म का, उन लोगों ने प्रचार प्रसार किया है। तो उसमें सबसे पहला जो नाम आता है प्रचार प्रसार का, वो आता है अ, बौद्ध मार्गों का। सम्राट अशोक के समय में आप देखें तो आप देखेंगे कि उन्होंने अपने जो इंस्क्रिप्शन लिखवाए हैं उसमें ये बात कहते हैं कि अ, मैं इन इन लोगों को इन इन देशों में भेज रहा हूँ और नाम लेते हैं कि साउथ में चोल पांड्या से लेके और इधर जो अ, ग्रीक से लेकर सीरिया से लेकर हर देश का नाम लेते हैं कि इन इन देशों में मैंने इतने बौद्ध भिक्षु भेजे भेजे। और वो देखा भी जाता है आगे चलकर कि कई सारे देश जो हैं सीधे-सीधे बुद्धिस्ट भी बनने लगते हैं उस ज्ञान को पाकर, लड़ाई उड़ाई कुछ नहीं होती, ये चीज़ है। तो इनका असर पड़ा। जब जब कोई सिर्फ बौद्ध भिक्षु के जाने से इतने बड़े-बड़े देश, अगर चाइना इतना बड़ा देश है, तिब्बत इतना बड़ा देश है, कोरिया जापान इतने जो अच्छे स्वाभिमानी देश हैं, ये सब जब पूरे के पूरे बुद्धिस्ट या इतना प्रभाव उनमें बढ़ता है, तो इसका मतलब कि बाकी के जो देश थे उन वो देश अछूते नहीं रहे। वो देश पर भी बुद्धिज्म का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा था। इसका मतलब ये है। हुआ क्या कि उधर से कुछ और भी चीजें धीरे-धीरे उभरनी शुरू हुई। जैसे जब जीसस आते हैं वो उभरे हैं, और जीसस से पहले जो यहूदियत आती है वो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि बुद्ध मार्ग वहां नहीं पहुंचा था, पहुंचा था। जब चीन जैसा देश पूरा का पूरा बुद्धिस्ट हो गया तो वो देश कैसे अछूते रहे होंगे? उन्हीं के तो अगल-बगल पीछे के सारे इलाके हैं ये सब। मंगोलिया पूरा बुद्धिस्ट देश बन गया था। तो ये सारे पहुंचे थे वहां पे, और इन सब का जो उधर की जो कल्चर था ना, जो मेसोपोटामियन कल्चर था और भारत में कल्चर था सिंधु घाटी सभ्यता, तो इन दोनों के पहले से व्यापारिक रिश्ते थे, बहुत अच्छे रिश्ते थे। दोनों ही मूर्तियां भी बनाते थे, छोटी-छोटी मूर्तियां बनाते थे, और दोनों के अपने कई सारे आने जाने का बहुत सारे इंस्क्रिप्शन मिले हैं। तो वो प्रथा जो थी ना मूर्तियों की, छोटी-छोटी मूर्तियों के बनाने की, वो प्रथा कंटिन्यूड थी। घड़े उड़े बनाने के आज भी ईरान इराक के और भारत के मिलते जुलते हैं, घड़े पाए जाते हैं। कुछ लोगों ने इसे सीधे-सीधे आर्यन इन्वेंशन के माध्यम को जोड़ लिया इससे। लेकिन हुआ क्या था कि वो व्यापार के रास्ते थे, लोग आते जाते रहते थे।
तो हमें एक चीज़ ये समझना पड़ेगा कि ये जो चीज़ें जो वहाँ पे एराइज हो रही थी, जो मेसोपोटामिया सभ्यता के बाद वहाँ पे एराइज हुई और भारत में सिंधु घाटी सभ्यता के बाद से बुद्ध मार्ग अराइज हुआ। तो बुद्ध मार्ग में शुरू में मूर्तियाँ तो थी नहीं उतनी, वो मूर्ति नहीं बनती थी, स्तूप बनते थे, लेकिन इन लोगों का उधर प्रभाव गया, उधर से भी लोग इधर आए हैं, अब मिला-जुला प्रभाव सब पे चलता रहा। जो ज़ोरोस्ट्रियन है, उसका, रोमन का और जो आपने पेगन कहा, इनका सबसे ज़्यादा जो प्रभाव है, उनकी जो चीज़ें जो उस समय दिखती हैं, वो सारी चीज़ें आज के ब्राह्मणिकल सिस्टम में पूरी दिखती हैं। वो पूरी चीज़ें जो हैं आज ब्राह्मणिकल सिस्टम में देखने को मिलती है। अगर आप रोमन का जो टीका लगाने का सिस्टम देखेंगे, वो इनमें मिलता है। उन वो लोग जब आज भी आप देखेंगे कि जो आज का हिंदुइज़्म टाइप का जो चीज़ है जिसमें लोग मरते हैं ब्राह्मणिकल सिस्टम, तो वो क्या करेगा कि एक लोटा टाइप का लेगा और उसमें कुछ भर लेगा और धुआँ चलाते हुए चलेगा। और धुआँ चलाकर ऐसे चलने की जो परंपरा है, वो रोमन्स में भी पाई जाती थी जब कोई मरता था तो, और जो ईसाइयत वाले हैं उनमें भी ये चीज़ें पाई गई हैं। तो बहुत कुछ इनका मिला-जुला जो प्रभाव है ना, वो इधर मुगल शासनकाल और अंग्रेज़ों के कालखंड में जब ये ब्राह्मणिकल सिस्टम अपना संगठित हुआ है, उसमें इसने उस चीज़ों को लाया है। कहानियाँ भी पूरा जोड़ा वहीं की, नोआ को उठाकर यहाँ मनु शतरूपा की कहानी बना दिया, सारा कहानियाँ भी बना रहा था, वही-वही चीज़ें जोड़ रहा था। जैसे-जैसे पोप वहाँ पे अपने को वो अ, सबसे सर्वेसर्वा बना रहे थे, वहीं तरह यहाँ पे ब्राह्मण ब्राह्मणिकल सिस्टम जो है अपने आप को ज़्यादा मजबूत बना रहा था। आपने देखा होगा कि पोप जो है वो वहाँ पे 10वीं 12वीं सदी में इतने स्ट्रांग हो गए, 13वीं 15वीं सदी में इतने स्ट्रांग हो गए कि राजा को भी वो लोग वो कर सकते थे, मतलब राजा को भी सजा दे सकते थे। इतने ज़्यादा स्ट्रांग हो गए थे। तो ब्राह्मणिकल सिस्टम भी उसी समय भारत में अपने को ज़्यादा स्ट्रांग बनाता है और क्षत्रिय को अपने से नीचे रखता है कि तू तो मैं मुझे प्रणाम करेगा, तू तो मैं तो मेरा 10 साल के बच्चे को भी तू 100 साल बूढ़ा हो जाएगा तो प्रणाम करेगा। पूरा चीज़ वही कॉपी कर रहा है, नाम मनुस्मृति आ रही है। ध्यान से समझिएगा, नाम मनु आ रही है, उस मनु की कहानी जो है उठा के लाया है कहाँ से, तो नोआ से। तो ये सारी चीज़ें मिक्स हो रही थी। तो इसीलिए इनका ओरिजिन जो है वो कभी-कभी ऐसा लोगों को लगता है कि वहाँ पे स्टार्टिंग हुआ और यहाँ पे कैसे पहुँच गया। तो पहुँचने का माध्यम यही था कि जब तक बुद्धिस्ट आते-जाते रहते थे तो हर चीज़ जो है आती-जाती रही है, हर चीज़ आती-जाती रही है। लेकिन जैसे ही मुगलिया सल्तनत भारत में आती है, उसके बाद से यहाँ से आउटगोइंग खत्म हो गया। बुद्धिस्ट और ब्राह्मणों ने समुद्र पर पूरा रोक लगा दिया।
धर्म का हिस्सा बना दिया कि समुद्र पार करके नहीं जा सकते। जब भारत को पूरी तरह से काट दिया, तो जब ये पूरा मिला-जुला संगठन था ना, मुस्लिम और ब्राह्मण का गठजोड़ था ये। उन्होंने रोक लगाई, इसने समुद्र पार पर रोक लगा दी। भैया सब सब लोग जाते हैं कि भैया हमारे यहाँ से आप बुद्धिस्ट देश बने हैं, चलो हमारे देश पर हमला हुआ है, आइए हमारी हेल्प कीजिए, उल्टे ये प्रतिबंध लगा दिया कि तुम भाग के भी कहीं नहीं जा सकते। तब जाके हम लोग यहाँ पे बंध गए हैं और यहाँ के लोग भूल गए बिल्कुल कि हमारी कहाँ-कहाँ तक चीज़ें पहुँची थी और इसीलिए आज हमको खोजना पड़ता है कि भाई वहाँ की चीज़ें यहाँ पे कैसे दिख रही है, यहाँ की चीज़ें वहाँ पे कैसे दिख रही है। ये पूरी कहानी है। तो इस पे हम लोग कभी स्ट्रीम करेंगे आगे, जिसमें और भी डिटेल्स लेकर आएंगे। जी सनकी जी। और यहाँ पे अमित तिवारी जी यहाँ पे लिखते हैं कि जय भीम सबको, वीडियो लाइक शेयर कीजिए दोस्तों और rational world science journey channel subscribe कीजिए। जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका अ, अ, अमित तिवारी जी।
सर बस
हाँ ठीक है।
जा, जावेद अख्तर की और वासुदेव जग्गी वाली वीडियो देखना शायद गुरु साहब वो बहुत बढ़िया वीडियो है ऐसा धोया है ना।
हाँ ठीक है।
ओके सर, thank you.
हाँ देख देख लेंगे। जी जी, ओके ओके ठीक है। अच्छा, इसके बाद से यहाँ पे अ, तारा तारानैल द मिस्टिक अघोरी जी का भी सुपर स्टिकर आया, शुक्रिया आपका। और फिर यहाँ पे थंडर ब्लेड जी का भी सुपर स्टिकर था, शुक्रिया आपका। और फिर आलम प्रभु वाताम्बे जी ने लिखा है जय भीम सर, हाँ आपको भी जय भीम। तो चले आगे बढ़ते हैं। कोई डिबेटी हो उनको थोड़ा भेजिए, जो डिबेट करना चाहते हो ना उनको थोड़ा सा आप लोग भेजिए। जो लोग हमेशा आते रहते हैं उनसे तो बातचीत होते ही रहती है, लेकिन जो नए लोग हैं उनको थोड़ा सा भेजिए। यहाँ पे आशु रमन आए हुए हैं। हाँ जी आशु रमन, बताएं क्या कहना चाहते हैं।
अ, हेलो सर, जय भीम, नमो बुद्धाय।
हाँ जी, जय भीम, नमो बुद्धाय।
अ, सर, बुद्ध को लेकर एक सवाल था मन में।
हाँ पूछिए।
जैसे बुद्ध ने जो भी उपदेश दिए हैं उस उसका सोर्स क्या, किसको माने, मतलब कैसे मतलब बिलीव करें कि जो उपदेश उन्होंने दिए हैं उन, उन्होंने ही दिए हैं।
हम्म हम्म। हाँ तो इस पे बताया तो था मैंने ना कि जो बुद्ध की जो बातें हैं उसको उन्होंने क्या कहा है क्या नहीं कहा है, उसको मानने का सबसे अच्छा एक तरीका है कि सबसे पहले आप जो आर्कियोलॉजी से जो चीज़ें मिल रही है उसको आप पकड़िए कि आर्कियोलॉजिकल एविडेंस में उनके बारे में राजा क्या लिख रहे हैं, ओल्डेस्ट जो इंस्क्रिप्शन है विशेषकर सबसे ओल्डेस्ट, वो उनके बारे में क्या डील कर रहे हैं, वहाँ से पकड़िए। दूसरी चीज़ क्या है कि अब जब वहाँ से आप पकड़ेंगे तो ये सबको पूरा सर्वविदित है, सबको ज्ञात है कि जो बुद्ध का जो ओरिजिनल या जो शुरू वाला था वो थेर थेरवाद था।
और थेरवाद के बाद से महायान बना है। तो उसमें आप क्या कीजिए कि अब थेरवाद को पकड़िए, क्योंकि महायान बाद में बना है। महायान में मूर्तियाँ भी शामिल हो गई, मूर्तियाँ बनने लगी, फिर मूर्तियों से अलग-अलग मूर्तियाँ बनने लगी और फिर बाद में 7वीं 8वीं सदी में उत्तरवर्ती बुद्धिज्म आ गया। तो आपको पहले ये सीखना पड़ेगा कि आप किस चीज़ को फ़िल्टर आउट करें। जैसे अब कोई कहता है कि बुद्ध की प्रतिमा है, तो भैया आप उसकी पूजा क्यों कर रहे हैं? तो वहाँ से आप इसको तुरंत फ़िल्टर आउट मार सकते हैं कि ये तो बहुत बाद में वहाँ पे आई है। बुद्ध के जाने के भी 700, 800, 1000 साल बाद ये चीज़ें ऐड हुई हैं। आप आसानी से फ़िल्टर कर सकते हो कि ये बाद की चीज़ है। आपको ना मूल पे जाना है, ओरिजिनल पे, तब आपको पता चलेगा कि उनके मूल उपदेश क्या हैं। तो जब ओरिजिनल पे जाओगे, थेरवाद में जाओगे तो उसमें मूर्ति पूजा नहीं है और वहाँ पे एक सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन जो होगा उनके अ, जो महाविहार होंगे उसमें कोई मूर्ति-वूर्ति नहीं होगी। वो उसकी बात करेंगे, मेडिटेशन की बात करेंगे। तो मेडिटेशन आप सीखोगे तो फिर वो धीरे-धीरे आप चीज़ों को समझोगे कि भई वो क्या कहना चाहते हैं, अपने इंटरनल किस चीज़ को विकार को दूर करने की बात कर रहे हैं। क्या लोगों के मन में चीज़ें आ जाती हैं जिससे वो अ, हिंसक हो जाते हैं या दिन-रात लड़ाई-झगड़ा करने लगते हैं या गलत चीज़ों में फँस जाते हैं, उसको कैसे दूर करें? वो सारी चीज़ें जो हैं आपके अंदर आ जाए, मतलब आप समझने लगोगे कि जब वो मेडिटेशन की बात कर रहे हैं, विपश्यना की बात कर रहे हैं, यानी उन चीज़ों को, उन विकारों को दूर करने की बात कर रहे हैं। तो अब आप समझोगे कि बुद्ध किन विकारों पर काम किए थे। वो प्रोसेस है, आपको पूरा माइंड सेटअप करना हो। इतिहास खोजना इतना आसान नहीं है। भारत में दो सभ्यताएँ जो हैं विलुप्त की गई थी, एक इंडस वैली सिविलाइजेशन और उसके बाद से बुद्ध की सभ्यता, ये दो सभ्यता विलुप्त थी। तो धीरे-धीरे खोज हुआ, गुप्त वंश भी विलुप्त था, वो भी अंग्रेजों ने खोजा, गुप्त खोजा तो फिर बाद में मौर्यंस भी मिल गए, मौर्यंस मिल गए तो फिर उसके बाद से सिंधु घाटी सभ्यता भी, 3-4 सभ्यताएँ लगातार मिलते चली गई। तो ये हमारी लॉस्ट सभ्यता है ना, तो इनको खोजने के लिए हमें आर्कियोलॉजी और आर्कियोलॉजी के बाद से उनके ओल्डेस्ट जो थिंग है उसको समझना पड़ेगा, तब आप इस चीज को समझ पाओगे। अब ये क्या करेंगे, आपको उठा के दे देंगे 15वीं 16वीं सदी की किताबें, जब बुद्ध का ब्राह्मणीकरण किया जा रहा था तब की किताब उठा के देंगे, कहेंगे कि देखो बुद्ध 7 कदम आगे चले। तो भैया आप पूछ दोगे कि भैया 7 कदम आगे चले तो बता दो भैया वो कब की किताब है, तो कहेगा भैया ये तो 14वीं सदी की किताब है। फिर कह दोगे कि 14वीं सदी की किताब है तो ये बुद्ध के तो अ, जाने के 2000 साल बाद की किताब है, हम क्यों मान ले कि उसमें सही लिखा होगा। और उस समय जब भारत में बुद्ध ही नहीं थे तो बुद्ध की बात उस समय कौन लिख रहा था? तुरंत आप फिल्टर आउट कर ले जाओगे कि कैसे बुद्ध को बदनाम करने के लिए चीजें लिखा, कौन लिखा। तो ये सारी चीजें हैं, फिल्टर करना आपको सीखना होगा। जी आशु रमन।
सर जैसे बुद्ध ने कहा कि अप दीवो दीपो भव है ना, तो ये चीज उनके इंस्क्रिप्शन से प्रमाण मिलता है या फिर कोई इसके लिए कोई रेफरेंस बुक पढ़ना पड़ेगा?
हम्म।
देखें, ये चीज़ आपको समझना पड़ेगा कि उस अ, जो सम्राट अशोक का जो अभिलेख है, उसमें भी ये शब्द आया है। स्वगम शब्द आया है, अपने मन के अनुसार चलने का वो शब्द भी आया है। लेकिन एक दूसरा भी पहलू है, अगर आप समझना चाहते हो अ, बुद्ध मार्ग को, तो एक दूसरा भी पहलू है। अगर आपको इस्लाम को समझना होगा तो एक बार आप सारे मुस्लिमों को या उनके जो मौलाना हैं या उनके जो जो भी मुफ्ती हैं, जो विद्वान हैं, उनको आप एक बार पकड़ोगे, एक बार उनसे पकड़ के पूरे कुरान का अ, समझोगे कि भई ये आयत क्या कह रही है, वो क्या कह रही है। और फिर आप एक जनरल प्रैक्टिस देखोगे कि ये किस चीज़ की प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो जब बुद्ध मार्ग पे आप आओगे तो यहाँ पे आपको क्या मिले, इसी तरह ईसाइयत का भी आप जान सकते हो, इसी तरह से बुद्धिस्टों का भी जान सकते हो, क्योंकि बुद्धिस्ट भारत में ना बुद्ध लॉस्ट हुए हैं, पूरी दुनिया में तो हुए नहीं थे। जो थेरवाद भी एक देश में बचा हुआ था, थेरवाद जो है म्यांमार में बचा हुआ था, अब महायान तो कई कई देशों में बचा हुआ था। तो सारी चीजें बुद्ध मार्ग की लॉस्ट थोड़े हुई थी, भारत से सिर्फ लॉस्ट हुई थी ना, विदेशों में तो था। लेकिन हुआ क्या कि जब आप सबका जब सर्वे करोगे तो आप पाओगे कि यार सबने अपनी अपनी विनय पिटक बना रखी है, अभिधम्म पिटक बना रखी है, सबने अपनी अलग-अलग चीजें लिख रखी हैं। लेकिन फिर भी आप पाओगे कि इन सब में कुछ चीजें कॉमन है। तो जो कॉमन होगी ना वो मूल मंत्र होगा। और इन सब में क्या कॉमन होगा तो चार आर्य सत्य कॉमन होंगे, अष्टांगिक मार्ग कॉमन होगा। डिफरेंट क्या होगा तो भिक्षुओं का रहन सहन डिफरेंट होगा कि भिक्षु कैसे रहे सहे, कहाँ पे निवास करे, कितना उनको फ्लेक्सिबिलिटी है, अ, घर मतलब अपने बिहार से बाहर एक रात रह सकते हैं या तीन रात रह सकते हैं, बौद्ध भिक्षुनियाँ कहाँ रह सकती हैं, वो कैसे, वो सारी चीज़ें ना इनके अलग-अलग सबने बना रखे थे, क्योंकि उसमें नियम था कि आठ भिक्षु अगर सहमत हैं तो अपना कोई नियम अपने लिए अपनी सहूलियत के हिसाब से बना सकते हैं, ये नियम था। तो इसीलिए ये भिक्षुओं के जो नियम होंगे और जो उनकी जो थोड़ी बहुत जो कॉमन चीज़ें होंगी वो डिफरेंट मिलेंगी, लेकिन मूल जो चीज़ होगा वो सब में कॉमन मिलेगा। तो उससे आप एक अंदाजा लगा सकते हो कि हाँ यार ये चीज़ें सब में कॉमन मिल रही है, यानी कि ये बातें शुरू से आई होंगी और इसको किसी ने नहीं खोया है। तो उससे आपको पता चल जाएगा कि ये कोर वाली चीज़ जो है ये बुद्ध की हो सकती है, क्योंकि इसको किसी ने नहीं खोया है। इससे आप अनुमान करके, ये लॉस्ट चीज़ें हैं ना, लॉस्ट चीज़ों को आप पता लगा रहे हो। एक कोई दावा करता है कि नहीं भाई हमारी चीज़ ही लॉस्ट नहीं हुई है, तो वो तो अपना कुछ भी गपोड़ देगा। जो लॉस्ट चीज़ है उसको पता लगाने के लिए आपको थोड़ा क्रिटिकली मेहनत करना होता है। जी आशु रमन, मेरे ख्याल से आपको उत्तर मिल गया होगा।
जी सर, जी सर,
ठीक है, okay,
thank you sir.
Okay, hmm, thank you. अच्छा, इसके बाद से सूरज कुमार आए हुए हैं। हाँ जी सूरज कुमार, बताएं क्या कहना चाहते हैं।
Seems like a fantasy, But it may require some love.
देखिए, ये गाना बजा के बैठे हुए हैं। इनको इनको हमने ये ये बंदा जो है, ये गाना बजा के बैठे हैं, ये सोच रहे हैं कि कॉपीराइट ला देंगे इस पर। गाना बजेगा और कहीं से कॉपीराइट आ जाएगा, तो ये जो है वीडियो ही बंद हो जाएगी। ये इतने चतुर चालाक लोग होते हैं। चले यहाँ से, बाय बाय टाटा। अच्छा, यहाँ पे आए हुए हैं एक कौन आए हुए हैं यहाँ पे? हाँ, ये जय बाबा की आए हुए हैं। चलें इनसे बातें करते हैं। हाँ जी, जय बाबा की, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
Hello sir.
हाँ जी, बोलिए।
हाँ, जय भीम सर। हाँ सर, ध्रुव राठी ने एक वीडियो बनाई, उसमें उन्होंने दिखाया कि ये जो अपना अ, उत्तराखंड वगैरह का एरिया है ना सर, वहाँ पे मतलब लोगों की वो बोन्स मिली है, मतलब ट्वेल्थ सेंचुरी की अराउंड की है सर।
हाँ। हुँ, हुँ।
तो तो ये क्या मतलब अ, संघर्ष की होंगी, मतलब उन बुद्धिस्टों की जो रहते होंगे उन्हें मार दिया होगा। अ, एक उसमें मिली है सर, लेक में।
ओके। हाँ, तो लेक में तो बौद्ध विहार भी मिलते हैं ना।
और सर
लेक में तो अ, मध्य प्रदेश के तो लेक में, वहाँ के तालाबों में आज भी खुदाई खु, जब लोग खुदाई होती है तो बुद्ध की मूर्तियाँ निकलती हैं उसमें से। ये तो कॉमन है। खैर आगे बताएँ।
तो सर वही मतलब अलग अलग व्यूज रखे थे उन्होंने कि वो, वो बोल रहे थे कि मतलब कि ये शायद जापानीज आर्मी की हो सकती है जो मतलब वर्ल्ड वार के दौरान आए मर गए मतलब, और फिर बोल रहे थे कि मतलब ये उनकी आर्यन की हो सकती हैं। फिर उन्होंने मतलब जब उसकी मतलब डीएनए कार्बन डेटिंग निकाली तो मतलब ट्वेल्थ से थर्टीन सेंचुरी एटी के अराउंड की है। तो सर क्या ऐसा नहीं हो सकता मतलब इस ये this is the time period where Buddhism was being destroyed by them? तो मतलब
बिल्कुल, बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल। देखें, कोई भी अ, जो तालाब में मारकर फेंक देना या और भी बहुत सी घटनाएँ आई थी कि किसी-किसी ने अ, किसी के यहाँ कोई गया उसको मारकर अपने ही अ, बगीचे में मार के गाड़ दिया, अपने तालाब में फेंकवा दिया, किसी जीव-जंतु से खिलवा दिया या कुछ कर दिया। इस तरह की घटनाएँ तो आज भी पाई जाती हैं। तो वो कौन लोग होते हैं? जो वंचित शोषित समाज के होते हैं और जो बाहुबली उस समय होता है या बाहुबली जो जिसको लगता है कि हम ज़्यादा पावर में हैं, वो इस तरह के काम करता है। तो वो जो दौर था ना 12वीं 13वीं सदी का, उस दौर में जब उन जिनको भी इस तरह से किया गया है, जिनकी हड्डियाँ मिल रही हैं, तो ऑफ कोर्स ये ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ है कि वो उस समय के अ, शोषित, वंचित या वो संघर्ष करता रहे होंगे, जिनको जो उस समय बाहुबली या जो बाहुल में आया होगा, उसने मार दिया होगा। इसकी पॉसिबिलिटी ज़्यादा लग रही है। जी।
हाँ सर, एक लोगों की नहीं मिली, बहुत सारे लोगों की मिली है सर.
हाँ, तो जेनोसाइड करते थे ना ये, जेनोसाइड तो करते ही थे।
Okay sir, thank you.
हाँ, ओके।
अच्छा, इसके बाद से अ, विनोद रजा का आपकी जो डिवाइस है वो नॉट कनेक्टेड है। एथिस्ट आए हुए हैं, चले इनसे बातें कर लेते हैं। अच्छा, जिनसे बात हो जा रही है वो धीरे-धीरे खाली करते जाएं।
हाँ।
हाँ बोले एथिस्ट, क्या कहना चाहते हैं?
जी, मैं तो आपका धन्यवाद कहना चाहूँगा कि आप ऐसे गुरुओं की पोल खोलते हैं। मैंने इससे पहले साइंस is dope और दूसरे चैनल भी देखे थे और ये बहुत ही बढ़िया बात है, जो लोग पढ़े लिखे हैं वो एक बार यूट्यूब पे आपके वीडियो देख ले तो उनका निर्णय लेना अलग हो जाएगा, वो फिर उसमें पढ़ेंगे नहीं।
हम्म हम्म।
तो आपका बहुत धन्यवाद। अगर ये वीडियो 2016-17 में होता तो मैं भी शायद उसमें फॉलो नहीं करता, लेकिन आप जो कर रहे हो वो बढ़िया कर रहे हैं।
हम्म हम्म। जी, शुक्रिया, शुक्रिया आपका।
क्योंकि मैंने भी sadguru, sadguru का इनर इंजीनियरिंग किया था और मैंने 2 साल प्रैक्टिस की, बट कुछ रिजल्ट नहीं आया।
ओके। हम्म हम्म।
तो आप जो कर रहे हो वो बढ़िया कर रहे हैं, ताकि लोग अपना टाइम वेस्ट ना करें इसमें और आपका वीडियो देख ले और उन्हें बात समझ में आ जाए कि हिस्ट्री क्या है और कहाँ से शुरू हुआ था सब कुछ।
ओके, ओके, शुक्रिया, शुक्रिया आपका एथिस्ट जी फीडबैक देने के लिए। और आप, आपका कोई प्रश्न भी है?
जी, मेरा ये प्रश्न है कि मुझे बौद्ध गौतम बुद्ध जो है, अगर उसके बारे में जानना हो और उसके जो दुख के जो 8 रीत बताई गई थी, वो स-, उनका रेगुलर सोर्स कहाँ से मिल सकता है, ऑथेंटिक सोर्स वो कहाँ से मिल सकता है?
आप एथिस्ट जी, उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाई है SJL168। एक बार मैं आपको सजेशन दूंगा कि वो एक बार स्ट्रीम देखिए, उसका जो शुरू का प्रेजेंटेशन है 1 आवर का, SJL68, उसमें मैंने दिखाया है कि जो बुद्ध के असली जो कोर सिद्धांत थे वो क्या थे, चार आर्य सत्य, और उसका जो चौथा पॉइंट है कि कैसे उसको हम दूर करें वो पॉइंट को। दरअसल हुआ क्या है कि जब बुद्ध मार्ग की किताबें अंग्रेजों के समय में जब बुद्ध मार्ग का पता चलने लगा तो ब्राह्मणिकल सिस्टम ने क्या किया कि उनकी किताबों का संस्कृत में लिखना शुरू कर दिया ब्राह्मणों ने, और कहा गया कि भाई बुद्ध की सारी बातें विदेश से, श्रीलंका से और म्यांमार से, चीन से, तिब्बत, कोरिया, इन देशों से लाई जा रही हैं, तो भाई इन देशों में संस्कृत चलती नहीं थी। लेकिन ब्राह्मणिकल सिस्टम ने क्या किया, एक और गेम खेल दिया, ये कहना शुरू कर दिया कि देखिए भाई इनके जो विद्वान थे अश्वघोष, वो संस्कृत में लिखते थे, तो हमारा ना संस्कृत में हम आपको किताब दे रहे हैं उनकी बातें। फिर ये क्या किया, उन सौंदर्य नंदन भी संस्कृत में लिख दिया। तो जो इनकी जो किताबें थी अश्वघोष की, यहीं से चीजें ना बदलनी शुरू हो गई। ये जो चार आर्य सत्य थे, और इसके बाद से उनके घर का, घर से जो वो जा रहे हैं, जो जंगल में जाने की बात है, इसका इन लोगों ने ब्राह्मणीकरण कर दिया। आ, इनका झूठ पकड़ा गया, इतिहासकारों ने भी पकड़ लिया, डीडी कोसाम्बी ने भी इनकी खाल खींची।
तो यहाँ से ये पकड़ में आया कि इन्होंने एक झूठी कहानी रच दी कि बुद्ध जो हैं उन्होंने जब घर से बाहर निकले तो उन्होंने दीन दुखियारों को देखा और अ, देखकर अ, उनको ऐसा लगा कि अरे कोई कैसे मर सकता है, जीवन में बड़ा दुख है, तो दुख की खोज में वो चले गए। इसीलिए उन्होंने आचार आर्य सत्य खोजे। ये पूरा एक बनावटी कहानी इन लोगों ने इन संस्कृत किताबों में पेश कर दिया, जबकि वो कंसेप्ट ही नहीं था। जबकि वो घर से जो बाहर गए थे, बाबा साहब ने भी अपनी किताब बुद्धा एंड his धम्मा में वही फैक्ट लिखा कि वो घर से जल के बंटवारे में उनको घर निकाला मिल गया, देश निकाला मिल गया, इसलिए उनको जाना पड़ा मजबूरी में। वो, तो वो कहानी थी। तो अनऑथेंटिक सोर्स से इन लोगों ने ऑथेंटिक बना के पेश किया था, वहां से ये चीजें बिगड़ गई और इसीलिए लोगों को आज भी कंफ्यूजन हो जाता है कि कहाँ से उस सत्य चीजों को जाने। ठीक है ना। मैं इसीलिए अ, मैं वीडियो के फॉर्म में बना बनाकर या जो अच्छे जो स्कॉलर्स हैं वो लोग इस पर काम कर रहे हैं, उनकी चीज़ें आप लोगों को देखनी चाहिए। आप लोग काफ़ी सत्य का पता चल जाएगा। उसके लिए मैं आपसे कहूँगा कि डॉक्टर सुरेंद्र अज्ञात जी का भी बुद्ध मार्ग पर काफ़ी कुछ काम है। हालांकि एक दो पॉइंट में अभी उसकी ज़रूरत है और भी अपडेशन की, लेकिन फिर भी उनकी किताबें आप पढ़ सकते हैं। वो संस्कृत के प्रकांड विद्वान भी हैं और उन्होंने सबसे ज़्यादा किताबें लिखी हैं। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सिंह की भी आप किताबें पढ़ें आर्कियोलॉजिकल एविडेंस के आधार पर, और राजीव पटेल जी की भी किताबें आप पढ़ें, वो भी आर्कियोलॉजिकल एविडेंस पर। इन तीनों का कॉम्बिनेशन आप पढ़ेंगे तो आपको बुद्ध मार्ग के बारे में काफ़ी कुछ अच्छे से पता चल जाएगा। ठीक है एथिस्ट।
कि वैसे गौतम बुद्ध का जो समय था उसमें तो किताबें होती नहीं थी, तो क्या उन उन्होंने जो बातें कही थी वो पता चल सकती है या वो तो अब गई बात है?
हम्म हम्म। हाँ। हम्म हम्म।
ये तो जो पुरानी हम देखते हैं कि सबसे पहले किसने लिखा था किताब, वही हम पढ़ रहे हैं, ऐसा ही है।
नहीं, नहीं एथिस्ट, नहीं एथिस्ट।
जी।
यही यही तो सबसे खास बात है बुद्ध मार्ग की। बुद्ध मार्ग एकलौता दुनिया का ऐसा सबसे पुराना मार्ग है जिसने इस, सिर्फ स्क्रिप्चर्स पे नहीं बिलीव किया, उन्होंने सीना फाड़ के, पत्थर का सीना फाड़ फाड़ के लिखा। आज आप चले जाइए मध्य प्रदेश में तो वहाँ जो भरहूत है, भरहूत का जो स्तूप है, वहाँ पे जो सांची का जो स्तूप है, और भी भारत में जितने जगह आप जाएंगे तो ईसा से भी पहले के 200-300 साल पहले, आप अजंता केव्स में चले जाइए, ईसा से 300 साल पहले के केव्स, मतलब बुद्ध के ही जस्ट 100-150 साल के अंदर ही सारी चीजें जो है लिखित फॉर्म में अच्छे अच्छे की, की चीजें खो ना जाए। जब आप किसी चीज को संभालते हो ना, जब आप बनाते हो, जैसे देश आजाद हुआ 1947 में, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन कब लागू हुआ? 3 साल बाद ही लागू हुआ ना, 1950 में लागू हुआ। 3 साल लगा ना कॉन्स्टिट्यूशन, हालांकि 2 साल कुछ महीने लगे थे, लेकिन हमें अपने देश को चलाने के लिए 3 साल बाद हमने उसको वो कर दिया, लागू कर दिया। तो हर चीज का खोजा जाता है।
आज भी देखिए तो बहुत सारे नियम कानून बने। बाद में इन्होंने अ, साम अ, समाजवाद और निरपेक्ष वर्ड भी संविधान कॉन्स्टिट्यूशन में जोड़ा, इंदिरा गांधी के समय में ये भी शब्द जोड़ा गया था बाद में 75 के करीब में। तो देखिए उसी तरह से यहाँ पे भी आपको समझना होगा कि जैसे ही बुद्ध मार्ग अ, जब बुद्ध चले गए तो उनके अनुयायियों ने समय के अनुसार उनकी चीज़ों को कंपाइल करना शुरू किया, बनाना शुरू किया। जैसे-जैसे ज़रूरत महसूस हुई फिर बाद में लगा कि यार ये चीज़ें तो हम खो देंगे, तो उन्होंने उसका जो है राजाओं के साथ मिलके राजाओं को उन्होंने कन्विंस किया, राजाओं को अ, बनाकर और फिर बड़ी-बड़ी भव्य-भव्य चीज़ें बनानी शुरू कर दी। जितने मॉन्क्स थे वो कैप्स में रहते थे, पत्थर के घरों में रहते थे और पत्थरों पर उकेर-उकेर के बुद्ध को बनाया। लिखित प्रमाण मिलता है अ, अजंत अ, अजंता में ईसा से 300 साल, 400 साल पहले के जातक कथाएँ लिखी हुई मिलती हैं, उस पर चित्र बने हुए मिलते हैं उस समय के। उसी तरह से भरहुत में ईसा से 200-250 साल पहले बुद्ध के और बुद्ध कहाँ जा रहे हैं, उनके पिताजी कैसे खेती कर रहे हैं, उनके उम, जो फिर अ, घ घर से वो जा रहे हैं तो कैसे घोड़े पर बैठे हुए हैं, सब लोग उनके आगे पीछे लोग लगे हैं। इस तरह की हर तरह की कलाकारी बना दी गई थी। और ये सब ईसा से पहले के ही बना दी गई थी। तो अगर उस समय कोई किताब नहीं थी तो जो दीवारों पे जो चित्र बनी है, पेंटिंग्स बनी है, जो मूर्तियाँ टाइप की बनी हुई हैं, उसको देखकर आप अनुमान लगा सकते हैं और लिखित में भी है। हर तरह से उन्होंने इतनी भव्य और अ, पुरानी सभ्यता होने के बाद से भी इतना प्रमाण छोड़ दिया। तो पूरे दुनिया में सबसे रिच अ, ये मार्ग है, जिसने इतने सारे एविडेंस दिए, इसलिए दिए हैं क्योंकि ये तार्किकता का मार्ग था। इसने लोगों के बुद्धि विवेक पर काम किया। जब ईश्वर को आप हटा देते हो कि ईश्वर है ही नहीं, आत्मा है ही नहीं, तो आप अपनी बुद्धि की ही बात करोगे ना कि भैया तू बुद्धि का इस्तेमाल कर। हम भी अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करते हैं। तो जब बुद्धि का इस्तेमाल करेगा वो व्यक्ति, वो पढ़ेगा लिखेगा, इसीलिए इतनी सारी यूनिवर्सिटीज खोली, इसीलिए इतने सारे इनके शिल्प कला मिलती है। तो शिल्प कलाओं से आप बुद्ध मार्ग को बहुत आसानी से और ईजीएस्ट वे में जान सकते हैं। जी एथिस्ट।
क्योंकि बहुत से मैंने बौ- बौद्ध धर्म के बारे में बहुत से गुरुओं से ये बात यूट्यूब पे सुनी, तो वो तो कुछ अलग ही बात कर रहे थे आज के समय में।
तो उनको नहीं जानकारी है ना,
वो तो ये बात कर ही नहीं थे। हाँ जी।
उनको जानका उनको जानकारी कहाँ होती है। आप जब जब जो रिसर्च कर रहा है उससे लेंगे ना। बुद्ध मार्ग एक लॉस्ट मार्ग था ना भारत में। भारत में एक लॉस्ट मार्ग था। आज जितने आपको भंते दिख रहे हैं, वो भंते लोग अ, कब बने हैं? मुश्किल से बाबा साहब जब बौद्ध मार्ग ग्रहण किए हैं 5 लाख लोगों के साथ, उसके बाद से धीरे-धीरे भंते लोग बनना शुरू हुए हैं। और बाबा साहब से पहले कुछ ब्राह्मण था, वो आके कब्जा कर लिया, तुरंत ब्राह्मण बन गया।
केदारनाथ पांडे ब्राह्मण बन के राहुल संस्कृत्यायन बन गए, मधुर पिपलायन और कौन-कौन से लोग हैं, भदंत आनंद कौशल्यायन, ये सब ब्राह्मण लोग थे, ये तुरंत बन गए, वो बुद्धिस्ट बन गए। अब बन बन के किताबें लिखना शुरू किए। तो ब्राह्मण जो है बुद्धिस्ट बन के सारी किताबें उस समय लिख रहा था। बहुजन वर्ग तो अब बनना शुरू हुआ ना, तो वो तो अपनी वही कहानी पकड़ाएंगे आपको जो पकड़ाना चाहते हैं। कुछ अच्छी बातें बताएंगे, दस अच्छी, जैसे ये sadguru है, इस sadguru ने आपको बुद्ध की तारीफ करते करते शिव का उसमें घुसेड़ दिया कि शिव तो एक अनंत तली है, ये है वो है, प्रचार करना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा, वो करना पड़ेगा। सब बात कहा कि बहुत लॉजिकल है, लॉजिकल वे में है। और धीरे से क्या बोल दिया कि शिव जो है 112 मार्ग दिए थे, उसमें से सिर्फ एक मार्ग पे इसने काम किया। तो अब सबूत इनके पास नहीं है, सिर्फ मुंह का गपोड़ है। तो जो मॉन्क बन के घूम रहे हैं ना, उन लोगों को अभी पूरी जानकारी नहीं है। उनका सोर्स आप पूछेंगे तो कहेंगे कि हमारे पास वो कहीं से सुन लिए होंगे, कहीं आश्रम में या कहीं बैठे होंगे, किसी बिहार वहार में कहीं किसी से सुन लिए होंगे, वो बता देंगे। रिसर्च थोड़े करते हैं। आप पहले के जो भंते होते थे, जो आज से 2000 साल पहले, 2500 साल पहले, उनका क्या लेवल था, आप सोच के भी मूर्छित हो जाएंगे, क्या लेवल रहा होगा उनका। इतनी सारी यूनिवर्सिटियां, बताइए, चीन का सम्राट बुलाया, मतंग भंते जी को बुलाया था और एक कश्यप जी को बुलाया था, मेरे ख्याल से अगर मैं नाम सही बता रहा हूं। ये दोनों लोग गए और ये दोनों लोग वहां जाने के चीन के बाद से, और चीन जो है अगले 100-150 साल में पूरा बुद्धिस्ट देश बन गया।
आए।
समझ रहे हैं? दो भंतों को बुलाया था वहां पे, अब पूरा चीन देश जो है, आज आज किसी में है दम कि चाइना में जाके उसका विचार परिवर्तन कर दे। तो लेवल समझ सकते हैं कि उस समय भंते लोग का क्या लेवल था। आज के समय में आप जो बात कर रहे हैं, तो ये लोग उस लॉस्ट में से कुछ ऐसी चीजें खोज रहे हैं जो खुद को ही नहीं पता। अभी तक तो लोगों को ये नहीं पता था कि वेद बिल्कुल नया है, वेद तो गीता के भी बाद का है। ये तक लोगों को नहीं पता था कि गीता जो है वेद से भी ज्यादा पुरानी है। और गीता खैर दोनों एक ही समय में एक ही बंदों ने कंपाइल की है आगे पीछे का, लेकिन ये जो चीज है वेद, वो नहीं, वेद 15वीं सदी में आया हुआ है, इसको बता दिया था 3500 साल में। और जो वेद, जो शब्द आया है त्रिपिटक में, जिसका मतलब था उपासना, भक्ति, योग, उस शब्द को उठा के इन लोगों ने तीन वेद बता दिया था कि ये तीन वेद की बात कर रहा है, वहां पे उस वेद का कुछ और मतलब था। तो लोगों को तो अभी ये तक ये लोग कंफ्यूज थे, क्योंकि ब्राह्मण ही बुद्ध मार्ग की किताबों को लिख रहा था, तो वो सच्चाई नहीं बताएगा ना आपको, वो कभी नहीं सच्चाई बता सकता। इसीलिए आपको अगर सच जानना है तो भंते जी लोग से मत जानिए। अब कुछ भंते जी लोग हो सकता है रिसर्च कर रहे हैं, मैंने देखा है कई लोगों को अच्छी तार्किक अब स्पीच दे रहे हैं, अब वो लोग रिसर्च कर रहे हैं, लेकिन अब मुझे नहीं पता कि आप किन से मिले थे।
जी, एथिस्ट ठीक है फिर चलें।
ठीक है, ठीक है, धन्यवाद।
हम्म, धन्यवाद। अच्छा, इसके बाद से देखें और कौन आए हुए हैं यहाँ पे। हेल बॉय आए हुए हैं। हाँ जी, हेल बॉय बताएं।
जय भीम सर।
हाँ जी, जय भीम।
सर मैं आपका एक करीबन एक महीने से देख रहा हूँ आपके वीडियोस बहुत अच्छे लग रहे लग रहे लगते हैं और बहुत ही ज्ञानवर्धक बातें होती है।
हम्म हम्म।
और इतिहास के बारे में आपकी जो जानकारी है सर बहुत ही सटीक है और तथ्यपूर्ण तरीके से आप अ, साक्ष्य के साथ पेश करते हैं सर। अ, सर मेरे दो तीन प्रश्न थे जो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ सर।
हम्म हम्म। हाँ, जरूर पूछ लीजिए।
हाँ। सर मुझे ये जानना था कि जो संस्कृत भाषा का जो उद्गम हुआ, तो पहले संस्कृत भाषा जो थी वो हाइब्रिड संस्कृत बनी।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
उसके बाद अ, फिर ये, ये अभी का जो संस्कृत है क्लासिकल संस्कृत उसका उद्गम हुआ। तो सर वो जो संस्कृत भाषा जो हाइब्रिड संस्कृत जो बनी वो उसका उद्गम कब हुआ सर?
हम्म हम्म। हाइब्रिड संस्कृत नहीं थी, लोगों ने हाइब्रिड संस्कृत नाम दे दिया है। दरअसल वो धीरे-धीरे प्रोग्रेस हो रही थी। कोई भी भाषा जो है ना वो धीरे-धीरे बनती है और इवन छठी सातवीं सदी में भी देखा गया कि जिसके उनके नाम पर भारतनाट्यम अ, की जो किताबें आई हैं वो दरअसल पांचवी छठी सदी की किताब बताई जा रही है। लेकिन वो किताब जो है मिश्रित है, मतलब 80% पाली प्राकृत के शब्द हैं, मुश्किल से 10-20% जो हैं वो संस्कृत के अ, कुछ शब्द हैं, यानी कि उस समय तक भी संस्कृत फॉर्म नहीं हुई थी। कुछ शब्द जो हैं उस समय जो आ रहे थे उन शब्दों को बाद में संस्कृत में इस्तेमाल कर लिया गया, लेकिन वो शब्द जो हैं संस्कृत वाले वो कंप्लीट संस्कृत नहीं बनी थी, यानी छठी सातवीं सदी में भी नहीं अ, संस्कृत का कोई बोलबाला था। तीसरी चौथी सदी की गाथा सतप्ती है और वो पाली प्राकृत की किताब है, जो गाथा सतप्ती सतवाहनों की बातें करती हैं इस तरह की, उसके बारे में बताया गया। तो कोई भी किताब जो है अ, जो बताया जा रहा है मिश्रित संस्कृत का, वो उससे पुरानी नहीं है, काफ़ी नई है। ये भारत के जो ब्राह्मणवादी लोग हैं या उस समय के जो अंग्रेज थे वो बहुत ज़्यादा भ्रमित हो गए थे ना उस समय, इसीलिए कन्फ्यूजन खड़ा हो गया। हुआ क्या था दरअसल कि जो अ, सम्राट अशोक का इंस्क्रिप्शन किसी ने पढ़ा नहीं था, सबसे पहले पहल गुप्तों का पढ़ा गया। तो जब गुप्त वंश का अभिलेख पढ़ा गया तो उसको इन लोगों ने, ब्राह्मणों ने प्रचार फैला रखा था कि यहाँ पे हजारों लाखों साल से संस्कृत भाषा है, सबने मान लिया।
इंडो आर्यन भी स्थापित कर दिया गया कि भई अ, वो आए थे वहाँ से, वेद लेकर आए थे, संस्कृत भाषा आज से 3500 साल पहले से लेकर आए थे। सबने मान लिया था कि 3500 साल से ही संस्कृत थी। बहुत आसानी हुई, फिर पाणिनि को स्थापित कर लिया इन लोगों ने कि 3000 साल पहले पाणिनि हुए थे। पाणिनि को पहले 3500 साल पहले मानते थे। फिर क्या हुआ अचानक से कि जब पाणिनि पर अंग्रेजों ने रिसर्च किया तो पता लगा कि नहीं, नहीं ये तो 26-2700 साल पुरानी हो सकती है। तब तक क्या हुआ कि उसमें बुद्धिस्टों की चीज़ें मिलने शुरू हो गई, तब पता चला तब फिर बुद्ध से आगे खड़का दिए कि नहीं, नहीं ये 23-2400 साल पहले का हो सकता है, उससे ज़्यादा पुराना नहीं हो सकता है। हालाँकि वो उस समय का भी वो नहीं है। पाणिनि जो है वो 5वीं 6ठी सदी का ही हो सकता है, उससे भी पहले का नहीं है। फिर क्या हुआ कि इन्होंने पतंजलि को खड़ा किया कि ईसा से 200 साल पहले का है। उसके साथ भी वही कहानी है, उसका भी कोई एविडेंस नहीं है, पाणिनि का भी कोई एविडेंस नहीं है। बाद में इन लोगों ने लिखा है ना, इन किताबों को वहाँ पे स्थापित किया है। तो यहाँ पे एक चीज़ आपको समझनी पड़ेगी कि मिश्रित संस्कृत जिसकी बात कर रहे हैं, वो चौथी 5वीं सदी से शुरू तो होती है, लेकिन वो संस्कृत नहीं है, क्योंकि उसमें ना 80-90% जो है पाली प्राकृत है। सिर्फ 2-4-5% या 10% जो है संस्कृत के कुछ शब्द हैं। तो इससे आप ये नहीं कह सकते कि मिश्रित संस्कृत, क्योंकि मिश्रित संस्कृत जब कहेंगे तो ऐसा लगेगा कि इससे पहले संस्कृत थी और संस्कृत का इसमें मिश्रण हो रहा है। नहीं। जैसे अरबी है, अरबी में कागज़ शब्द है और भी बहुत सारे शब्द हैं, कागज़ है अ, औ और भी पता नहीं स्याही वगैरह भी उधर का ही शब्द है, कहाँ का है। तो कागज़ है, तो कागज़ शब्द अब अरबी का है, फ़ारसी का है, तो अब उसको हिंदी में आया, तो हम ये थोड़े कह देंगे कि हिंदी उसमें मिश्रित हो रही थी, जब अरबी बना तभी हिंदी मिश्रित हो रही थी, नहीं। आप ये कहेंगे कि वो बाद में हमने इस्तेमाल कर लिया, जब हिंदी आई तो हमने अरबी में से शब्द उठा लिया। तो उसी समय जो मिश्रित पाली प्रकृति थी ना, उसमें से शब्द उठा के अब बाद में क्लासिकल संस्कृत में इन लोगों ने ले लिया एज़ it is, तो इनका संस्कृत बन गया। इस तरह से है संस्कृत का कहानी। जी।
जी सर। आ, सर ये आ, अश्वघोष की जो बुद्ध चरित्रम जो किताब है सर, वो वो भी सर मिश्रित संस्कृत में ही है ना सर?
हुँ, हुँ।
यानी जी इसके बारे में थोड़ा सा जानना था।
देखें उसके हाँ, अश्वघोष की किताब है, एक तो सौंदर नंदन है, जिसमें उनके भाई नंद की कहानी है और एक दूसरी इनकी किताब है बुद्ध चरितम। और दोनों की कहानी जब आप पढ़ेंगे, तो आपको लगेगा कि यार ये ना 2 लेखक अलग-अलग लिखे हैं, एक लेखक का लिखी हुई वाणी नहीं हो सकती है। क्योंकि एक किताब में वो कुछ और बात कह रहे हैं बुद्ध के जन्म से लेकर और बुद्ध के बारे में और दूसरी किताब में अचानक से पूरा चीज़ ही ट्रेंड ही चेंज हो जाता है।
तो ये देखें, ये बड़ा ऐसा लग रहा है कि किसी ने बाद में धूर्ततावश उस कहानियों में मिलावट कर दी है। कोई ऐसे बिल्कुल अलग-अलग नहीं लिख सकता है। एक ही लेखक हो तो इस बात का तो ध्यान रखेगा ना भाई स्पाइडरमैन 1 बना तो स्पाइडरमैन 2 में तो ध्यान रखेगा ना कि मैंने उसके हाथ से किस हाथ से वो रस्सी या जाले निकालने सिखाए थे या उसकी क्या कहानी थी, उस कहानी को आगे बढ़ाएगा ना या उसी से चीज़ों को रखेगा। उसमें अचानक से चीज़ें अलग-अलग बनने बिगड़ने लगती हैं, चमत्कारिक टाइप की बातें आने लगती हैं। जैसे बुद्ध जो हैं वो अपने बहुत सारे राह उसमें रहने लगते हैं, क्या नाम है उसके, बहुत सारे अप्सराओं और लड़कियों के साथ रहते हैं, इस तरह के चित्रण मिलने लगता है बुद्ध चरितम में। फिर मिलता है कि जो लोगों को देखते हैं कि ये लोग दुख है इनको, बीमार हैं और फिर उनको छोड़ के घर छोड़कर जाना पड़ता है। उसमें अपने पत्नी से विदा लेते हैं, चले जाते हैं जंगल में ज्ञान की खोज में। ये सब बातें जो हैं आपको बुद्ध चरित्र में मिलती हैं। लेकिन जब ये किताब, सवाल ये है कि बौद्ध तो भारत में 11वीं 12वीं सदी में खत्म हो गए और ये संस्कृत में किताब है तो थी कहाँ पे ये किताब? सबसे बड़ा तो ये सवाल है, क्योंकि चीन वगैरह श्रीलंका वगैरह में तो संस्कृत चलती नहीं है। तो ये किताब भारत में किसके पास बची हुई थी, ये सबसे बड़ा सवाल है। और जिसके पास बची थी वो मान लेते हैं 12वीं सदी में किसी ने लिख दिया, तो चलो ठीक है 12वीं सदी में किसी ने लिख दिया तो वो तो 100 साल में पन्ने उसके सड़ जाएंगे ना। फिर 13वीं सदी में उस किताब को दोबारा किसने लिखा, 15वीं सदी में फिर किसने दोबारा लिखा, क्योंकि पत्थर पर तो लिखा हुआ नहीं है। हर 50-100 साल में तो उसको गल सड़ जाना ही जाना है, दोबारा तो लिखना पड़ेगा। तो यही जो बार बार लिखने वाला कार्यक्रम है ना, तो अगर ब्राह्मण उसको बचा के रखा था, एक खंड मिला है भारत में बुद्ध चरितम का आधा, तो उस आधा में उसने कितना ब्राह्मणीकरण कर दिया, क्योंकि ब्राह्मण तो बुद्धिस्ट से बहुत जलता है। रामायण जब लिख रहा है तो बुद्ध को गाली दे रहा है, इसी तरह से पुराणों में जहां देखो वहां गाली दे रहा है। इनके तमाम लोग इतनी इतनी गालियां दे रहे हैं, शंकर भी गाली दे रहा है, कुमारिल भट्ट भी गाली दे रहा है। सब कह रहे हैं कि कुत्ते की खाल में लिखा हुआ ये सब वो है, कुत्ते के थैली में रखा हुआ दूध है कि क्या है, सब गाली दे रहे हैं। और वही बंदे जब संस्कृत में लिख के उसको बचा के हजार साल तक रखेंगे, आपको क्या लग रहा है एज it is परोस देंगे? जो बुद्ध को अपना नौवां अवतार बना लिया, दसवां अवतार बना लिया, तो जो अवतार बना रहा है उनको चमत्कारिक रूप दे रहा है पुराणों में, वही बंदा क्या बुद्ध चरितम लिखेगा, लिख के बचा के रखेगा तो उनका एक्चुअल रेशनैलिटी वाला पोर्शन बचा के रखेगा या उसका भी ब्राह्मणीकरण कर देगा? ये बहुत बड़ा सवाल है। ये लोग सवाल नहीं उठाते हैं। उठा के सब लोगों को क्या लगता है, ऐसा प्रचार फैलाता है ब्राह्मण मीडिया तंत्र से कि अश्वघोष जो है संस्कृत में बुद्ध चरितम लिख दिए थे भाई साहब।
अरे भैया संस-, अश्वघोष था पहली सदी का, उसको कहाँ से संस्कृत उस समय थी कि संस्कृत में लिख देगा वो? इन लोगों ने लिखा है बाद में संस्कृत में। उन्होंने जो भाषा इस्तेमाल की होगी पाली प्राकृत रही होगी, मिश्रित रही होगी, नौवीं दसवीं सदी तक तो मिश्रित आ ही गई होगी, ब्राह्मणों ने बाद में लिखा है, लिख के उसका ब्राह्मणीकरण किया है। तो ये चीजें हुई होंगी। जी हेलबॉय।
जी सर, इसका मतलब सर कि जो बुद्ध चरित्र में उसमें भी बहुत बड़ा घालमेल है सर, और हम आप उनकी इन किताबों पर बिलीव नहीं कर सकते सर, है ना?
संस्कृत की किसी भी किताब पर नहीं बिलीव कर सकते, इवन पाली की भी किताब पर अब नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ब्राह्मण जो है भारत में पाली पढ़ाने वाले सारे ब्राह्मण हैं इस समय। आप पाली की भी किताब पर नहीं भरोसा कर सकते, आपको आर्कियोलॉजिकल एविडेंस पे ही भरोसा करना होगा।
जी सर। सर अभी जो तिब्बत में चौरासी हजार किताबें मिली है शाक्य मुनि मोनेस्ट्री में, लाइब्रेरी मिली है सर बहुत बड़ी। तो सर वहाँ पे बहुत सारी बुद्धिस्ट किताबें मिली है, तो क्या हम हमारा जो इतिहास जो जला दिया गया था नालंदा यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी और बाकी यूनिवर्सिटी के माध्यम से जो जला दिया गया था, क्या हम उस लाइब्रेरी की किताबों को ट्रांसलेट करके हमारा जो खोया हुआ इतिहास है उसे पुनः प्राप्त कर सकते हैं सर?
देखें, वो जो दस हजार किताबों का जो मिला है कलेक्शन, तो वो किताबें लिखी हैं तिब्बती में, और आपको जानकर हैरानी होगी कि उसका ठेका लिया है ब्राह्मणों ने अनुवाद करने का, और उस तिब्बती भाषा से उसको लिख रहे हैं वो संस्कृत में। ध्यान दीजिएगा इस चीज को, तिब्बती से वो ट्रांसलेट करके संस्कृत में लिख रहे हैं, हिंदी इंग्लिश में नहीं लिखा, लिखा जा रहा है ताकि दुनिया को पता चले क्या है। उसको वो संस्कृत में लिखते हैं। ऐसा ये कर चुके हैं। बुद्ध चरितम को एक खंड मिला भारत में, दूसरा खंड लाए थे तिब्बत से, और तिब्बत से लाके संस्कृत में लिखे हैं उसको। अब बोल रहे हैं कि देखो अश्वघोष ने संस्कृत में लिख दिया था बुद्ध चरितम। तो उसी तरह से ये सारी किताबों को संस्कृत में लिख रहे हैं, संस्कृत से लिख कर फिर हिंदी अनुवाद करेंगे। जब एक बार चीजें संस्कृत में लिख जाएंगी तो संस्कृत में जो मतलब होता है वो पाली के ठीक उल्टा निकलता है। बहुत सारे वर्ड जो हैं उल्टा निकलते हैं। अभी एक बच्चा पूछ रहा था कि सर देवान पिय जो है वो कहाँ पे लिखा हुआ है, कौन सा डिक्शनरी में लिखा हुआ है कि उसका मतलब मूर्ख होता है। आप कोई सा भी ब्राह्मणों का डिक्शनरी उठा लीजिए, सब में देवान पिय का मतलब जो है मूर्ख लिख रखा है। तो सम्राट अशोक जो है अपने इंस्क्रिप्शन पे लिखवाए हैं खुद को देवान पिय, वो, वो भी लिखवाए हैं, क्या नाम है, गुप्त वंश के, गुप्ता वंश जो है अपने को देवान पिय। ये सब संस्कृत में अगर लिखवाते थे तो ये अपने को मूर्ख काहे लिखवाएंगे? तो वो संस्कृत में लिख रहा है ताकि उसका उल्टा अर्थ निकल सके। तो आप वहां से नहीं जान पाएंगे। बहुजन वर्ग को अभी बहुत मेहनत करने की जरूरत है। हमने अपने पाली प्राकृत को खोया है, हमने अपना आत्मसम्मान इसलिए खो दिया क्योंकि हमने अपनी भाषा खोई है।
और भाषा जब नहीं रहती है ना, तो उसी चीज़ का अलग-अलग भाषाओं में अलग-अलग मतलब निकलता है। वो संस्कृत में लिखेगा, अनुवाद वो करेगा। वो बताएगा कि देखो तुम्हारे बुद्ध ने अ, तुम्हारे बुद्ध की क्या बात है। जब वो बताएगा हमें तो हम कहाँ से जान पाएँगे अपना इतिहास? भाई भे भेड़ों का इतिहास भेड़िया बताएगा, आप जान पाएँगे? वो तो अपनी वाह-वाही करेगा ना, हर जगह वो चीज़ें वो कर देगा, गायब कर देगा। तो नहीं जान पाएँगे हम लोग, उससे भी नहीं जान पाएँगे। उसके लिए ज़रूरत है कि या तो उसको इंटरनेशनली उसको लिया जाए, इंटरनेशनली लिया जाए, विदेशी जो वो हैं स्कॉलर्स हैं, विदेशों में भी सब निष्पक्ष नहीं होते हैं। जैसे भारत में भूलर था और फुहरर था, ये सब निष्पक्ष थोड़े थे। ये सब तो ब्राह्मणों के एजेंट थे। दोनों फर्जीवाड़ा करते हुए पकड़े गए थे और दोनों गायब हो गए रातों रात। एक तो भाग गया, एक एक तो प्रायश्चित करने के लिए जाके विदेश में जाके बुद्धिस्टों से माफी मांगने लगा, एक जो है वो रातों रात पता नहीं कहाँ गया, पानी खेवने कहाँ गया, वहीं से गायब हो गया दोनों। दोनों का फर्जीवाड़ा पकड़ा के नेपाल में गए थे, नेपाल में स्थापित कर रहे थे बुद्ध को कि बुद्ध का जन्म नेपाल में हुआ था। अब पोल खुली यहाँ पे, जेम्स पेपे ने यहाँ पे इंस्क्रिप्शन ओरिजिनल निकाल दिया, तो दोनों की पोल खुली तो भाग गए। तो आप जो है जब तक कोई निष्पक्ष इस पर नहीं काम करेगा ना, हम नहीं जान सकते हैं। भारत में आज भी संस्कृत का विद्वान ब्राह्मण है, पाली का विद्वान ब्राह्मण है, वही किताबें अनुवाद कर रहा है, वही सारी चीज दे रहा है। इसीलिए इतनी सारे जो बुद्ध मार्ग के बारे में जो गलत भ्रांतियाँ हैं, ये लोग इतनी आसानी से फैला पा रहे हैं। जी हेलबॉय, ठीक है हेलबॉय।
सर शुक्रिया।
हाँ हाँ शुक्रिया। अच्छा, इसके बाद से यहाँ पे नमो नमाह आए हुए हैं। हाँ जी नमो नमाह, बताएँ क्या डिबेट करना है आपको। जरा एक मिनट रुके। यहाँ पे अमोल वानखेड़े जी ने लिखा है, sir Shiva is alien as as per Sadhguru.
Hello.
जी एक मिनट रुके। हाँ बिल्कुल सही कहा है, वो एलियन ही साबित करके मानेगा वो।
हेलो।
और अरे भाई एक मिनट रुकिए ना भाई साहब। रवि कुमार यहाँ पे, रवि कुमार जी का यहाँ सुपर स्टिकर आया हुआ है, शुक्रिया आपका रवि जी। और हर्षद जाधव जी हैं, ये लिखते हैं द्वारका मठ वाला स्वामी स्वपूर्णानंद आज चल बसा। अच्छा जी। और इसके बाद यहाँ पे सुमेंद्र दिवाकर जी का भी सुपर स्टिकर था जी, शुक्रिया आपका। फिर यहाँ पे राम भाई जी ने लिखा है जय भीम नमो बुद्धाय। जी जय भीम नमो बुद्धाय आपको। और फिर यहाँ पे तारामणि द मैस्टिक अघोरी जी ने लिखा है आपके प्रत्येक वीडियो बहुत अच्छे हैं, प्रज्वलित रखें। जी शुक्रिया आपका।
और इसके बाद यहाँ पे ऑब्जर्वेशन एंड थॉट्स क्या लिखते हैं, हॉर्नेबल, अच्छा एसजे सर जी, क्या मुगलों की हेल्प ब्राह्मणों ने की थी बुद्ध धर्म को बर्बाद करने के लिए? सर जी थोड़ा एलोबरेट करके बताइए। हाँ, ये मैंने बताया तो है ना आपको, तो हिस्ट्री में बताया है कि जब देखें वे आप देखिए इससे समझिए ना कि शंकराचार्य के बारे में आपको कुछ भी प्रमाण नहीं मिला। कहाँ से प्रमाण मिला? तो एक मध्वाचार्य है 13वीं 14वीं सदी का साउथ का, वो एक किताब लिखता है, बताता है कि शंकराचार्य ने ये ये बातें कही है। फिर एक जो है बंदा है चौ-, 15वीं सदी में सायण उवट महिधर, ये सब लिखते हैं, आइए बताते हैं कि वेद में ये ये चीजें लिखी हुई हैं। ये 15वीं सदी में, उससे पहले कोई नहीं जानता है। नॉर्थ वाले जो ब्राह्मण हैं ये तो बैठ के मुगलों के चाटुकार बने हुए थे, और साउथ में मु-, मुस्लिम बहुत बाद में गया है, साउथ में गया नहीं था तो साउथ में वो चीजें बची हुई थी। उधर का ब्राह्मण लिख रहा था और, और इधर का जो ब्राह्मण है ये मुस्लिम का पूरी चाटुकारिता में लगा था। इधर का लिख रहा था, इधर का भी, लेकिन अल्लाह उपनिषद लिख रहा था, भविष्य पुराण लिख रहा था, ब्राह्म-, अकबर को अपना ब्राह्मण भाई बता रहा था। तो इसी से आप समझ सकते हैं कि नॉर्थ इंडिया का जितने ब्राह्मण है ये पूरे के पूरे इधर मुगलिया सल्तनत को कायम रखने में पूरा मदद किए हैं, भरपूर मदद किए हैं। यही चीज है। अच्छा, इसके बाद से यहाँ पे थंडर ब्लेड 3 यहाँ पे लिख रहे हैं, जो रोगन के टॉक शो पर बहुत फेंके sadguru, वो फेंकू ही है दरअसल, वो फेंकू ही है। और एसएसजी का भी सुपर स्टिकर आया है, शुक्रिया आपका एसएसजी। तो चलें आगे बढ़ते हैं, देखें कौन आए हुए हैं। नमो नमाय से बातें करते हैं। हाँ जी, नमो नमाय, बताइए।
मैं अभी sadguru पे बात करूँगा, लेकिन जैसे अभी आपने अ, ब्राह्मण के बारे में बताया तो ब्राह्मण के बारे में एक गलतफहमी बता दूँ आपकी कि उस समय मुगल काल में ब्राह्मण जो है मंत्रिमंडल का भी देख रेख किया करते थे, अकबर में हो या और किसी के भी, और इसी उनके काम से प्रभावित और उनसे खुश होकर मुगलों ने उनका जजिया कर भी माफ किया था। तो यह सबसे बड़ा सबूत है कि उनका कंट्रीब्यूशन बहुत अच्छा था ब्राह्मणों का, इसी वजह से उनके खुश होकर उनका जजिया कर माफ किया गया ब्राह्मणों पे।
हम्म, हम्म।
जी।
हाँ बताइए, बताइए क्या कहना चाहते हैं।
जी, तो ये बात सही है ना, वो जजिया का इसीलिए माफ क्योंकि वो कार्य किया करते थे बहुत अच्छा देश के लिए, और देश ये भी देश का जीडीपी।
अरे भाई, देश दे ए, आ, आर, आराम से, थोड़ा आराम से। देश के लिए अच्छा काम नहीं कर रहे थे, मुगलों की चाटुकारिता बहुत अच्छी से कर रहे थे।
और उन्होंने जजिया कर सिर्फ इसलिए नहीं माफ कर दिया कि वो सिर्फ चाटुकारिता की हैं, बल्कि उन्होंने ये भी कहा कि हम भी तुम्हारे ही भाई हैं और अकबर महोदय आप तो हमारे ब्राह्मण भाई हैं। आप तो भविष्य पुराण में लिखा हुआ है, मैंने दिखाया है। वेद व्यास वाला आप स्ट्रीम देखो ना, वेद व्यास ने मुगलों को कब अ, क्यों ब्राह्मण कहा था, वो वाला स्ट्रीम देखो, इसमें पड़ा हुआ है, दिखाया है मैंने खोल के भविष्य पुराण। उसमें वो साफ-साफ लिखता है कि पिछले जन्म में आप जो हैं दूध पी रहे थे, तो जो गाय होती है ना उसका एक रोम, एक बाल जो है उस दूध में पड़ गया, उसको आप पी गए, इसीलिए आप मुस्लिम घर में पैदा हो गए। आप तो हमारे ब्राह्मण भाई हैं, ये भविष्य पुराण में लिखा है उसने। तो वो बहुत अच्छी तरह से चाटुकारिता कर रहा था। लोग उपनिषद लिखते थे ज्ञान के लिए, अब वो उपनिषद लिख रहा है अल्लाह उपनिषद, अकबर की चाटुकारिता में अल्लाह का उपनिषद लिख रहा है। ऐसे बहुत सी किताबें उसने लिखी है। तो इससे खुश होकर कि ये हमारे भाई भाई लोग हैं, और तब जाके उन्होंने उनकी जजिया कर माफ किया था। ये कहानी थी। वो इसलिए नहीं कि देश के लिए काम कर रहे थे, देश के लिए नहीं, वो मुगलों के लिए काम कर रहे थे। बहुत बड़ा गठजोड़ था इनका। चले बताएं आगे क्या कहना चाहते हैं। नमो नमाय। ईश्वर मानते हैं?
हम्म। अभी जो sadguru पे बात, sadguru पे डिबेट करेंगे आप या ईश्वर पे?
ईश्वर? हाँ, sadguru पे ही कर लेंगे। ईश्वर मानते हैं?
ईश्वर का आप क्या डेफिनेशन मानते हैं?
क्या मान, आप ये बताइए कि आप क्यों वो यूज क्यों कर रहे हैं, अ, जो जैमर टाइप का क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं? आपकी साउंड जो है वो क्लियर नहीं आ रही है और बहुत क्रॉस कर रही है। आपको ऐसा कोई डर है क्या कि आपकी आवाज़ कोई पहचान जाएगा और आपकी पोल खुल जाएगी कि आप एक ही व्यक्ति जो है बार-बार आते हैं अलग-अलग साउंड बना के?
हम्म।
है जी, आपकी साउंड तो वैसे पहचानी हुई लग रही है, लेकिन आप जो है ऐसे जैमर लगा के क्यों बात कर रहे हैं? पूरा क्लियर बोलिए ना आप। हाँ बताइए, ईश्वर मानते हैं? देखिए,
ईश्वर को तो मानते हैं, लेकिन इतना उस तरीके का ईश्वर नहीं मानते हैं जैसा कि आपको लगता है कि वो कोई इंसान होता है।
अच्छा, ईश्वर मानते हैं। नहीं मा, अरे भाई जब मानते ही हैं तो बात ही खत्म हो जाती है।
वो आपका बनाने वाला है, क्रिएटर, हर किसी चीज का क्रिएटर है वो।
अच्छा, कौन कौन सा वाला क्रिएटर आप मानते हैं? अल्लाह, ईश्वर, गॉड, कौन सा वाला?
सब एक ही है जी। जो सब परम शक्ति तो एक ही है जिसकी सब पूजा करता है और उसी के आधार पे धर्म बनाए गए।
क्या देखिए, ये बंदा फिर से जैमर लगा के बात कर रहे हैं कि इनकी आवाज़ कोई ना पहचान पाए। बोल रहे हैं कि सब एक ही हैं। क्या बात कर रहे हो भाई? अल्लाह, अल्लाह तो जो है वो तो बड़ा खतरनाक है, उसकी आयतें लगता है आप पढ़े नहीं हो। ईश्वर की आपने वेद उपनिषद नहीं पढ़ा है, कृष्णा का आपने गीता नहीं पढ़ा है। वो तो भाई भाई को मारने की बात कर रहा है। इसमें जो है कुरान में तो काफिरों को मारने की बात कर रहा है। खैर ये बोला है कि अपने भाई भी अगर कुफ्र करे तो उनको भी मत छोड़ना, उनसे भी, उनको भी त्याग देना, वो भी बात है।
सब अलग-अलग हैं। आप आप जो सोच रहे हो ना वैसा नहीं है। अभी जब घटना हुई थी, अभी यहाँ पे जो क्या नाम था?
अब
वो बिन लादेन ने जो वो पेंटागन में जो वो किया था अ, विस्फोट किया था, जो वहाँ पे हमला किया था एरोप्लेन से। उसमें क्या हुआ था? मुस्लिम सब 2010 में अड़ गए थे कि हम यहीं पे मस्जिद बनाएँगे। और वहीं पे जो गॉड वाले, अल्लाह वाले अड़ गए थे कि हम यहीं पे मस्जिद बनाएँगे और जो गॉड वाले हैं, वो वहीं पे पहुँच गए थे कि हम यहीं कुरान जलाएँगे, सार्वजनिक रूप से जलाएँगे। तो ईश्वर अल्लाह एक कैसे हो गया भाई? ईश्वर अल्लाह गॉड एक कैसे हो गया? इधर ब्राह्मणिज्म मूर्ति पूजा करता है, इस्लाम में जो है मूर्ति पूजा ही हराम है। एक कैसे हो गया भाई साहब? अल्लाह को बिल्कुल मूर्ति पूजा नहीं पसंद है, ईश्वर को मूर्ति से ही खुश होता है, मूर्ति पूजा से ही, तो एक कैसे हो गया? तो कहानी मत बनाइए कि तीनों एक है। तीनों बिल्कुल ही अलग-अलग है, एक दूसरे से मिलाप ही नहीं है। आप अपनी बताइए कौन सा वाला आपका जो क्रिएटर है इन तीनों में से?
जी, जैसा कि क्रिएटर ऐसा होता है जिसने कि हर चीज को बनाया है। जैसे कि आप अगर कोई भी चीज ऐसी देखें, कोई भी चीज ऐसी नहीं हो सकती।
है कौन-सा? रेफरेंस दीजिए ना, कौन-सा वाला है आपका?
रेफरेंस मतलब आप वो चाहते हैं कि किसी में बुक में से दिखाऊं?
अरे भाई तो बताना पड़ेगा ना।
आपको सामने दिखाई, आपको सामने ईश्वर की शक्ति दिखाई नहीं, ईश्वर की शक्ति नहीं दिखाई दे रही है आपको क्लियरली।
आपको बताना पड़ेगा ना। कहाँ दिखाई दे रही है? कहाँ दिखाई दे रही है?
जब अच्छा, कभी आपने डीएनए कोड देखा है वो, और कभी सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स पढ़ा है, एंट्रोपी, जो कि कॉन्ट्राडिक्शन है, जो कि कोई भी चीज इंटेलिजेंट चीज बन नहीं सकती अपने आप।
ये तो आपके ये तो आपके अरे भाई साहब, ये तो आपके जो ईश्वरवादी लोग हैं, तो नाम भी नहीं सुने थे, ये भी साइंस की देन है। थर्मोडायनेक्स थर्मोडायनेमिक्स हो या डीएनए हो, ये साइंस की देन है। ये आपके लोग तो जानते भी नहीं थे। और जो थर्मोडायनेमिक्स अरे भाई साइंस तो आप आप ही का दिमाग कम है ना, आपका दिमाग कितना कम है कि साइंस ने जिस चीज़ की खोज की उसको बता रहे हो आप, तो स- sadguru से भी बड़ा का sadguru निकल गए हैं।
बनाया साइंस ने थोड़ी है डीएनए, आपका दिमाग कितना कम है।
आप बोल रहे हो कि वो साइंस ने नहीं बनाया। भाई साइंस ने नहीं बनाया नहीं, साइंस ने खोज किया है। आपके जितने भी यहाँ पे धुरंधर लोग थे उनको आज तक पता था डीएनए क्या होता है? हैं? एक जो है कोई कोई गधे पर बैठ के आसमान में निकल जाता था, तो कोई जो है अल्लाह अ, वो क्या नाम है उसका, नारायण नारायण करते हुए दुनिया भ्रमण करने लगता था, बैठे बैठे हवा में उड़ जाता था। आप बता रहे हैं कि डीएनए कोड और ये कोड साइंस ने बनाया है। भाई किसने बनाया है?
बुद्ध भी उड़ के गए थे श्रीलंका, बुद्ध भी तो श्रीलंका लंका उड़ कर ही गए थे।
अ, त- सबूत दे दो ना, सबूत दे दो, सबूत दे दो हमें, दे दो ना हमें सबूत, कहाँ पे लिखा हुआ है?
हीनयान में पढ़ा है आपने हीनयान?
कहाँ त- न- कहाँ पढ़ा है बताओ हमें, बताओ आज पढ़ेंगे। ये क्या होता है, हीनयान क्या होता है बताओ।
सनातन पर उसका पूरा।
निकल लो फिर, चलो निकल लो। जब सबूत देने की बात आए ना तो बेटा नहीं सबूत हो तो बोल दिया करो कि सबूत नहीं है। फर्जी फर्जी दो कौड़ी के सड़क छाप जो है उनका नाम लोगे।
निकल लो फिर यहाँ से, सबूत ना हो तो मत आया करो बार बार। तो भाग भी गया ये, ये बंदा भाग ही गया ये। ये फट्टू लोग हैं, जैसे इनसे सबूत का नाम सुनेंगे ये भाग ही जाएंगे। अगर नहीं आया रिटर्न होके तो मैं भगोड़ा फिर घोषित करूंगा मैं, क्या आएगा भी नहीं ये बंदा भी। चले गुप्ता जी आए हुए हैं, इनसे बातें करते हैं। हाँ जी गुप्ता जी बताएं क्या कहना चाहते हैं।
जी नम जी नमस्कार सर। जी नमस्कार सर। हेलो।
जी गुप्ता जी, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं?
जी जी सुन पा रहे हैं।
हाँ बताइए।
जी हम हमें आपसे दो सवाल है, एक सवाल दो सवाल है, एक शंका है और एक का उत्तर मैं खुद ही दूंगा। तो थोड़ी पहले सवाल सुन लेते हैं क्या है। तो आपने एक बार हमको बताया था, एक बार हमको बताया था कि सूर्य से किसी भी प्रकार का साउंड नहीं आ सकता है, क्योंकि वहाँ पे कुछ ऐसी चीज है जिसके ऐसी चीज है जिसके कारण साउंड रिकॉर्ड हो ही नहीं सकता है किसी भी कीमत पर।
अच्छा जी। अच्छा जी।
तो हमने नासा का वेबसाइट खोला है, वेबसाइट खोला है, वहाँ पे 2018 में नासा ने सूर्य
आ, अच्छा, आपको झूठ बोलने की कब से बीमारी है आपको?
अच्छा कहाँ झूठ बोला बता दीजिए।
आपको मैंने आपसे कब कहा था कि वहां रिकॉर्ड ही नहीं हो सकता है? आप लगता है कि व्हाट्सएप और फेसबुक पे ज्यादा एक्टिव रहते हैं क्या?
इससे पिछले वाले स्ट्रीम में। जी नहीं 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 इस पिछले वाले स्ट्रीम में मैं बात किया दूं मैं, जी मैं आपको दिखा दूंगा, मैं दिखा दूंगा।
पिछले, अरे भाई आप खोल के दिखा दीजिए यहीं पे, मैं बोल रहा हूँ आप खोल के दिखा दीजिए। अरे मैं बोल रहा हूँ ना, आप खोल के यहीं यहीं पे ओपन करा के दिखा दीजिए। और ये बात, इस पर मैंने वीडियो बना रखी है।
अच्छा चलिए ठीक है। मैं
थोड़ा आरा, आराम से, थोड़ा थोड़ा आराम से, इस पे मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है।
जी नहीं मैं हमसे खुद हम।
आप लगे झूठ बोलने, देखिए नहीं पता होता है ना तो झूठ नहीं बोला जाता है। शब्दों का थोड़ा सा आप इधर उधर कीजिएगा ना तो शब्दों का सलत्कार हो जाता है, समझ रहे हैं ना? तो इसीलिए आप शब्दों का सलात्कार मत कीजिए। यहाँ पे अगर आपने कभी मुझसे पूछा भी होगा तो मैंने ये कहा होगा कि ओम साउंड का जो आपने प्रचार किया है, जैसे आपका एक आर्य समाजी विद्वान है, वो विद्वान नहीं है, खैर लोग विद्वान कहते हैं, वो बंदा इतना बड़ा गपोड़ गपोड़ा है, वो बंदा क्या बोलता है, आपके गुरुजी जो दयानंद सरस्वती है उनसे दो कदम आगे निकल गया, चार कदम आगे निकल गया, पचास कदम आगे निकल गया वो। आपके गुरुजी तो गपोड़े थे कि भाई सूर्य और जो सूर्य है उस पर इंसान रह सकता है। उस दिन खोल के सत्यार्थ प्रकाश दिखाया तो था मैंने। आपके गुरुजी क्या बोल रहे हैं दयानंद सरस्वती कि भाई वहां पे जो है सूर्य जो है उस पे इंसान रह सकता है, वहां पे जीवन हो सकता है, ये दयानंद सरस्वती का कहना था। और आपका वो जो गपोड़ी आ-, आर्य समाजी जो है उसने क्या कहा कि भाई जो ओम साउंड आता है उससे, ये नासा ने कहा है। और जब हम लोगों ने इस चीज की फैक्ट चेकिंग की, जब नासा का हमने वेबसाइट खोला तो क्या पता चलता है कि भई ये देखें, उस पे उस पे तो वही कहीं लिखा ही नहीं था कि ओम साउंड आता है। वो तो कुछ और ही बात कह रहा है, वो तो कह रहा है कि उसने रिकॉर्ड किए हैं बहुत सारे और रिकॉर्ड करके वो साउंड सुना रहा है, ओम की तो बात ही नहीं थी वहाँ पे। अब ये देखिए, ये आपके दयानंद सरस्वती ने ये सत्यार्थ प्रकाश खोल दिया मैंने अष्टम समुल्लास। इसमें प्रश्न में आपके दयानंद सरस्वती क्या लिखते हैं कि सूर्य, चंद्र और तारे क्या वस्तु हैं और उनमें मनुष्य आदि सृष्टि है या नहीं? तो उत्तर में दयानंद सरस्वती लिखते हैं ये सब भूगोल लोक और इनमें मनुष्य आदि प्रजा भी रहती है, क्योंकि अब ये अपना उदाहरण देते हैं शतपथ ब्राह्मण का। उदाहरण पर उदाहरण दिए जा रहे हैं।
इसी में सर उसका उत्तर भी है।
हाँ, तो बताइए ना ये क्यों कह रहे हैं कि भाई उस पर मनुष्य आदि प्रजा रहती है?
जी अब अब मैं बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ सर, उसको थोड़ा जूम जूम कीजिए, वो जो क्वेश्चन का आंसर लिखा हुआ है ना उसका थोड़ा जूम कीजिए।
हाँ, बताइए, बताइए। हुँ। हुँ। अच्छा जी, लीजिए ज़ूम ही ज़ूम कर देता हूँ। देखिए भाई कहाँ मनुष्य आदि जो है रहता है।
हाँ थोड़ा साइड कीजिए, थोड़ा साइड में, साइड में लाइए सर, थोड़ा साइड में लाइए,
अरे भाई साइडे में ला दिया हूँ, बताइए ना।
साइड से अक्षर कट रही है आपकी वो जो, हाँ जी आप देखिए नीचे उत- प्रश्न क्या है, सूर्य चंद्रमा और तारे क्या वस्तु है और उसमें मनुष्य मनुष्य यदि सृष्टि है व नहीं, उसका उत्तर देखिए, ये सब भूगोल लोक और इसमें मनुष्य यदि प्रजा भी रहती है, क्योंकि अब इसका विस्तार पूरा नीचे है, अब नीचे पढ़ते हैं, एक सेकेंड, एक सेकेंड सर,
हुँ, बताइए। हुँ। हाँ, अब रुकिए ना। अरे भाई, अरे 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 थोड़ा एक 1 मिनट 1 मिनट आराम से साँस लीजिए थोड़ा-सा, साँस लीजिए।
जी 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 जी।
क्वेस क्वेश्चन आपने पढ़ लिया क्वेश्चन पढ़ लिया, क्या क्वेश्चन में है? सूर्य, चंद्र और तारे क्या वस्तु हैं और उस उनमें मनुष्य आदि सृष्टि है वा नहीं? मतलब मनुष्य मनुष्य जैसे या मनुष्य आदि और सृष्टि वहाँ पे है कि नहीं? किस पे किस पे? तो सूर्य पे, चंद्र पे और तारे पे, इन तीनों पे। उत्तर क्या दिया इन्होंने? ये सब भूगोल लोक और इनमें मनुष्य आदि प्रजा भी रहती है। अब ये कह रहे हैं कि इसमें जो है मनुष्य आदि प्रजा रहती है, किसमें किसमें? तो सूर्य पे, चंद्र पे और तारे पे। अब नीचे वो एक्सप्लेनेशन देंगे, तो एक्सप्लेनेशन तो हम सुनेंगे ही सुनेंगे, लेकिन यहाँ पे उत्तर इन्होंने एक लाइन में दे भी दिया कि हाँ भाई सूर्य, चंद्र और तारे पे रहती है। अब इसका ये जस्टिफिकेशन देंगे ना नीचे, तो बताइए अब क्या आपका जस्टिफिकेशन देंगे, बताइए, आप सुनेंगे, वो भी सुनेंगे।
जी जी। अब देखिए, अब देखिए, हाँ सुनिए जी सर, पृथ्वी जल अग्नि वायु, यहाँ पर एक चीज का सूर्य की बात नहीं हो रही है, पृथ्वी जल अग्नि वायु आकाश चंद्र नक्षत्र और सूर्य, इनका नाम वसु इसलिए है कि इन्हीं से सब पदार्थ और प्रजा बसती है और यही सबको बसाते।
हुँ। हुँ। हुँ।
अब सुन लीजिए, बिना सूर्य की जिंदगी आप जी सकते हैं?
भाई साहब एक चीज़ ये बताइए, आप काहे अरे गुप्ता जी गुप्ता जी, देखिए ये दुकान थोड़े है जी भाई, कोई आपसे पूछेगा गुप्ता जी सूजी है, तो आप कहेंगे धत सूजी पूछता है।
सर मेरी बात मान लीजिए, मेरी
ये सूजी सूजी वाला खेल नहीं है गुप्ता जी। यहाँ पे आपके दयानंद सरस्वती ने साफ-साफ कह दिया है कि हाँ भाई, वहाँ पे मनुष्य बसते हैं और वो ये बता रहे हैं, उसका कारण दे रहे हैं। आप जो है एक नई कहानी गप दिए कि भाई सूर्य के बिना सूर्य के बिना की नहीं बात हो रही है, सूर्य पे, अ, तारों पे, अ, चंद्रमा पे बात हो रही है कि क्या उस पे सृष्टि या फिर अ, मनुष्य जो है वो रहते हैं कि नहीं रहते हैं? तो देखें ये कि ये क्या कहते हैं ये। ये ये दिखे ना और जैसे परमेश्वर का यह छोटा-सा लोक मनुष्यादि सृष्टि से भरा हुआ है, तो क्या ये सब लोग शून्य होंगे? ये कह रहे हैं कि तो क्या ये सब लोग शून्य होंगे? मतलब कोई भी लोक जो है वो शून्य नहीं होगा, सब पे सृष्टि होगी, वो ये कह रहे हैं। आप सुनिए इन्हीं से एक्सप्लेनेशन लेते हैं, बताइए क्या कहना चाहते हैं? बताइए गुप्ता जी। हुँ।
जी सर, तो मेरी प्रश्न अ, अ, मेरे भी उत्तर पूरा ले लीजिए, उसके बाद आप जो बोलना होगा सब बोलिएगा।
ले रहा हूँ, हाँ, मैं ले रहा हूँ, आप बोलिए, बोलिए।
ऐसे इसे बीच में रोकिएगा नहीं, बीच में रोकिएगा नहीं सर।
हुँ। नहीं रोकेंगे नहीं रोकेंगे, बोलिए।
जैसे इस पर इस पर लिखा हुआ है पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, चंद्र, नक्षत्र और सूर्य, इन सब का नाम वसु इसलिए है कि इन्हीं में सब पदार्थ और प्रजा बसती है और इही और यही सबको बसाते हैं। ये एकदम परफेक्ट सही है क्योंकि इसी में बसती है, हम सूर्य में ही बसते हैं।
आ आगे बढ़िए आगे बढ़िए ना।
बोले सॉरी पृथ्वी जी जी बढ़ रहे हैं, बढ़ रहे हैं जी, बढ़ रहे हैं सर।
आ अरे सुन लिया हम लोग। अरे हम लोग सुन लिया, आप आगे बढ़िए।
जी जी बढ़ रहे हैं, बढ़ रहे हैं सर, हम आगे ही बढ़ आगे बढ़ रहे हैं।
बढ़े ये यहाँ से बढ़िए ना जिसलिए। हाँ, हाँ, बढ़िए।
जी बढ़ रहे हैं सर, आप एक बैग एक बैग बढ़ाइएगा तो फिर बढ़ जाएंगे, हम बढ़ बढ़ रहे हैं। इसमें कहा है कि इसी में अरे सर हाँ,
अरे वो हम लोग सुन लिया, आगे बढ़िए ना। अरे भाई हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं ना, एक्सप्लेनेशन आगे है ना, आप तो पहले ही सेंटेंस में अटक गए, आप आगे पढ़िए ना इसके।
क्या बात उस हाँ, <coughs> पढ़ रहे हैं सर, बोलने दीजिएगा तब तो।
हाँ, जिसलिए वास के नहीं, आप आगे बढ़िए ना, हम लोग वो समझ गए, आप समझने की ज़रूरत नहीं है, आप आगे पढ़िए ना इसको।
आप कहाँ समझ गए, समझ जाते तो फिर यही बात बोलते आप।
अरे भाई साहब, आप आगे पढ़े क्यों नहीं रहे हैं, ये बताइए? क्या आपको कोई डर है?
हम पढ़ रहे हैं ना सर, हम नहीं डर है सर।
हाँ, पढ़िए। हाँ, तो पढ़िए।
जिस लिए जिस लिए वास के निवास करने के घर है, इसलिए इनका नाम वसु है। ये अब अब इसे इसको समझना होगा कि देख लीजिए ये सबसे जिंदगी है और इस सब में जिंदगी बसती है, ठीक है।
न आ आगे बढ़िए ना, आप अरे भाई साहब आप आगे बढ़िए ना।
जब पृथ्वी के समान, हाँ जी आगे तो बढ़ ही रहा है ना।
हुँ।
जब पृथ्वी के समान सूर्य, पृथ्वी के समान सूर्य, अ, चंद्र और नक्षत्र वसु है, पश्चात उन उनमें इसी प्रकार की प्रजा होने में क्या संदेह है।
हाँ, पढ़िए।
और सुनिए, और जैसे परमेश्वर के यह छोटा सा लोक मनुष्य सृष्टि से भरा हुआ है, तो भरा हुआ है क्या नहीं, तो क्या ये सब लोग शून्य होंगे? परमेश्वर का कोई भी काम निष्प्रयोजन नहीं है, मतलब परमेश्वर का कोई भी काम है जो वो गलत नहीं है। तो क्या इसमें अ- असंख्य लोगों में मनुष्य यदि सृष्टि न हो सकता है तो सफल कभी नहीं हो सकता है। इसलिए इसलिए सर्वत्र मनुष्य में सृष्टि है। अब देख लीजिए उसके नीचे जो प्रश्न है उसमें उसी का सटा हुआ है।
हाँ।
सुनिए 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 सर, सुनिए, अभी मेरी बात नहीं हुई है।
हाँ, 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 हाँ।
सुन लीजिए सुन लीजिए सुन लीजिए, एक सेकेंड।
अरे भाई, अरे रुकिए, रुकिए, थोड़ा आराम से आराम से रुकिए, अब थोड़ा-सा रुक जाइए, आपने पढ़ लिया ना?
तो साथियों यहाँ पे आपने देखा कि दयानंद सरस्वती ऊपर कहते हैं कि हाँ भैया चाँद तारे सूर्य पे भी सृष्टि हो सक होती है और वहां पे भी मनुष्य आदि रहते हैं। एक्सप्लेनेशन में कहते हैं कि भाई परमेश्वर ने जब इतनी सारी चीजें बनाई है तो वो उसका प्रयोजन बिल्कुल सफल हुआ होगा और हर जगह वहां पे सृष्टि मनुष्य आदि रहते होंगे और नीचे लिख भी देते हैं इसीलिए सर्वत्र मनुष्य आदि सृष्टि है। ये साफ साफ यहाँ पे लिखते हैं। अब ये बताइए आप मुझे कि दयानंद सरस्वती तो यहाँ साफ साफ लिख दिए भाई कि भाई वो हर जगह रहते हैं। अब इसमें आपको क्या दिक्कत आ रही है? बताइए भाई, यहाँ पे क्या दिक्कत आ रही है? ये देखिए, ये कहीं चले गए क्या ये?
हेलो।
हाँ हाँ बोलिए बोलिए, अब क्या दिक्कत आ रही है अब?
हेलो। जी देखिए, आप हमें बोलने दीजिए सर, बीच में मत रोक दीजिए, नहीं तो हम खुद कंफ्यूज हो जाएंगे।
नहीं नहीं, मत कंफ्यूज होइए, मत कंफ्यूज होइए, आप बोलिए ना, आप आप पढ़िए ना, ये पढ़िए जरा सा आप।
जी ठीक है। आप वही प्रश्न वही, हाँ नहीं नहीं, वो मैं नहीं पढ़ूंगा, आपने जो खोल के रखा था सोई प- निकालिए।
हाँ आप, हाँ
आपने जो खोल के रखा था ना उसी को उत्तर बताइए।
अरे भाई साहब वही मैंने मैंने नहीं तो आपने पढ़ दिया ना, वो सबने देख भी लिया, अब कुछ बचा है क्या और भी?
नहीं, उसके उसके नीचे एक और क्वेश्चन है, उसके नीचे एक और क्वेश्चन है, उसमें बताना है।
अच्छा, उसके नीचे और क्वेश्चन है, अच्छा अच्छा अच्छा, उस वो दूसरा क्वेश्चन बताइएगा।
हाँ एक क्वेश्चन है उसी के नीचे।
अच्छा जी, चलिए वो भी देख लेते हैं, वो भी देख लेते हैं, वो भी देख लेते हैं आपका दूसरा क्वेश्चन है, हाँ यही है ना?
जी जी। जी जी हाँ। जैसे ठीक है। हाँ बगल में <coughs> जी बगल में।
हाँ बोलिए। हम्म।
जैसे अ, दूसरा दूसरा प्रश्न है, जैसे इस देश में मनुष्य सृष्टि की आकृति अवयव है, वैसे ही अन्य लोगों में अ, लोगों में होंगे या विपरीत। जैसे मतलब भारत का जो उम, इंसान का बनावट इस तरीका से है, चाइना के बनावट अलग है, नेपाल की बनावट इंसानों की अलग है और विदेशों की में बनावट अलग है। तो क्या ऐसे ही होगी या सब में चे, चेंज होगी? तब उसका आंसर सुनिए। कुछ कुछ आकृतियों में भेद होने का संभव है। मतलब जैसे इंडिया का लोग थोड़ा दूसरे दिखते हैं, चाइना के लोग दूसरा देखते हैं, और ये जो यूरोपियन कंट्री उसके लोग दूसरे देखते हैं। हाँ होंगे, मतलब होंगे। जैसे इस देश में चीनी हस अ, हबसी और आर्यावर्त यूरोप में अ, अ, अवयव और रंग रूप और आकृति का भी थोड़ा थोड़ा भेद होगा, एकदम परफेक्ट है। इसी पर लोक लोकांतरों में भी भेद होते हैं। अब जैसे नासा एलियन खोज रहा है, तो कभी एलियन का मुंह इस तरीका से दिखाता है।
अरे मत कहानी बताइए, अरे भाई साहब मत कहानी सुनाइए आप।
सर आपको हकीकत बता रहे हैं, आप सुन लीजिए ना, आप सुन लीजिए मेरे उत्तर।
अरे भाई साहब नहीं, मत कहानी सुनाइए। अरे भाई आपके दयानंद सरस्वती एलियन, आपके दयानंद सरस्वती एलियन नहीं जानते थे, तो एलियन वाली कहानी मत सुनाइए।
अब कहानी नहीं सुना रहे सर। ये
आपके दयानंद सरस्वती 1875 वाले हैं, जब आर्य समाज की स्थापना किए। ये किताब 1883 में छपी है, 81 में छपी है या 82 में छपी है, तो इसीलिए आप जो है वो सब कहानी मत पढ़ाइए। ये स्यूडो साइंस आप लोग जो पढ़ाते हो ना, बात चल रही है 1875-76 की, आ सीधे आप जो है 2020-21 की एक कहानी यहाँ से उठा के वहाँ टपा दोगे, वो वो काम मत कीजिए। आप यहाँ पे बात कीजिए कि यहाँ पे ये पूछ रहा है कि भाई जो मनुष्य आदि जो हैं ये अन्य लोक में कैसे-कैसे होंगे, तो ये बोल रहे हैं कि रहेगा तो इंसान ही, थोड़ा-थोड़ा भेद होगा, और ये भेद क्या होगा, रंग रूप का भेद होगा, आकृति का थोड़ा-थोड़ा भेद होगा, थोड़ा-थोड़ा की बात कर रहे हैं। ये बोल रहे हैं कि चीन के अलग होते हैं, हबसी और आर्यावर्त वाले ये थोड़े-थोड़े अलग होते हैं, चेहरे मोहरे, इसकी बात कर रहे हैं। आप झूठ-मूठ का एलियन में पहुंच गए। ये एलियन लिखे थोड़े हैं इसमें, आपने अलग से एक कहानी जोड़ दी एलियन की। ये बस कह रहे हैं कि भाई अलग-अलग जगह पे थोड़ा-सा रूप रंग बदल जाता है, थोड़ा-थोड़ा यहाँ लिखे हैं, थोड़ा-थोड़ा भेद होता है। और किस चीज का, तो यूरोप में अवयव और रंग रूप और आकृति का थोड़ा-थोड़ा भेद होता है। ये थोड़े लिखे हैं कि सूर्य पे एलियन रहता होगा। भाई सूर्य पे 5000-7000 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर है, यहाँ 100 डिग्री टे-, डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर हो जाता है, पानी का बॉयल होने लगता है, हाथ नहीं लगा सकते हैं वहां पे। 100 डिग्री सेंटीग्रेड पानी पर हाथ लगा देंगे, हाथ जल के खाक हो जाएगा, मतलब हाथ जल जाएगा पूरा, इंसान नहीं बनिएगा। वहां 5000 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक टेम्परेचर है, वहां पे आप एलियन बैठा रहे हैं। खुद से मत कहानी जोड़िए, जो लिखा है उसी को पढ़िए और उसी के अनुरूप एक्सप्लेनेशन कीजिए। जी गुप्ता जी बताइए। हम्म, बोलिए ना भाई। देखिए अभी चले गए ये, देखिए अपने माइक अनम्यूट कर लीजिए, अभी माइक ही अनम्यूट नहीं करेंगे ये। हाँ किए, बताइए।
हाँ हेलो।
हाँ बोलिए।
जी सर, अगर मेरा मेरा उत्तर आपको नहीं सुनना है तो चलिए हम अपना क्वेश्चन अलग कर लेते हैं, लेकिन अगर सुनना है तो पूरा सुनिए, नहीं तो नहीं नहीं तो आप समझ नहीं पा रहे हैं सर।
नहीं क्वेश्चन मत अलग कीजिए भाई साहब। देखें एक चीज, देखिए मैंने, देखिए मैं समझ रहा हूँ ना, मैंने आपसे क्या कहा, आपसे मैंने यही कहा ना आपसे कि आप स्यूडो साइंस घुसेड़ देते हैं, बात करते करते रहेंगे और उसमें तुरंत ही कहीं और, कहीं की मिट्टी कहीं का रोड़ा, कहीं से उठाया कहीं पे जोड़ दिया। भाई यहाँ पे एलियन अगर ये लिखे होते हैं कि भाई एलियन होते हैं या सूर्य या तारा पर जो इंसान रहता है उसकी आकृति भिन्न होती है, तब मैं मान लेता। उसकी बात ही नहीं लिखे ना यहाँ पे। इन्होंने आर्यावर्त यूरोप का बात किया है, यहाँ पे चीन का उदाहरण दिया है। तो आप प्लीज अपने जो आपकी किताब है उसमें जबरदस्ती आप खुद से एलियन मत घुसेड़िए ना। इन्होंने क्लियर क्लियर यहाँ लिख दिया है, जैसे इस देश में चीनी, हबसी और आर्यावर्त यूरोप में अवयव और रंग रूप की आकृति का थोड़ा थोड़ा भेद होता है, यहाँ पे सूर्य चांद तारे की बात नहीं किए हैं। आगे पढ़े ना, इसमें पढ़िए, यहाँ पे
अगर सर मैं बता दूं यहाँ वो- अगर मैं बता दूं कि वो दूसरे ग्रह की बात कर रहे हैं तो आप इस पर क्या कहेंगे?
बताइए। हम्म, हम्म। भाई दूसरे ग्रह की बात की है लेकिन एलियन की बात नहीं कर रहे हैं ना। वो तो कह रहे हैं कि हर जगह मनुष्य आदि रहता होगा, सृष्टि रहती होगी, वो तो बोल ही रहे हैं।
म- म- जी जी, तो एलियन एलियन क्या है?
आप बढ़िए ना आगे।
एलियन क्या, एलियन क्या है वो?
आपके पास प्रूफ है क्या एलियन का?
हाँ है प्रूफ।
दयानंद सरस्वती इस इसमें लिखे हैं आपके सत्यार्थ प्रकाश में?
एलियन सर आप हमसे सुन लीजिए सर, मेरी बात एक मिनट सुन लीजिए, उसके बाद बोलिएगा सर।
हम लोग अभी सत्यार्थ हम लोग सत्यार्थ प्रकाश पे चर्चा कर रहे हैं। अगर इसमें एलियन की बात लिखी है तो वो हमारे टॉपिक में कवर हो जाएगा। अगर अगर हम सत्यार्थ प्रकाश की बात कर रहे हैं, अगर इसमें एलियन की बात दयानंद सरस्वती नहीं लिखे हैं तो वो हमारे टॉपिक से बाहर चला जाएगा। तो प्लीज टॉपिक से बाहर मत जाइए। पब्लिक यहाँ पे अभी बाईस सौ, साढ़े बाईस सौ, बाईस सौ अस्सी लोग देख रहे हैं अभी, तो उन लोगों को आप भ्रमित मत कीजिए। आप बताइए यहाँ पे कि भाई कैसे आपकी क्या बात है। चलिए आगे पढ़िए ना, जरा आगे पढ़िए, हम लोग देखते हैं क्या बता रहे हैं आपके दयानंद सरस्वती। पढ़िए।
देखिए सर, हम कितना कितना आगे बढ़े सर, थोड़ा अब हमको बोल लेने दीजिए, उसके बाद बोलिएगा सर।
नहीं, हम लोग देखिए, आप जो, आप जो बोल रहे हैं हम लोग समझ रहे हैं ना, आप जो बोल रहे हैं हम लोग समझते जा रहे हैं।
यहाँ पे बात
आप बोलते जाइए ना, खटाखट बोलते जाइए, हम लोग समझ रहे हैं। हाँ बोलिए।
<coughs> देखिए सर, आप यहाँ पे बात दूसरे ग्रह के लोगों कहीं हो रही है, लेकिन आप नहीं समझ रहे हैं तो हमको इसमें कोई दिक्कत, हमको कोई दिक्कत नहीं है।
नहीं, आप समझाइए ना, आप समझाइए, आप समझाइए, हम लोग जरूर समझेंगे।
वो सर वही सम, तो समझाई समझाई तो रहे हैं सर।
लेकिन जो लिखा है वही समझाइए, जो लिखा है वही समझाइए।
जी जी, अब हम देख, अब जैसे सम, जी, अब जी सुनिए, प्रश्न क्या कह रहा है, जैसे इस देश में मनुष्य मनुष्य आदि सृष्टि की आकृति अवयव है, वैसे ही अन्य लोकों में होंगे या फिर मतलब जो यहाँ पृथ्वी पर अलग अलग देश में अलग अलग शकल के लोग हैं, तो क्या वो लोक में भी अलग अलग टाइप के होंगे क्या इंसान?
हम्म।
इस पर बात हो रही है, तो इस पर बात हो रही है ना सर। तो कुछ कुछ आकृतियों में भेद होने का संभव है।
अरे भाई सूर्य पे, भाई सूर्य के 5000 7000 डिग्री टेम्परेचर पे तारे जो होते हैं उन पे इतना हाई टेम्परेचर होता है, वहां पे कौन सा आपका एलियन बैठा रहता है भाई साहब?
हाँ सर, सर सुनिए ना, यहाँ पे पर्सनल सूरज की बात नहीं हो रही है, यही तो कंफ्यूजन है।
हाँ तो बताइए ना आप मुझे। अरे भाई अ, देखिए यही यही चक्कर है ना आपका, यही आपका चक्कर है।
सूरज की तो डायरेक्ट
अभी उस समय से आप क्या रो रहे थे कि भाई अन्य ग्रहों की बात हो रही है और ऊपर सूर्य चंद्र तारे की बात आई थी कि क्या वह मनुष्य आदि रहते हैं? आपके दयानंद सरस्वती ने कहा हाँ भाई हाँ रहते हैं। फिर आप अगला क्वेश्चन खुलवा लिए कि इसमें मैं सूर्य चंद्र तारे पर अलग अलग लोगों के होने का सबूत दूंगा। अब कह रहे हैं कि भाई उसकी बात ही नहीं हो रही है। तो समय क्यों खराब कर रहे हैं आप मेरा? आप जो है सूर्य चांद तारे पर मनुष्य या सृष्टि होने की बात के लिए ये अगला प्रश्न मुझसे खुलवाए थे स्पेशली, मैं तो आपको कहीं और ले जा रहा था, आपने जबरदस्ती खुलवाया कि इसमें उत्तर देंगे, आप कह रहे हैं कि उसमें बात ही नहीं हो रही है। भाई ये कैसे काम चलेगा गुप्ता जी, ऐसे मत कीजिए। आप आर्य समाज से आए हुए हैं, आर्य समाज को डिफेंड करने आए हैं, दयानंद सरस्वती को डिफेंड करने आए हैं, और आप जो है फिर इधर उधर कर रहे हैं, अपनी बात से यू टर्न मार दे रहे हैं तुरंत ही। चलें, माइक अपनी वो कीजिए, ऑन कीजिए और बताइए क्या कहना चाहते हैं।
बोलिए।
हाँ सर, तो चलिए इस सवाल को हम छोड़ते हैं क्या कि इस पर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो रही है। अब दूसरे पर हम आ रहे हैं। जैसे आपने बोला है कि पुनर्जन्म की, अगर मैं पुनर्जन्म पर अभी आपको कुछ प्रमाण दे दूं तो क्या बताएंगे?
पुनर्जन्म पे प्रमाण दीजिएगा, दीजिए, दीजिए पुनर्जन्म पे हम प्रमाण लेंगे।
हाँ, सब वो रेफरेंस रेफरेंस दे दूंगा तो।
हाँ, रे, रेफरेंस नहीं होता है, सबूत देना पड़ेगा ना। रेफरेंस क्या होता है? आप कहीं पे लिखा हुआ है, किसी ने गपोल गप हाँक दिया, जैसे यहाँ पे आपके दयानंद सरस्वती ने गपोल हाँक दिया।
नहीं, कहीं पे लिखा हुआ नहीं है। क- हकीकत आपको देखिए, नहीं नहीं नहीं, हकी रेफरेंस वो लिखा हुआ।
अरे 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 भाई साहब, आपके दया सु- रुकिए ना। अरे भाई साहब थोड़ा रुकिए ना, रुकिए थोड़ा। आपके दयानंद सरस्वती ने अभी क्या किया यहाँ पे? उन्होंने भी एक गप हाँका कि सूर्य पे और वो चंद्र पे और तारे पे इंसान रह सकता है। आप पहले ऐसा बताने का आप सोचे कि कहीं नॉर्मल आदमी होगा, जैसे आप नॉर्मल व्यक्ति को फंसा लेते हैं, वैसा आपने यहाँ पे एलियन का बात बताना चाहा कि देखो एलियन जैसे अलग-अलग होते हैं, नासा ऐसे बताने की कोशिश करता है, तो उसी तरह से कोई सूर्य पे तारे पे होगा। मैंने जब उसको काट दिया, तब आप अब क्या कह रहे हैं कि भाई अब इसको छोड़ दे रहे हैं। मतलब कुल मिला के इस टॉपिक पे आप अच्छी तरह से बुरी तरह से फंस गए। यहाँ पे, यहाँ पे फंस गए, आपके पास अब नहीं जवाब है। दयानंद सरस्वती भी फंस गए। अब आप इस टॉपिक को उठा के ले गए हैं एक पुनर्जन्म का सबूत देने के लिए। तो पुनर्जन्म का भी सबूत देने के लिए आपको ऑथेंटिक देना पड़ेगा ना, वहां भी स्यूडो खेलिएगा तो पकड़ में आ जाइएगा। चले अब आपके पुनर्जन्म का भी हम ले लेते हैं, लेकिन उससे पहले कुछ सुपर चैट्स आए हैं, उनको मैं, अ, देखूंगा, फिर आपसे आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे, अ, वाइज ह्यूमन जो हैं वो लिख रहे हैं, S J last three line clear कर रहे हैं कि ह्यूमन की बात कर रहा है दयानंद। हाँ बिल्कुल, बिल्कुल सही, वो उसी की बात कर रहे हैं, ह्यूमन की ही बात कर रहे हैं, लेकिन ये, ये हट गए ना, अब ये हट भी गए, बोल रहे हैं कि अब मैं इस पर नहीं करूंगा, यहाँ से ये हट रहे हैं या उस टॉपिक को छोड़ दिए ये। अच्छा, इसके बाद से यहाँ पे, अ, प्रशांत बंगेरा जो हैं वो लिखते हैं, Sadhguru wife murder case should be investigated. हाँ बिल्कुल सही कहा है, वो इन्वेस्टिगेट होनी चाहिए, लेकिन ये लोग बड़ी आसानी से दबा देते हैं ना इन सारे मुद्दों को। और नेचुरल वर्ल्ड ने यहाँ पे लिखा है, सर अरहत शब्द किसके लिए किया जाता था, अब भी प्रचलित है। अरहत जो बौद्ध भिक्षु होते थे ना, विद्वान होते थे, जो जिनको कहा जाता था कि जिनको बुद्ध जितना ज्ञान है, आ, या उनकी तरफ जो अप्रोच करते थे उनको ही अरहत कहा जाता था। उन लोगों पे इतने पावर होती थी कि वो त्रिपिटक में अपनी बातों को लिख सकते थे, बुद्ध के नाम पर लिख सकते थे कि बुद्ध का ऐसा मानना था। जैसे आजकल आप देखे होंगे ना, जो आपने इस्लाम में देखा होगा मौलाना लोग फतवा गढ़ते हैं, ये ये चीज़, ये चीज़ भी इन लोगों ने यहीं से सीखी है, बौद्ध मार्ग से ही सीखी थी इन्होंने। इन लोगों ने देखा कि भाई बौद्ध भिक्षु तो अपनी बातें जो है, बुद्ध तो है नहीं, आप बुद्ध के नाम पर ये अपनी बातें को आगे प्रचार कर ले जाते हैं, चीज़ों को लिख लेते हैं। तो वो चीज़ें इन लोगों ने भी कॉपी की कि समय-समय पर हम भी नई-नई चीज़ें जो है, अ, गढ़ सकते हैं और समाज में प्रचार कर सकते हैं।
यहाँ पे वलकायरी जो हैं वो लिखते हैं, ब्राह्मण का जजिया ब्राह्मण के लिए माफ हुआ, लेकिन वह हिस्सा बाकी काफिरों से वसूला गया। औरंगजेब ने यह बंद करके ब्राह्मणों पर जजिया लगाया तो मिर्ची लग गई। हाँ, ये बिल्कुल सही कहा है आपने। औरंगजेब ने, औरंगजेब भी उससे अच्छे रिश्ते थे, लेकिन उसने पकड़ लिया था ना। एक राजा था, एक राजा गया था तो उसकी वाइफ जो है एक टेंपल में गई थी और उस टेंपल में वो मिली नहीं, शाम तक लौटी नहीं। और बाकायदे इसका ऑथेंटिक सोर्स से एक वीडियो भी बनाया है एक इतिहासकार ने, उन्होंने सबूतों के साथ दिखाया भी कि जब औरंगजेब को राजा ने, मुगल वहाँ का राजा था राजस्थान का, तो औरंगजेब से कहा कि भाई आपके इलाके में गई थी, देखिए लौटी नहीं, उसने अपने सैनिक दौड़ाए, पता चला कि मंदिर के नीचे तहखाना था, वहाँ पे उनका रेप वगैरह या ऐसा कुछ कर रहे थे उस महारानी का ये पंडे पुजारी। फिर उसने उसको धार के तोड़वाया, तोड़ा धार धार के औरंगजेब, वो अच्छी तरह से बुरी तरह से खफा था, हो गया था इन लोगों पे, सब जजिया फजिया सब बंद किया था। अच्छा, इसके बाद से यहाँ पे पंकज दोहरे जो हैं वो लिखते हैं, सर ऐसे ही डिबेट कीजिए, अच्छी डिबेट चल रही है, पिछली स्ट्रीम लाइव नहीं देख पाया था पर भगवा के साथ हुई डिबेट भी सार्थक थी, ऐसे गपड़ियों के शांति से हैंडल करें तभी मजा आता है। जी शुक्रिया आपका पंकज दोहरे जी। और इसके बाद यहाँ पे, हाँ, यहाँ पे ये सक्सिंग चेरी जी ने लिखा है, एक मिनट एक मिनट, ये कहाँ इधर चला गया। हाँ, ये यहाँ पे आरवी रॉक जो है इनका भी सुपर स्टिकर था, शुक्रिया आपका। और फिर यहाँ पे राम भाई जी का भी सुपर स्टिकर था, शुक्रिया आपका। फिर यहाँ पे सौर्या जी ने लिखा है, Sanskrit seems like a manipulate language itself. हाँ बिल्कुल सही कहा है आपने, वो मैनिपुलेटेड ही लैंग्वेज है। तो चलें, बताएं गुप्ता जी आप क्या कहना चाह रहे थे, कहाँ से क्या सबूत दिखाना चाह रहे थे, या मैं आपको एक और सबूत दिखाऊं आपके सत्यार्थ प्रकाश का?
जी नहीं, एक सेकंड, एक सेकंड सर।
आपके दयानंद, अच्छा देखिए कह रहे हैं जी नहीं, जी नहीं कह रहे हैं।
सुनिए सुनिए सर, सुनिए सुनिए सर, सुनिए सुनिए ना, आप मेरी अब मेरी बात सुन लीजिए, ए, ए, उसके बाद बताइएगा।
ए, एक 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 अरे काफी काफी लोग नहीं नहीं अरे मैं सुन आपके आपकी भी वेल- अरे सुन लेंगे सुन लेंगे। एक एक और चीज दिखा देते हैं आपका ना, आज काफी लोग भी है ना, पब्लिक भी थोड़ा सा देखेगी आपके, थोड़ा सा आप आपके देखिए आपको थोड़ा खांसी आ रही है, थोड़ा पानी पी लीजिए। आप जो है ना आपके आर्य समाज की आज थोड़ा सा मैं और दिखा देता हूँ पब्लिक को, एक और कहानी दिखा देता हूँ। साथियों आपने सुना होगा आर्य समाजियों का कि ये भले ही कितनी भी क्लास पढ़ लें, चाहे ये पांचवी पढ़ा लीजिए, दसवीं पढ़ा लीजिए, बारहवीं पढ़ा लीजिए, इंजीनियरिंग करा लीजिए, पीएचडी करा लीजिए, तो भी आके और जब पूछिएगा वेद कितना पुराना है, तो मुँह खोलेंगे, पट दे बड़ा सा शब्द गपोड़ देंगे। क्या गपोड़ेंगे? एक अरब छियानवे करोड़ साल, ऐसे गपोड़ देंगे तुरंत। ये पता है कहाँ से आया है? इन्हीं के जो सत्यार्थ प्रकाश किताब है दयानंद सरस्वती की, इसका अष्टम समुल्लास है। इस अष्टम समुल्लास में दयानंद सरस्वती प्रश्न उठाते हैं कि जगत की उत्पत्ति में कितना समय व्यतीत हुआ। और खुद उत्तर देते हैं। क्या उत्तर देते हैं? एक अरब छियानवे करोड़ कई लाख और कई सहस्त्र वर्ष जगत की उत्पत्ति और वेदों के प्रकाश होने में हुए हैं। तो सुन लीजिए आपने, ये दयानंद सरस्वती खुद लिख के गए हैं कि वेद जो है, जैसे ही सृष्टि की उत्पत्ति हुई, कितना समय पहले हुई? एक अरब छियानवे करोड़ साल, कई लाख और कई सहस्त्र वर्ष। और उसी के साथ साथ वेद भी सृष्टि के उत्पत्ति से आया। मतलब डायनासोर अभी नहीं पैदा हुआ था, उससे पहले ही वेद आ गया था। मतलब इंसान अभी नहीं पैदा हुआ था, उससे पहले ही वेद उत्पन्न हो गया था। मतलब कौन सी भाषा में लिखा, किस लिपि में लिखा, उससे कोई मतलब नहीं है। सृष्टि आई है कब में? सूर्य, मतलब सृष्टि मतलब सूर्य बना, फिर पृथ्वी बना, फिर वो तारे बने, नहीं तारे नहीं बने, चंद्रमा बने, और उसके बाद से बैलेंस बैलेंसिंग हुई पृथ्वी की, धीरे धीरे सारी चीज़ें लेयर डेवलप हुई, फिर जो है सिंगल सेल से लेकर मल्टीपल सेल में कैसे डेवलपमेंट, सब गया भाड़ में। दयानंद सरस्वती क्या कह रहे हैं कि एक अरब छियानवे करोड़ कई लाख और कई सहस्त्र वर्ष जगत की उत्पत्ति और वेदों के प्रकाश होने में हुए हैं। समझ जाइए, ये कहानी है आर्य समाज की। और ये गुप्ता जी जो है आर्य समाज से ही बिलोंग करते हैं। एक बार इनसे इस पर प्रतिक्रिया ले लेते हैं, फिर इनका पुनर्जन्म देखते हैं। हाँ जी गुप्ता जी बताएँ, ये ये क्या है? वेद जो है कैसे इतना पुराना हो गया है, बताइए जरा।
एक सेकंड, माइक माइक हाँ हाँ सर देखिए, हम अभी जो कुछ बोलना चाह रहे हैं तो बोलने दीजिए।
हाँ बोलिए बोलिए।
देखिए, हमने जो पिछला क्वेश्चन से हट इसलिए इसलिए नहीं हटे कि हमको उसका जानकारी नहीं है।
हाँ बोलिए बोलिए। हम्म।
हम आप बार बार म्यूट कर दे रहे हैं ना, इसलिए हम कह रहे हैं कि जब बार बार म्यूट करेंगे तो उस सवाल का जवाब देना उचित नहीं है।
हाँ हाँ। अरे देखिए सा, साथियों सा, साथियों साथियों देखा आप लोगों ने कि ऐसे झूठ बोल रहे हैं। मैंने इनको पूरा मौका दिया गुप्ता जी को कि आप अपनी पूरी बात रखिए, कहीं पे आप लोगों ने देखा इनको म्यूट का खेल मैंने खेला हो। ये आर्य समाजी जो है आजकल जो है साइंस जर्नी के खिलाफ झूठा एक प्रचार फैलाना शुरू कर दिया है कि ये म्यूट कर देते हैं। होता क्या है दरअसल कि मुझे कई बार इनको बोलना पड़ रहा था कि गुप्ता जी अपना माइक जो है अनम्यूट कीजिए, आप बोलिए। मुझे बोलना पड़ रहा था क्योंकि ये म्यूट करके खुद बैठ जा रहे थे, बोल ही नहीं रहे थे। शायद हो सकता है कि खांसी वगैरह आ रहा हो तो इसलिए म्यूट करके बैठ जा रहे हो। अब ये क्या किए हैं कि जब इनको ये ऐसा लग गया कि यार पिछला पे तो हम हार गए, पिछला का तो जवाब नहीं दे पाए, तो अभी इन्होंने एक नया झूठ बोल दिया यहाँ पे कि हम इसीलिए उससे हट गए क्योंकि आप म्यूट कर रहे थे। सुना आपने? और फिर इन्होंने जब वहाँ से हट गए थे तब ये बात नहीं कही थी, अब कह रहे हैं क्योंकि कुछ समय मिल गया, सुपर चैट में पढ़ रहा था। तो आर्य समाजी लोग जो हैं अपने दयानंद सरस्वती की ही तरह झूठ भी बोलते हैं।
जैसे वो झूठ बोले उसमें, आप फँस गए। अभी देखिए ये मैंने सवाल पूछ दिया कि वेद जो है 1 अरब 96 करोड़ साल पुराना कैसे हो सकता है? इसका जवाब इनके पास नहीं है। तो इन्होंने सोचा कि एक दूसरा मैं गेम खेल दूँ। अब बताइए गुप्ता जी, इसका बताइए आप कि ये 1 अरब 96 करोड़ साल पुराना क्या है? या फिर कहिए तो उसी क्वेश्चन पर ले चले फिर से आपको। बताइए। अब म्यूट मत कीजिए अपने को। देखिए गुप्ता जी ये गलत बात है, आप खुद को म्यूट कर लेते हैं, कहते हैं कि मैंने म्यूट कर दिया है। बताइए।
आ, मैंने नहीं किया, आपने अभी तो अभी तो म्यूट कर दिया सर आपने।
हाँ देखिए, सुना आप लोगों ने साथियों, मैं इनसे बोल रहा हूँ आप बोलिए, ये म्यूट करके बैठ गए, आप कह रहे हैं कि आपने म्यूट कर दिया।
तो फिर म्यूट म्यूट कैसे हो रहा है सर? हम टच तो नहीं कर रहे हैं, अपने आप म्यूट हो जा रहा है।
न-, नहीं कर रहे। अच्छा ये बताइए, जब मैं आपसे बोल रहा हूँ कि आप बोलिए तब आप अपने को म्यूट करके काहे बैठ जा रहे हैं? जब मैं कह रहा हूँ कि अब बोलिए, अच्छा छोड़िए, आप बोलिए, आप बोलिए, खुद नहीं होता है, खुद नहीं होता है, चलिए बोलिए आप, ये कैसे वेद आपका एक अरब छियानवे करोड़ साल पुराना हो गया?
नहीं नहीं, खुद हो जा रहा है ना सर। देखिए अब हम देखिए, हम इस सवाल पर अभी नहीं थे, अब इस सवाल पर कर, इस सवाल के लिए थोड़ा हमको उसको पूरा किताब प-, उसका पूरा पढ़ना होगा, उसके बाद हम बताएंगे। अब अ, हम जिस पर थे उस सम, उस पर अगर आप बात करना चाहते हैं तो कर सकते हैं।
अच्छा, अच्छा, तो साथियों, साथियों जरा सुनेगा, सा, साथियों जरा सुने आप लोग इस बात को कि ये आर्य समाज से गुप्ता जी हैं और ये बोल रहे हैं कि इस सवाल का आज तक ये जवाब नहीं खोज पाए हैं कि वेद जो है एक अरब छियानवे करोड़ साल पुराना कैसे हो सकता है। मतलब आर्य समाजी जो लोग होते हैं वो गलत को गलत भी नहीं बोलना चाहते। मतलब एक होता है ना कि हाँ चलो भाई अब अस-, यहाँ पे भी देख के एक बच्चा भी समझ जाएगा कि भाई देखो वेद जो है एक अरब छियानवे करोड़ साल कैसे पुराना हो सकता है। कोई भी बंदा थोड़ा सा भी पढ़ा लिखा होगा वो भी कह देगा भाई इतना साल आप, इतना साल तो पुराना हो ही नहीं सकता। वो कह देगा कि हाँ यार ये नहीं हो सकता। ये भी यहाँ पे कह सकते हैं, लेकिन नहीं कहेंगे, कह रहे हैं अब हम इसको पूरा पढ़ेंगे। पढ़ लीजिए ना, नीचे लिखा तो हुआ है, पढ़िए ना एक बार, पढ़िए, पढ़िए गुप्ता जी, पढ़िए इसको, पढ़िए, पढ़िए। आज ये भी हम लोग समझ ही जाएंगे भाई कैसे एक अरब छियानवे करोड़ साल पुराना होता है वेद।
सर सर पहले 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 पूर्ण प- पहले पिछला सवाल प- प- पिछला सवाल का तो उत्तर ले लीजिए, उसके बाद आगे सवाल पर जाइएगा।
पढ़िए। अब आप तो छोड़ दिए थे उसको, उसी पर चलें फिर से।
नहीं नहीं, आप बार बार म्यूट कर दे रहे हैं ना।
दे-, देखिए फिर ये झूठ बोल रहे हैं भाई। आपको ये देखें, मैंने कहीं नहीं रोका, मैंने अपनी बात रखी, फिर आपसे कहा कि देखिए सुनिए, देखिए गुप्ता जी अब भगा दूंगा मैं, अब इतनी झूठ बोलिएगा तो मैं भगा दूंगा।
सर नहीं बोल रहे हैं।
मैं आपसे, मैं अपनी बात रख रहा हूं, कह रहा हूं गुप्ता जी आप बोलिए, और आप बोल भी रहे हैं, आप फिर कह रहे हैं मैं आपको म्यूट कर दे रहा हूं। अरे भैया ये क्यों म्यूट का रोना रोते हैं, क्यों रोते हैं आप लोग? आपको पूरा मौका दिया जा रहा है कि भैया आप बोलिए, आप, आप पता नहीं कहाँ से एक रट के आए हैं कि मैं जानबूझ के बोलूंगा म्यूट। अरे भैया आपको नहीं बोलने दिया जाता तब आप कहते हैं ना, मैं कह रहा हूं कि आप पढ़िए, आप पढ़ नहीं रहे हैं, कह रहे हैं कि म्यूट कर दीजिए। झूठ क्यों बोल रहे हैं गुप्ता जी, बताइए? इससे इज्जत बच जाएगी आपकी, आर्य समाज की इज्जत बचा लेंगे झूठ बोल के।
सर मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, छोड़िए उसके बाद को हटाइए, नहीं तो आप हटा दीजिएगा, मुझसे बात नहीं कीजिएगा।
हुँ।
हमारा जो क्वेश्चन प्रश्न है सर उसका तो जवाब ले लीजिए।
हाँ, तब हाँ, तो इसको पढ़िए ना। अच्छा वो भी ले लूँगा। इसका तल एक बार पढ़िए ना, एक एक बार इसको पढ़िए ना, एक बार एक बार इसको पढ़िए वो भी जवाब ले लूँगा मैं।
देखिए देखिए ठीक है, पर एक
इस प्रश्न का एक बार उत्तर पढ़िए। हुँ, पढ़िए।
हाँ थोड़ा थोड़ा जूम कर दीजिए सर।
अच्छा मैं कर देता हूँ। ये ये रहा, ये मैंने कर दिया ज़ूम। हाँ, पढ़िए ज़रा।
एक अरब छियानवे करोड़ कई लाख और कई सशस्त्र वर्ष जगत की उत्पत्ति और वेदों की प्रकाश होने में हुई है। इसका स्पष्ट व्याख्यान मेरी बनाई भूमिका में लिखी है, देख लीजिए। इत्यादि प्रकार सृष्टि के बनाने और बनाने और बनने में है। और यह भी है कि थोड़ा आगे कीजिए सर।
हुँ। कर दिया मैंने।
अब अभिप्राय को न समझकर
अच्छा रुकिए, रुकिए, रु रुकिए, रुकिए। ज़रा रुकिए, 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 रुकिए। इसको करना पड़ेगा साइड में, यहाँ पे, हाँ। यहाँ से पढ़िए।
सबसे सूक्ष्म टुकड़ा अर्थात जो कटा नहीं जाता उसका नाम परमाणु। साठ परमाणुओं को के मिले हुए एक नाम अणु इसको
एक ए 1 मिनट रुकिए, ये कुछ ये कुछ गड़बड़ हो रहा है क्या? नहीं, सही तो है। हाँ, हाँ। इसी प्रकार सृष्टि बनाने का हुँ, ये ये तो कुछ और कहते चले जा रहे हैं। बस वहाँ इन्होंने लिख दिया ना यहाँ पे कि व्याख्यान में मेरी बनाई भूमिका में लिखा है, देख लीजिए।
जी जी हाँ तो भूमिका पढ़ना होगा।
इन्होंने हाँ, भूमिका इनका पढ़ना पड़ेगा जिसमें ये बता रहे हैं कि वेद जो है 1 अरब 96 करोड़ साल कैसे पुराना है, वो उसका उन्होंने और डिटेल्ड में भूमिका में लिखा हुआ है। ये तो बड़ा कहानी आपके दयानंद सरस्वती का है कि भई ये जो है
जी आप पढ़े हैं उस पु- पुस्तक को पढ़े हैं?
क्या ये? ये पुस्तक मैंने पढ़-पढ़ के देखिए यहाँ पे लाइन लगा के मैंने बना रखी है।
नहीं हाँ। नहीं नहीं जिसमें जिसमें बोला है पढ़ने के लिए लो वाले विस्तार।
यहाँ पे जो है अच्छा अ, अब अब ये देख दे वो भी पढ़ा हूँ वो भी पढ़ा हूँ मैं। ये ये भी ये भी पढ़ा हूँ। लीजिए ना, पढ़ लीजिए।
दिखा निकालिए सर।
लीजिए लीजिए, पढ़िए ना ये ये भी पढ़ लीजिए आप। लगे हाथ आज आपको और भी कुछ पढ़ा देता हूँ। फिर कभी डाउट नहीं रह जाएगा किसी आर्य समाजी को। आप बोल रहे थे ना? तनी पढ़िए तो ये क्वेश्चन प्रश्न ये पढ़िए तो ये जो हाइलाइट किया हूँ।
आदि सृष्टि में मनुष्य आदि के बाल्य युवा वृद्धावस्था में सृष्टि हुई थी अथवा तीनों में। अच्छा आप हमको वहां पे उठा के ले गए जहाँ पे इंसान की उत्पत्ति हुई है, यहाँ पे इसलिए ना।
हाँ।
सुने सर, आप कितना घुमाते हैं हमको पूरा पता है।
हाँ, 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 हाँ। अरे अ, नहीं, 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 रुकिए, रुकिए, गुप्ता जी रुक जाइए, थोड़ा रुक जाइए, थोड़ा आराम कीजिए थोड़ा-सा यहाँ पे। ये ये यहाँ पे प्रश्न है कि सृष्टि में मनुष्य आदि की बाल्य, युवा एवं वृद्धावस्था में सृष्टि हुई थी। दयानंद सरस्वती का निंजा तकनीक सुनिएगा दोस्तों, थोड़ा-सा गुप्ता जी म्यूट रहिएगा थोड़ा, ठीक है ना? थोड़ा-सा आप पानी पी लीजिए तब तक, ठीक है? हाँ, तो यहाँ पे दयानंद सरस्वती से सवाल खुद पूछ रहे हैं और उसका जवाब भी वो खुद देंगे। क्या कह रहे हैं कि भाई सृष्टि में जब मनुष्य आदि जो है उसका अ, मतलब अ, पहली बार जब सृष्टि हुई थी, किसी ने पूछ लिया, अच्छा ये बताओ, ये जब दुनिया बनी थी तब पहली बार इंसान कैसे आया था? तो एव-, एवोल्यूशन की थियरी की माँ बहन एक कर देते हैं यहाँ पे दयानंद सरस्वती।
पूछ रहा है कि मतलब बचपन में आया था इंसान या सीधे युवावस्था में आया था या बुढ़ापे में आया था या तीनों ही फॉर्म में एक साथ आ गया था। तो दयानंद सरस्वती क्या उत्तर देते हैं, इसका उत्तर हम लोग गुप्ता जी से ही सुनेंगे, गुप्ता जी से पढ़वाएंगे। गुप्ता जी बताइए दयानंद सरस्वती ने इसका क्या उत्तर दिया है? अपने को अनम्यूट कर लीजिए अब। हाँ बताइए इसका क्या उत्तर दिया है?
सर आप कितना पलटते हैं हमको आप अभी पता चला है।
अरे भाई साहब आप पढ़िए ना एक बार, हमने तो आपका उत्तर दिलवा रहे हैं ना।
आप बताइए ना, आप कहाँ से कहाँ लिया के पटा दी। अब अभी थोड़ी देर पहले ए,
अरे भाई साहब मैं ये अष्टम समुल्लास, अरे मैं अष्टम समुल्लास की बात कर रहा हूँ, आपके सत्यार्थ प्रकाश, कहीं दूर नहीं गया हूँ।
जी जी।
देखिए सृष्टि की बात चल रही थी, बड़ा अच्छा सा कंसेप्ट है। सृष्टि की बात चल रही थी कि भाई क्या मनुष्य जो है चांद तारे सूर्य पर रह सकता है? आपके दयानंद सरस्वती ने कहा हाँ रह सकता है। फिर हम जो है यहाँ पे चले आए कि भाई वेद और सृष्टि कब बनी है, तो उन्होंने बता दिया एक अरब छियानवे करोड़ साल पहले सृष्टि भी बनी और वेद भी बना है उसी समय। अब हम आ गए कि भाई पहली बार जो इंसान बना तो वो क्या सीधे सीधे डायनासोर बन के आ गया, जीव जंतु बन के आया, एवोल्यूशन हुआ, या फिर जो है अंडा बन के आया, या बालक बन के आया, युवा बन के आया, या बूढ़ा बन के आया, या तीनों ही तीनों बन के आया? यही तो क्वेश्चन है, तीसरा क्वेश्चन। तो उसका उत्तर दयानंद सरस्वती क्या दे रहे हैं ये भी तो जरा लोगों को जाने ना। सृष्टि की उत्पत्ति बता रहे हैं ना, आज हम लोग सृष्टि की उत्पत्ति पढ़ रहे हैं। हाँ तो उत्तर पढ़िए ना एक बार, पढ़िए जरा, पढ़िए गुप्ता जी। देखिए गुप्ता जी म्यूट मत कीजिए अपने को, अनम्यूट कीजिए जरा। गुप्ता जी अपने को अनम्यूट करें। गुप्ता जी हाँ पढ़िए, उत्तर पढ़िए।
जी जी, आप म्यूट म्यूट खुद हो जा रहा है ना तभी थोड़ा। हाँ तो हम थे सृष्टि, हम थे हम थे सृष्टि की उत्पत्ति पर, अब चला इंसान की उत्पत्ति पर।
अब मत कीजिए ना अपने को म्यूट। हाँ पढ़िए, हाँ पढ़िए। कोई कोई बात नहीं। हाँ इंसान की उत्पत्ति पे आ गया, अब पढ़िए जरा उत्तर, उत्तर।
तो इसे दोनों दोनों प्रश्न से आप संतुष्ट है, पिछले वाला दोनों दोनों प्रश्न से आप संतुष्ट है तो हम इस पर डिबेट करेंगे।
अब पब्लिक, हाँ पब्लिक संतुष्ट है ना, पब्लिक यहाँ पे मैसेज पर मैसेज कर रही है, वो कितनी देखिए संतुष्ट है, मैसेज कर रही है, कमेंट करेगी। आप पढ़िए ना, आप इसका उत्तर पढ़िए ना एक बार।
अब देखिए, हमको इसका उत्तर पूरा पता है कि ये देखिए युवा अवस्था में क्योंकि क्योंकि जो बालक उत्पन्न करता है तो उनके पालन के लिए दूसरे मनुष्य आवश्यक होते हैं।
हाँ उत्तर पढ़िए। हाँ बताइए, हाँ बताइए। हम्म। हम्म।
ठीक है, ये बात एकदम सही लिखा हुआ है कि अगर छोटा बच्चा होगा तो उसको बड़ा, बड़ा इंसान को चाहिए जरूरत।
हम्म।
जो वृद्धावस्था में बनता है उसे मैथुन सृष्टि न होती है। यह भी बात एकदम सही है कि बुढ़ा इंसान से बच्चा जन्म नहीं होता है, इसलिए इसलिए युवावस्था में सृष्टि की गई है। ये बात एकदम परफेक्ट बैठती है जनसंख्या के या सब चीज से अनुसार से लेकर। अब उसके नीचे आते हैं प्रश्न, कभी सृष्टि का प्रारंभ है ये वन।
हाँ, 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 रुकिए, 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 रुक जाइए, रुक जाइए गुप्ता जी, रुक जाइए। तो यहाँ पे साथियों सुना आपने, दयानंद सरस्वती जी का निंजा तकनीक था कि जब सृष्टि बनी है तो सीधे-सीधे इंसान जो है ना, अ, क्या युवा बन के आया था।
मतलब वो जो है न बालक बन के आया, न गर्भ की जरूरत पड़ी, सीधे युवा लौंडा बन के सीधे आ गया, युवा बन के आ गया, ताकि वो यहाँ पे आके और सीधे मैथुन कार्य करके अब प्रोडक्शन की झड़ी लगा दे और बच्चे-वच्चे पैदा करके पूरा जनसंख्या से भर दे। सीधे युवा बन के आया था, कोई उसका बच्चा बन नहीं हुआ, कोई जो है एवोल्यूशन नहीं हुआ, सीधे जो है वो अ, अ, लौंडा 25-25 साल के लौंडे बन के निकला, ताकि यहाँ पे आके सीधे-सीधे बच्चा पैदा। अच्छा, ब-, बालक के रूप में क्यों नहीं आया? इसलिए नहीं आया क्योंकि अगर वो आ जाता तो उसको फिर पालना पोसना पड़ता, फिर एक माँ की जरूरत होती, तो माँ की जरूरत होती तो दयानंद सरस्वती ने एक बीज की तकनीक निकाली कि सीधे-सीधे लौंडा ही पैदा करवा देते हैं, तो उन्होंने सीधे-सीधे लौंडा ही पैदा करवा दिया। अच्छा गुप्ता जी, आपको थोड़ा सा अंदरूनी जानकारी होगी तो थोड़ा बताइए ना, ये लौंडा कैसे पैदा हुआ था अचानक से, मतलब कैसे ये, अ, युवा, युवा अवस्था में कैसे सीधे आया था, कहाँ से आया था?
नहीं। हम सुनिए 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 सर सुनिए अब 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 मेरी प्रश्न उठती है, अब आपका प्रश्न यहाँ पर रुक जाती है, अब मेरी प्रश्न चालू हो जाती है।
हाँ। अरे भाई ये अ, अ, अच्छा गुप्ता जी, आपने, आपने ब- एक, एक और प्रश्न का उसके बाद से आपका ले लेंगे।
अब अच्छा आपने आप
बस ये बता दीजिए कि वो सीधे-सीधे जो जवान लौंडे आए थे वो कैसे आए थे, मतलब कहाँ से, कहीं ऊपर से टपके या जमीन से टपके या कहाँ किसी ने बना दिया या खनखनाती हुई मिट्टी के गारे से बना दिया, मतलब कैसे बनाया सीधे, ए, लौंडों को, जवान लौंडों को, ये जरा बता दीजिए। ये थोड़ा निंजा तकनीक आर्य समाज वाली बता दीजिए बस। जी बताएं, बताएं गुप्ता जी।
हाँ, अब हम इस पर हमने रिसर्च की है, थोड़ी थोड़ी रिसर्च खुद की है, तो मुझे पता चला है और कुछ शायद आप लोग आप लोग इस टीम से भी पता चला है कि वेद कहता है कि <coughs> वनस्पति से आया है ये।
अच्छा। वनस्पति से आया है?
तो हाँ, थोड़ी पता चला है कहीं से, लेकिन इसका मैं गारंटी नहीं लूंगा कि ये परफेक्ट सही है, इस पर मेरी उतना अभी रिसर्च नहीं है कर पाया हूँ।
नहीं, ब, आ, ब- वनस्पति से कैसे आएगा? वनस्पति से आता तो आज भी वनस्पति से सीधे 25 साल के लौंडे पैदा होते हैं।
हाँ। अब जैसे जैसे मैं बता रहा
25 साल के लौंडे जो हैं, जवान लौंडे सीधे वनस्पति से कैसे पैदा होंगे? मतलब थोड़ा सा आप रिसर्च कीजिए ना, वो वाला कंसेप्ट बताइए ना अपना, जो आपके, अ, जो आचार्य लोग, विद्वान लोग बताते हैं कि जमीन गड्ढा खोद दिए और गड्ढा खोद के उसमें से सीधे सीधे जो चुतियार्थ प्रकाश में लिखा हुआ है कि सीधे <laughs> गड्ढा खोद दिए और गड्ढा खोद के उसमें से सीधे जवान जवान लौंडे जो है गर्भ बना दिया, उसी में से निकल के आया। ये आपके, अ, कई विद्वान लोग, अ, गाथाओं में कथाकार जो है कहानियां सुनाते रहते हैं, वो वाला थोड़ा कहानी सुनाइए ना अपना पूरा, कैसे सीधे 25 साल के लौंडे आ गए।
जी एक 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 क्वेश्चन छोड़ दीजिए मेरे लिए रिसर्च करने के लिए, नहीं तो मुझे कुछ रिसर्च करने के लिए नहीं रह पाएगा एक भी।
अच्छा, अच्छा। अच्छा, तो साथियों सुना, इस क्वेश्चन पर भी अभी तक 3 प्रश्न इनसे लिया गया है सत्यार्थ प्रकाश खोल के। और ये देखिए कि आर्य समाज के जो विद्वान लोग हैं अपना आर्य समाज की किताब भी नहीं पढ़े हैं आज तक सत्यार्थ प्रकाश, और सारे नास्तिकों के चैनल पर जाकर ये लोग, अ, कॉपी पेस्ट करते हैं कि भैया एक बार सत्यार्थ प्रकाश पढ़ लो, एक बार जो है आप सत्यार्थ प्रकाश पढ़ लो, ये लोग सबको बताते रहते हैं। चलिए आप गुप्ता जी से आगे हम बढ़ते हैं, अभी इनका सवाल ले लेते हैं। बताइए क्या कहना चाह रहे थे, बोलिए।
हाँ, तो एक सवाल तो मेरा पहले ही आपने गलत कर रखा है, क्योंकि मैं वो स्ट्रीम निकालता हूँ जिस स्ट्रीम में मैंने आपसे बात की थी और आपने बोला हुआ था कि वहाँ से किसी प्रकार का साउंड नहीं आ सकता है, तो मैं स्ट्रीम निकाल रहा हूँ, खो-, खोजूंगा। दूसरी बात, ए, ए, दूसरी बात पूर्ण जन्म की बात है, तो मैं आप, आपको रियल में देता हूँ सबूत, जो घटना घटी है इंडिया के अंदर में, वो किसी किताब में लिखी हुई मैं नहीं बताऊंगा, रियल में घटना घटी है, आप जाके सर्च कर लो, कर लीजिए कि जहाँ यह घटना सच में घटी है कि नहीं घटी है।
हाँ, हाँ, निकालिए, निकालिए, निकालिए उसको।
पुनर्जन्म की लगभग दस घटनाएं हमको जानकारी में आई हुई है कि हाँ दस घटनाएं आई है जो रियल में वो अभी भी है, आप पता कर सकते हैं वहां पे जाके, जहाँ पे साइंस अभी फेल चल रहा है, मतलब साइंस बता रहा है कि हम अभी इस पर रिसर्च कर रहे हैं, मतलब कुछ नहीं बता रहा है, बोला है सिर्फ हम अभी रिसर्च कर रहे हैं, तो आप उस पर पहले जाके वहां पर देख लीजिए। और दूसरी बात, एक शक है जो हमने बोला था कि शक की बात हो रही है, वो शक है मेरी क्या है सुन लीजिए सर। ए, ए, हाँ, जो आ,
अच्छा रु-, रुकिए, रुकिए गुप्ता जी, अरे गुप्ता जी रुक जाइए, इतना सारा आपने बोल दिया है, एक एक करके बात करते हैं ना, नहीं तो सब कुछ, सब चीज खत्म हो जाएगा। अभी आपने एक पुनर्जन्म की गाथा बोली, फिर कहा आप साइंस फेल हो गया, और पता नहीं मुझे तो ये नहीं समझ में आ रहा है कि जब साइंस फेल हो गया तो पुनर्जन्म की घटना प्रमाणित किसने किया? क्योंकि जो साइंस के, अ, उस पर बुनियाद पर जो खरा नहीं उतरेगा तो उसकी तो प्रामाणिकता ही संदिग्ध हो जाएगी, वो तो प्रमाण ही नहीं माना जाएगा। जब साइंस ही फेल हो जाएगा यानी कि आपकी वो घटना ही झूठी निकल गई। जब साइंस सही होगा ना तब जाके उस घटना की असलियत पता चलेगी कि हाँ उसमें क्या सच्चाई थी, अन्यथा तो गपोड़ तो कोई भी फैला देगा। दूसरी बात आपने क्या कही कि साउंड ऑफ सन की बात कही कि वहां कोई, अ, ओम की साउंड आ ही सकती है, नहीं आ सकती है। अब मैं ना आपकी ऑफिशियल वेबसाइट ही खोल के दिखाऊंगा। अब मैं इसकी आप बार बार रोना रो रहे हैं, अब मैं ऑफिशियल वेबसाइट ही नासा की खोल देता हूँ। लीजिए भाई साहब, देखिए सभी लोग ये बोल रहे हैं बार बार, ये देखिए ये, अ, साउंड्स ऑफ the सन लिख रहा है ना। अब ये बता दीजिए कि यहाँ पे कहाँ इसने बताया है कि ओम साउंड आएगा। ये, ये देखिए, ये, ये, ये जो साउंड है।
You're actually hearing the vibration of the sun. It almost has a warmth to it. It's just enough where I can almost feel the sound on my skin or on my clothes. I imagine feeling the sun, you know, moving next to me. My name is Alex Young, and I am the Associate Director for Science in the Heliophysics Science Division here at NASA Goddard Space Flight Center. When anything material moves, waves travel through it, and the same thing happens inside the sun. And these waves are traveling, bouncing around inside the sun. And if your eyes were sensitive enough, you'd actually could see this jiggle. But what scientists have done is they've taken that jiggle and turned it into sound, into a sound that we can hear with our own ears.
The sun is vibrating at lots of different frequencies. And one of the things that's pretty cool about that is we can use those vibrations in the sun to look inside the sun. We don't have straightforward ways to look inside the sun. I mean, we don't have a microscope to zoom inside the sun. So using a star or the sun's natural vibrations allows us to see inside of it. And we can see huge rivers of solar material flowing around. We are finally starting to understand the layers of the sun and the complexity. It's really cool because all of this complex motions inside the sun are in fact what generates magnetic fields inside the sun. And those magnetic fields float up to the surface and give us sunspots. And those sunspots give us solar flares and coronal mass ejections, this whole thing we call space weather. So all of these things are connected. And that simple sound is giving us a probe inside of a star. I think that's a pretty cool thing.
The dynamic imagery and sounds of the sun are on display at the NASA Goddard Visitor Center in Greenbelt, Maryland. Solarium is an immersive art installation that transports visitors into the heart of our solar system. This story was produced right here at Goddard by Katie Atkinson and Michaela Sosby. The sounds you heard in this piece were sonified by the Stanford Experimental Physics Lab. The data comes from the Solar and Heliospheric Observatory, a collaboration between the European Space Agency and NASA.
तो साथियों आप सभी ने यहाँ पे सुन लिया जो नासा का ऑफिशियल वेबसाइट जो, अच्छा ये चले गए, भाग गई है, देखिए ये जैसे ख़त्म हुआ ना तो ये भाग गई है। ये है गुप्ता जी। अभी इन लोगों का क्या प्रचार था, ये जितने भी आर्य समाजी से लेके और ये जितने लोग भी थे, इन लोगों ने एक प्रचार फैलाया था, एक झूठा प्रचार फैलाया था। और क्या झूठा प्रचार था वो भी मैं दिखा देता हूँ। और जैसे मैंने सुना दिया कि भैया यहाँ ओम साउंड कतई नहीं आती है, ये भाग गए। ये देखिए, ये फैक्ट चेकिंग भी इसकी हुई है। The sun does not chant Om as Kiran Bedi Twitter video claim. ये देखिए किरण बेदी जो हैं, जो आईएएस ऑफिसर, महिला पहली आईएएस ऑफिसर कही गई हैं, उन्होंने भी एक ट्विटर कर दिया था कि ओम साउंड आता है। और इसी तरह से न जाने कितने जो अपने को धार्मिक विद्वान लोग कहते हैं, बड़े-बड़े विद्वान लोग होते हैं, ये सब लोगों ने इसी तरह से फेक न्यूज फैलाई थी कि ओम से, ओम साउंड आता है सन से, जबकि वहाँ पे जो साउंड रिकॉर्ड की गई है और उस साउंड को यहाँ सुनाया भी गया है और आपने देखा होगा कि कोई ओम की साउंड नहीं आती है। पूरा जो ऑफिशियल था उसी को खोल के पूरा साउंड ही मैंने सुना दिया जो उसके ऑफिशियल वेबसाइट पे था। तो इस तरह से ये लोग <laughs> ये लोग जो है फेक न्यूज़ फैलाए फैलाते आए हुए हैं कि ओम साउंड आता है, देखो वहां से भी ओम साउंड आता है। ये झूठी बातें करते हैं लोग। और बाकी आपने तो देख ही लिया सत्यार्थ प्रकाश में कि सत्यार्थ प्रकाश की जितनी ये लोग चर्चा करते हैं उसको ओपन करके दिखाया गया तो किस तरह से सारी बातें यहाँ पे झूठी निकली और ये इसीलिए यहाँ से भाग भी गए, निकल भी गए। देखिए अब आए हैं ये, इनसे अब ले लेते हैं पुनर्जन्म वाली ले लेते हैं। हाँ जी गुप्ता जी बताइए, पुनर्जन्म की क्या आप सबूत दे रहे थे, बताइए।
पुनर्जन्म की सबूत दे रहे थे कि आप लगभग रियल घटना का सबूत दे रहे हैं। मैं कोई ऐसा कहीं पे लिखा हुआ है नहीं दे रहे हैं।
हम्म।
अ, अभी लगभग एक राजा की घटना घटी है, अ, उसके बाद एक अ, अ, क्या है मिथिला, मिथिला का राजस्थान में और मिथिला में दो, एक मिथिला में है और एक रा, राजस्थान में है।
हम्म हम्म। हम्म। कहाँ घटी है? कहाँ घटी है? हम्म हम्म। क्या घटा है?
आप जैसे एक बच्चा जन्म लिया हुआ है और वो बता रहा है कि हमारे पूर्व जन्म में ये चीज था, ये मेरे पिता थे, ये मेरे लड़का थे, मेरा पत्नी था, ये मेरा
हम्म। अच्छा, बच्चा बच्चा जन्म लेते ही जन्म लेते ही बता दिया?
नहीं, चार, चार साल के बाद, पांच साल के बाद।
अच्छा, 4 से 5 साल बाद जो है वो कुछ बताने लगा और सबने बिलीव कर लिया कि वो जो बता रहा है वो सही होगा, यही ना?
हाँ।
और फिर वहां पे गए होंगे तो वहां जांच किए होंगे तो वहां भी ऐसी ही घटना पाई गई होगी, यही ना?
हाँ हाँ। हाँ पाए, हाँ यही यही।
हाँ बस, तो ये पुनर्जन्म यहाँ की कहाँ साबित हुआ? ऐसे तो बहुत सी घटनाएं आते रहती हैं जिसमें कोई बच्चा है।
तो पिछले जन्म का बात किसको याद रहता है सर?
हाँ तो यही तो मैं बोल रहा हूँ ना आपको, ये पिछले जन्म की बात थोड़े है।
तो फिर उस बच्चे को याद,
वो बच्चा 4 से, अरे देखिए एक ये क्या हो रहा है, ये जो बच्चा जो है ना वो 4 से 5 साल का है ना बच्चा। ये जो घटनाएं होती हैं वो 4 से 5 साल के बच्चे को थोड़े याद रहती हैं। जब कोई बच्चा जन्म लेगा तो आपका जो धार्मिक ग्रंथ, या तो आप गीता जो है उसका सार्वजनिक दहन कर दीजिए, जो कहता है कि भैया आत्मा जो है उसको, उसकी तो कोई मेमोरी ही नहीं होती है, उसका दहन कर दीजिए, सार्वजनिक दहन, जो कहता है ना इसको भिगोया जाता है, ना डुबाया जा सकता है, ना काटा जा सकता है। वो तो आत्मा बोल रहा है कि आत्मा में कुछ होता ही नहीं है, उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता, किसी चीज का फर्क नहीं पड़ता है उस पर। आप उसको ना डुबा सकते हो, काटो तो उस पर मेमोरी का क्या फर्क पड़ेगा? जब फर्क ही नहीं पड़ता, एक नया बच्चा जन्म ले लिया और उसके भीतर आप लोगों का जो फिलॉसफी है जिसमें आप एक आत्मा घुसेड़ दिए हो, तो आत्मा को कुछ नहीं याद रहा। तो 4-5 साल के बच्चा की आत्मा में अचानक से इतनी मैच्योरिटी कहाँ से आ जाएगी? भाई 4-5 साल का बच्चा है, आता हाँ, तो इसका बहुत आसान सॉल्यूशन है ना, बहुत आसान सॉल्यूशन है गुप्ता जी।
यही तो मैं पूछना चाहता हूँ कि उसके पास कहाँ से आ गया।
आपने लगता है आप जो है मदारी कम देखे हैं बचपन में। बचपन में मदारी देखे होते ना, हाथ की सफाई और चमक देखे होते ना, तो आपको सब पता चल जाता। छोटे छोटे बच्चे जब करतब दिखाते हैं ना तो लोग आ, आ, बोलते हैं ना, उंगली तले दबा लेना, दांतों तले उंगली दबा लेना, ऐसे जो चीजें कही जाती हैं कथा कहानी, वो हो जाती है। 4-5 साल का जो बच्चा है थोड़ा आप शांत रहिए, अब मुझे बोलने दीजिए। 4-5 साल का जो बच्चा है, बहुत आसान है, किसी बच्चे को आप कहानी सुनाइए। आजकल के तो 2-2 3-3 साल के बच्चे जो है पता नहीं क्या-क्या कर रहे हैं, नाच गाना डांस इतना बढ़िया-बढ़िया बता रहे हैं, स्टोरी बताना शुरू कर दिए हैं, 3-3 साल के बच्चे बता रहे हैं, आप 4-5 साल के बच्चे की बता रहे हैं। आप किसी बच्चे को जब स्पाइडरमैन, बैटमैन इनकी तरह-तरह कहानियाँ सुनाएँगे ना, एक बार सुना दीजिए, दो बार सुना दीजिए, तो वो उसको याद हो जाएगा। उसको आप कहना है कि बेटा तू ये क्लेम कर कि ऐसा हुआ था, वो कर देगा क्लेम। आप एक बच्चे को ले लीजिए, 4-5 साल बच्चे को, उसको रोज एक कहानी सुनाइए कि तुम बेटा ना पिछले जन्म में वहाँ पे राजा थे और वहाँ पे ये थे। अब वो घटना उस अभी 4-5 साल पहले की घटी हो या कोई घटना घटी हो, उसी से जुड़ी हुई कोई कहानी आपको कोई सुना दे। अब वो बच्चा जो है उसको रटेगा, फिर किसी कोई बंदा आएगा उसको वो कहानी सुनाएगा। 3 4 5 बार जब सुना लेगा ना, उसको ऐसा उस किरदार में ही फिट हो जाएगा कि लगता है ये मेरी ही कहानी है, उसको अभ्यास हो जाएगा। और ये पूरा ट्रेंड देखा गया है कि हमेशा इस तरह की कहानी जो है बच्चे पर कही जाती है। अरे भाई साहब, अगर आपका जो या तो आपकी फिलॉसफी झूठी है, सारे धार्मिक ग्रंथ या तो झूठे हैं, या फिर ये पुनर्जन्म की ये जो कहानी है ना, ये झूठी, ये इनमें से पहले तय कर लीजिए। देखिए भाग गई है, ये अब भाग गई है। आपके जितने भी कहानियाँ हैं उसमें आपके जो भी आत्मा उत्मा है उसको कोई मेमोरी नहीं है कि पिछली चीज कोई जो है उठा के ले जा रहा है अगले जन्म में, नहीं ले जाता है। और यहाँ पे आप लोग क्या कहानी बता रहे हो कि 4-5 साल का, अरे क्यों 4-5 साल का बच्चा? अगर आत्मा आई है, जब कोई बंदा बुढ़ापे में मरा या जवानी में मरा, तो उसकी आत्मा तो पूरी तरह से मैच्योर होनी चाहिए। अब जब जन्म लेगा, अब पहले की मेमोरी लेकर आएगा, तो पूरा का पूरा उसको हर चीज याद होगा ना। फिर वो तो सीधे मैच्योर आत्मा आएगी ना। आत्मा तो फिर आत्मा वैसा थोड़ा है कि एक बच्चे की जो आत्मा है वो बच्चे वाली आत्मा हो जाएगी, हैं? जब वो बुढ़ापा काट के आया है तो उसकी आत्मा जो है पूरी मैच्योर आत्मा आनी चाहिए। लेकिन कब, किस एज में वो बताता है? जब बोलने लायक हो जाता है। 4-5 साल का बच्चा, जिसमें कहा जाता है कि 4-5 साल के बच्चे झूठ बोलना सीख जाते हैं, 3 साल का बच्चा भी झूठ बोलना सीख जाते हैं। तब की कहानी आप लोग उठाते हैं और गढ़ देते हैं। और ये क्या बताया आपने, 2 4 10 घटना, 2 4 10 घटना से थोड़े प्रामाणिकता होती है। सैंपल जब आप किसी चीज की करते हैं जो यूनिवर्सल ट्रूथ है, जैसे सूर्य जो है सुबह में हमें दिखाई देता हुआ है उगते हुए या शाम को डूबते हुए, हालाँकि उगता डूबता नहीं है, लेकिन हम लोगों को ऐसा आभास होता है, लेकिन वो डेली होता है। वो यूनिवर्सल ट्रूथ है ना, हर जगह लागू होता है। हर इंसान को भूख लगती है, ये यूनिवर्सल ट्रूथ है। हर इंसान जो है टट्टी करता है, ये भी यूनिवर्सल बुक है। सुसु को करता है, वो भी यूनिवर्सल ट्रूथ है। तो जब ये यूनिवर्सल ट्रूथ है तो उसी तरह से अगर किसी को पिछला जन्म अगर याद रहता है तो वो भी यूनिवर्सल ट्रूथ होनी चाहिए कि सभी लोगों को पिछला जन्म अपना याद होना चाहिए था।
किसी को नहीं याद रहता। सिर्फ आप लोग सैंपल लेके आते हो कि 2 4 5 10, ये 2 4 5 10 केस कौन से होते हैं? ये वही वाले होते हैं जो गांव में मदारी दिखाते हैं। ऐसे ऐसे करतब दिखाएंगे ना कि लोग जो है दांतों तले उंगली दबा लेंगे, तो वही करतब दिखाने वाले ही होते हैं। तो इसीलिए इस तरह की कहानियां जो हैं ये सबूत नहीं होती हैं। और आप बोल रहे हैं कि साइंस फेल हो गया। भाई साइंस फेल हो गया, क्यों फेल हो गया? साइंस क्यों फेल हो गया? क्योंकि आप लोग फेल हो गए ना, साइंस थोड़े फेल हुआ है। साइंस ने मना कर दिया, कह दिया कि ये बकवास चीज है। एक यूट्यूबर था, एक यूट्यूबर, नाम मैं भूल रहा हूं, उस लड़के ने पुनर्जन्म पे इतनी वीडियो बनाई, इतनी पोल खोली, इतनी पोल खोली, उसका चैनल इन लोगों ने डिलीट करवा दिया। उसने घूम घूम के और सारे जितने भी जिन लोगों ने दावा किया था, मैंने उस बंदे की, उस बंदे ने कहा था कि सर हमको प्रमोट कीजिए, हम लोगों ने प्रमोट भी किया था उस लड़के को। वो लड़के, वो लड़के के अच्छे से सब्सक्राइबर भी हो गए थे, उसकी चैनल इन लोगों ने डिलीट करवा दी। उसने पोल खोल दी थी घूम घूम के। लड़के से पूछा, अलग से बुला के पूछा उस लड़के से, तो लड़का बोल रहा है कि अब क्या बताएं, पापा हमको कहानी सुनाते थे, रटाते थे। अब ये जब चीज मार्केट में आई, अब पोल खुली पूरी तरह से, इतने बड़े-बड़े न्यूज चैनल वाले जो थे उनमें उन्होंने पुनर्जन्म की घटना दिखा रखी थी, अब सबकी वो हो रही थी, उसका चैनल डिलीट करवा दिया इन लोगों ने। तो आपकी फेक न्यूज इस तरह से फैलती है, झूठ पर झूठ से, सच्चाई नहीं होती इनमें। अच्छा चलें, अब देखें कौन आए हुए हैं इसके बाद से। अर्चना कुलकर्णी जी, यहाँ पे आप बहुत संयम और शांति से फैलते हो टुन्नियों को। अच्छा जी, शुक्रिया आपका। और इसके बाद से रामदास सरवडे जो हैं, इनका भी सुक, अ, अ, सुपर स्टिकर आया, शुक्रिया आपका। और फिर यहाँ पे विभास रे जो हैं, इनका भी सुपर स्टिकर आया, आपका भी शुक्रिया। और यहाँ पे एंटोन आईएएस जी का भी सुपर स्टिकर आया, आपका भी शुक्रिया। फिर यहाँ पे मैं लिंक दे दे रहा हूँ, कुछ लोग जुड़ना चाहते हैं। दय्यग नारायण जी ने लिखा है, मैंने षडगुरु, sadguru और जावेद अख्तर की डिबेट यूट्यूब देखी है, sadguru की सिट्टी पिट्टी घूमती, तभी से तो वो डिबेट नहीं करता ना वो। ये जितने भी धार्मिक जो वो हैं, ढकोसलेबाज लोग हैं, कभी किसी एथिस्ट से डिबेट नहीं करते, घर में खूब भौंकेंगे, लेकिन कभी भी किसी एथिस्ट से अपने धर्म को लेकर कभी डिबेट करने नहीं आएंगे, क्योंकि इनको पता है कि इनकी अच्छी तरह से पोल खुल जानी है। राम भाई जो हैं वो लिख रहे हैं, छोड़ दो सर, गुप्ता जी के हार्ट अटैक आ जाएगा। हाँ, मैंने छोड़ दिया उनको, उनको अब मैं छोड़ दूंगा, अब अब आराम करें वो। एन आर मे, <coughs> मेघवाल जो हैं अ, वो लिखते हैं, जय भीम सर, राजस्थान अभी भी अंधविश्वास में डूबा हुआ राज्य है, जहां पुनर्जन्म और अवतार रोज होते रहते हैं। वैसे मैं राजस्थान से ही हूँ। जी जी मेघवाल जी, शुक्रिया फीडबैक देने के लिए। और यहाँ पे संजय गौतम जो हैं वो लिखते हैं, सर जी जय भीम, जो S C S T O B C मंदिर में जाते हैं और उनके धक्के मारकर बाहर निकाला जाता है, मेरी तरफ से उन्हें चार जूते और लगाए जाएं। अच्छा, संजय गौतम जी का ऐसा कहना है। नहीं, <laughs> ऐसा अब मत कहिए। अब अब क्या किया जाए, अपने समाज के लोग जो है ना वो इतने भोले भाले हैं, सदियों से इतना पीछे रहे हैं, लेकिन अकल नहीं खुलती ना। लेकिन अब क्या किया जाए, ये अज्ञानता है ना अपने समाज की, तो ऐसा नहीं कहना चाहिए। अभी हम लोगों को इससे पता चलता है कि हम लोग को अभी बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा मेहनत करना, हम मतलब जो सोच रहे हैं ना जितना, उससे कहीं ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, क्योंकि हम लोग अपनी बात नहीं पहुंचा पा रहे हैं, तभी वो लोग उधर फंस जा रहे हैं। अच्छा, चंद्रेश बथवार जो हैं, इनका सुपर स्टिकर आया है, शुक्रिया आपका। और मंगा कलर बौद्ध जो है, इनका भी सुपर स्टिकर आया है, शुक्रिया आपका। तो चलें आगे बढ़ते हैं। ये ये कुछ कह रहे हैं। अच्छा, यहाँ पे आए हैं, एक मिनट, कोई डिबेटी हो तो पहले देख लें। ये अच्छा, सत्य के दर्शन आए हुए हैं। चले जी, इनसे थोड़ी बातें कर ले लेते हैं। हाँ जी, सत्य के दर्शन, कैसे हैं आप?
हाँ जी नमस्ते प्रणाम।
हाँ हाँ, नमस्ते, प्रणाम जी।
अ, बहुत बहुत अच्छी स्ट्रीम चल रही है और बहुत अच्छी अच्छी बात आप बता रहे हैं और देश और दुनिया की जनता को जागरूक कर रहे हैं।
जी
बहुत बहुत साधुवाद, धन्यवाद है आपको। और बहुत अच्छे लोग देख रहे हैं, पचास पचास हजार अपनी स्ट्रीम जा रही है। अ, मतलब अ, मैं देख रहा हूँ तो बहुत अच्छी सफलता, आपको बहुत बहुत बधाई हो कि आप पूरे देश और दुनिया में छाए हुए हैं और इस शोषित पीड़ित समाज की आवाज उठा रहे हैं और इतिहास को एक नए दृष्टिकोण से इतिहासकारों, समाज शास्त्रियों, दार्शनिकों को एक नई दृष्टि आपने दी है, तो इसके लिए आपको बहुत बहुत बधाई है।
जी, शुक्रिया, शुक्रिया आपका सत्य के दर्शन। बताएं अ, क्या आज क्या है आप कहने के लिए आपके पास हमारे दर्शकों के लिए?
अ, चलिए मेरे पास कहने अ, दर्शकों को मैं एक बहुत अच्छा भजन सुनाता हूँ, गीत सुनाता हूँ।
जी जी।
अ, ये जो अगला पिछला जन्म के चक्कर में जो बात हो रही थी उसी पे एकदम मुझे ख्याल आया कि मुझे जुड़ना चाहिए और इस पे एक भजन सुनाना चाहिए।
अच्छा जी। जी जी जरूर।
दो हजार अठारह में मैंने लिखा था, तो थोड़ा सा मालवी राजस्थानी का पुट रहेगा, हरियाणवी भाषा का, पंजाबी थोड़ा हल्का है ना।
हम्म। अच्छा।
तो और इससे इसमें क्या है कि पूरे पाखंडों का मैंने पर्दाफाश किया है।
हम्म हम्म।
और आज का जो आपने स्ट्रीम रखा है
हम्म हम्म।
के पीछे चलने की आदत है। इनको क्या है कि इनको कोई गुरु चाहिए, कोई नेता चाहिए, यानी इनमें अपने आप में अकल नहीं है कि भाई हम स्वयं अध्ययन चिंतन करें।
ओके।
कोई भी बाबा बाबी उठ के खड़ा हो जाएगा और उसको अन, उसके अंध फॉलोअर हो जाएंगे। और विशेषकर जो डॉक्टर, इंजीनियर, वकील, मजिस्ट्रेट, प्रोफेसर, धनवान जो लोग होते हैं वो ज्यादा उल्लू होते हैं।
हुँ, हुँ, हुँ।
भाई अनपढ़ तो रहते ही है बेचारा, वो तो क्या भोला भाला है, पर जो ये पढ़े लिखे लोग ये ज्यादा जाहिल है।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो एक भजन सुना करके मैं बात को खत्म करता हूँ, फिर आप दूसरे कॉलर को लेना।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो भजन लिखा है, ए चौरासी का चक्कर में थर बेंडो बना जो रे, बेंडा यानी मूर्ख बनाया, पागल बनाया।
हाँ।
चौरासी का चक्कर में थर बेंडो बनायो रे, अगला पिछला जन्म बतई थर लूटे खायो रे, अगला पिछला जन्म बतई थर लूटे खायो रे, चौरासी का चक्कर में थर बेंडो बनायो रे, अगला पिछला जन्म बतई थर लूटे खायो रे।
ओके।
धन धरती और राजपाट पे कब्जो कर लियो शोषक ने, धन धरती और राजपाट पे कब्जो कर लियो शोषक ने, मेहनत का सब काम बतैने, मेहनत का सब काम बतैने मौज उड़ैली शोषक ने, मेहनत का सब काम बतैने मौज उड़ैली शोषक ने, ऊंच नीच का भेद, अरे ऊंच नीच का भेद थारे भगवान बतायो रे, ऊंच नीच का भेद थारे भगवान बतायो रे, चौरासी का चक्कर में थर बेंडो बनायो रे, अगला पिछला जन्म बतई थर लूटी खायो रे। शोषक कहता है कि जो ऊंच नीच, काले गोरे, छोटे बड़े, गरीब अमीर, और ये सब कुछ भगवान का बनाया हुआ है, ईश्वर अल्लाह गॉड यहोवा का बनाया हुआ है, ना कि ये इंसान का बनाया हुआ।
हुँ, हुँ।
और, और इसीलिए संसार में जितने भी धर्मगुरु होते हैं या किसी भी धर्म के लोग हैं, वो शोषण का समर्थन करते किसी न किसी रूप में, ईश्वर अल्लाह गॉड यहोवा भाग्यवाद की आड़ में। तो अगला अंतरा है ज्योतिष पे कि साड़ा साती थारे लगायो, साड़ा साती थारे लगायो, जबरन का डर से कापे, साड़ा साती थारे लगायो, जबरन का डर से कापे, राहु केतु थारे बतायो, चार धाम के तू नापे, राहु केतु थारे बतायो, चार धाम के तू नापे, अरे मंगल को दंगल बतैने घणो नचायो रे, मंगल को दंगल बतैने घणो नचायो रे, चौरासी का चक्कर में थर बेंडो बनायो रे, अगला पिछला जन्म बतई थर लूटे खायो रे।
हुँ, हुँ।
एक साड़ा साथी लगता है, साढ़े सात साल तक उसकी ग्रह दशा ऐसी रहती जिससे उसके जीवन में दुख मुसीबत पीड़ा आती है। वो साड़ा साथी औरंगजेब को नहीं लगा, पचास साल तक उसने राज किया, अकबर को नहीं लगा, इंग्लैंड की महारानी को नहीं लगा, ये भारत के भोले वाले नंगे भूखे लाचार लोगों को साड़ा साथी लगता। ये राहु केतु कहीं भी नहीं है, लेकिन भारत के लोगों को सताते।
तो अगला अंतरा है, आखिरी अंतरा है जो ये बाबा बाबी बन के लोगों को ठगते हैं उन पे लिखा है, और जो ईश्वर अल्लाह गॉड यहोवा की को ढूंढने के चक्कर में अपनी जिंदगी बर्बाद करते हैं उसके लिए लिखा है कि बेरा छोड़ी, बेरा यानी होता है स्त्री या औरत, अरे बेरा छोड़ी घर के छोड़ियो भेष बनायो बेरागी, बेरा छोड़ी घर के छोड़ियो भेष बनायो बेरागी, ध्यान जागरण कथा करेली फिर भी गरीबी निभागी।
हम्म, हम्म।
अरे बेरा छोड़ी घर के छोड़ियो भेष बनायो बेरागी, बेरा छोड़ी घर के छोड़ियो भेष बनायो बेरागी, ध्यान जागरण कथा करेली फिर भी गरीबी निभागी, फिर भी गरीबी निभागी। सत्य कहे थारे भूत पलित से घणो डरायो रे, सत्य कहे थारे भूत पलित से घणो डरायो रे, चौरासी का चक्कर में थारे बेंडो बनायो रे, अगला पिछला जन्म बतई थारे लूटी खायो रे, अगला पिछला जन्म बतई थारे लूटी खायो रे। बहुत बहुत साधुवाद, धन्यवाद आपको। हेलो,
हाँ जी, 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 बहुत बहुत शुक्रिया आपका सत
कै, के, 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 कैसा लगा भजन, कैसा लगा?
आ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, बहुत खूबसूरत भजन।
चलिए, तो मैं जी जी धन्यवाद। मैं आपके माध्यम से कहना चाहता हूँ सभी दर्शकों से कि कल हमारे चैनल पर भूतों का शिकार नाम का एक वो प्रवचन रहेगा, उसमें सोसाइटी के मालिक है या फाउंडर है मेघराज मित्र जी भी आने वाले हैं। तो आप सभी दर्शकों का और आपका भी स्वागत है। दस मिनट के लिए आप जरूर पधारें, स्वागत है।
हाँ, ओके, ओके, अ, अ, सत्य का दर्शन देखा जाएगा, अभी समय की थोड़ी सी कमी है, पर आप जरूर करें।
ठीक ठीक, धन्यवाद। हाँ, कोई कोई ठीक, धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद।
ओके, ओके, जी, जी, ओके, शुक्रिया, शुक्रिया आपका। अच्छा, इसके बाद से ए, कौन आए हैं डिबेट के लिए, चले देखते हैं। अच्छा, कुछ यहाँ पे सुपर चैट्स आ गए हैं, उसको देख लेते हैं। यहाँ ट्रूथ हर्ट्स जी का सुपर स्टिकर था, शुक्रिया आपका ट्रूथ हर्ट्स। और फिर यहाँ पे अखिर धार जी का भी सुपर स्टिकर था, शुक्रिया आपका। अ, सुभाष राव जी का भी शुक्रिया। और यहाँ पे we the people of India ji का भी शुक्रिया। फिर यहाँ पे, अ, रविकांत खुजूर, अ, जी का भी सुपर स्टिकर आया है, शुक्रिया आपका। और इसके बाद यहाँ पे विशाल नंद गांवली जी का भी सुपर स्टिकर आया, शुक्रिया आपका। अच्छा, चलें इसके बाद से देखें, ये कोई आए हैं हिंदू की आवाज़, कोई आए हुए हैं, ये डिबेट करने आए हैं, इनको मैं ऐड करता हूँ। और हाँ जी, हिंदू की आवाज़, बताएं क्या कहना चाहते हैं।
नमस्कार सर।
हाँ जी, नमस्कार।
हाँ सर, अ, मैं आपका ये चैनल देखता रहता हूँ सर, तो इसके लिए मैंने आपसे चर्चा करना भी चाह रहा था आपसे। तो चर्चा तो मैं आपसे कर लूंगा, थोड़ा सा कुछ अपने विचार रखना चाह रहा था मैं आपके पास में।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
वो बस ये लेके, हाँ मैं ये बताना चाह रहा था सर कि जैसे अभी ज- आप लोगों की जो ये डिबेट का डिबेट को देखता हूँ तो ऐसे वैसे कभी कभी अच्छा भी लगता है कि यार चलो अच्छा है, जैसे भी ये लोग पाखंडवाद को लेके कैसे भी इसको दूर करने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये तो बहुत अच्छी बात है, होना भी चाहिए क्योंकि अ, ऐसी चीजों को अ, समाज से बिल्कुल दूर ही हो जाना चाहिए अगर कहीं पे भी कोई पाखंडवाद है, अंधविश्वास है या कुछ भी है।
हाँ बोलिए।
अब दूसरी बात आती है सर आप लोगों के बौद्ध धर्म को लेके, ए, बौद्ध के मार्ग को लेके, तो यहाँ पे मेरे दिमाग में कभी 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 कंफ्यूजन आ जाता है कि आप लोग पाखंडवाद दूर कर रहे हैं तो अच्छी बात है, पर वास्तव में अ, बौद्ध का मार्ग या तो मैं जानता नहीं हूँ कि बौद्ध का मार्ग क्या है, और वास्तव में जानता भी नहीं हूँ, मेरी इसमें नॉलेज कम है। लेकिन आप लोग वास्तव में बौद्ध के मार्ग को ही आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं या फिर केवल एक ईर्ष्यावादी जो, जैसे केवल एक ब्राह्मणवादी ईर्ष्यावादी जो चैनल चल रहा है, इसको लेके थोड़ा सा एक मन में कंफ्यूजन रहता है कि यार ये केवल और ब्राह्मणों की बुराई कर रहे हैं वहां तक तो ठीक है, लेकिन इसके बाद में भी आगे क्या, आगे अगर अ, वास्तव में आपके चैनल से केवल ईर्ष्या ही मिलती है तो कोई इसका मतलब नहीं रहेगा। अगर वास्तव में कुछ बौद्ध का मार्ग भी अगर आप लोग बताएं, क्योंकि देखो सर आज का टाइम जो है ना, कोई विशेष मूर्ख ही होगा जो बौद्ध के मार्ग को अपनाना नहीं चाहेगा, लेकिन अ, अपनाने के लिए जब वो बौद्ध पे बात हर आदमी करना चाहता है, हर आदमी बौद्ध से जुड़ना चाहता है, लेकिन वो बात करेगा कब? उसमें होता क्या है कि बौद्ध के मार्ग को या तो उनके बौद्ध के अलावा आज तक कोई समझा ही नहीं, जो जिनको आप बौद्ध कहते हैं, या तो उनके अनुयायी समझे ही नहीं, क्योंकि उनके अनुयायियों का क्या होता है, एक विशेष बस पंगा लेने वाली बात होती है कि अपन को बस पंगा लेना है मार्केट में जाके। तो यहाँ पे सिर्फ पंगा लेने वाली बात नहीं है, यहाँ पे बौद्ध के मार्गों को हमको समझाना भी तो पड़ेगा ना सर। बात केवल ये नहीं कि अंधविश्वास दूर कर रहे हो, वो तो आपकी बात ठीक है, लेकिन एक केवल पंगा लेना है तो बौद्ध के अनुयायी, बौद्ध के मतलब विचारों को हर आदमी मानता है, उनको कोई निगलेक्ट कर ही नहीं सकता। अगर वो समझदार है, पढ़ा लिखा आदमी है, वो उनको दूर नहीं कर सकता। लेकिन केवल यहाँ पे एक पंगा लेने वाली बात आ जाती है ना, तो वो पूरा सुनना भी नहीं चाहता कि बौद्ध का मार्ग क्या है, और वो केवल अपनी जो चीज है उससे सेटिस्फाई होता है। तो इस चीज को लेकर थोड़ा सा आपके विचार में सुनना चाह रहा था।
अच्छा अच्छा, हिंदू की आवाज़ एक बात बताएं मुझे कि आपने कहा कि बौद्ध के अनुयायी जो है कोई भी पढ़ा लिखा व्यक्ति समझता है उनकी बात को, लेकिन उनके अनुयायी जो है वो पंगा लेना चाहते हैं या क्या ईश्वा ईर्ष्यावश करते हैं, ऐसा क्या है?
जी सर। बिल्कुल बिल्कुल।
मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ।
और ऐसे कुछ लगता है सर। हम्म,
हाँ, आपको ऐसा प्रतीत होता है। जी, हिंदू की आवाज़ मैं ये जानना चाहूँगा आपसे कि बौद्ध मार्ग में क्या किसी ईश्वर की पूजा है?
हाँ जी। हम्म, और नहीं होगी सर, होनी भी नहीं चाहिए।
अच्छा, नहीं है। अच्छा, आप किसकी फ़ोटो लगाए हैं?
अ, गणेश जी की फोटो लगा रखी है सर।
अच्छा, आपने जो है यहाँ पे गणेश की फ़ोटो लगा रखी है। अच्छा जी, इस पर ये क्या कुछ ऊपर से लहँगा चुनरी कुछ पहना रखा है क्या आपने? क्या है इस पे?
हाँ सर, ये इन्होंने मतलब वस्त्र पहन रखे हैं, माला माला वगैरह पहन रखी है।
अच्छा। माला वगैरह, तो माला की ज़रूरत एक मूर्ति को क्यों पड़ रही है?
अ, सर अ, माला की जरूरत अ, मूर्ति को एक्चुअली में क्या सर, ये सारी चीजें ना एक बिजनेस है जो हिंदू धर्म पूरा जो बनाया हुआ है ना, जिसको ये ब्राह्मण लोग ये कहते हैं कि ये ईश्वर है और कोई चमत्कार वाली बात, ये सब कुछ केवल मेरी नज़र में केवल एक बिजनेस है। एक्चुअली में होता कि आप चाहें तो मैं पाँच मिनट में आपको ये पूरा बिजनेस समझा सकता हूँ कि अ, ये क्या बिजनेस है, पूरी आपको माला से लेके नारियल से लेके हर चीज़ समझा सकता हूँ कि क्या है, अगर आप चाहें तो।
अच्छा। हुँ, हुँ। ठीक है, ठीक है, वो समझेंगे समझेंगे हम, वो भी समझेंगे। लेकिन उससे पहले हम एक चीज़ और जानना चाहते हैं कि आपने यहाँ पे लिखा है हिंदू की आवाज़, तो क्या आप बता सकते हैं कि जो आपका बिज़नेस है, ये बिज़नेस हिंदू शब्द कब आया है या कब से बिज़नेस शुरू हुआ है?
हाँ जी हाँ जी हाँ जी। सर एक्चुअली में क्या है कि अ, अब ये कुछ चीज़ें जैसे चल रही है ना, तो अब सही गलत वाली बात है कि अब किसी को सही लगता है, किसी को गलत लगता है। तो इसके ऊपर अगर अपन फोकस ना करें कि भाई अपन को ये सोचना चाहिए कि आज के टाइम की जरूरत सबसे ज्यादा क्या है, उस जरूरत को लेके अपन को वो काम करना चाहिए, या अपने लिए आज के टाइम में सबसे ज्यादा सही क्या है उस चीज को लेके काम करना चाहिए।
अच्छा, मतलब आप आप ये कहना अच्छा, आप ये कहना चाहते हैं कि जब से लोग मूर्ति पूजा करने लगे, तब से ब्राह्मणों ने हिंदू नाम का एक बिज़नेस चला दिया कि वो मूर्तियाँ प्रोवाइड करेंगे, पूजा-पाठ करवाएँगे, आप ये कहना चाहते हैं?
पुराना क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, या मैंने क्या नाम लिख रखा है, ये कोई विशेष मान्यता नहीं रखता सर। हाँ हाँ सर, ये मेरी नज़र में भी एक बिजनेस ही है। अब इसको भले ब्राह्मण समझना चाहे ब्राह्मण समझना चाहे चाहे नहीं समझना चाहे, वो उन, उनकी उनकी वो है।
अच्छा, अच्छा बिज़नेस है। अब ठीक है। ठीक ठीक है।
लेकिन वास्तव में एक तरह का बहुत अच्छा लंबा चौड़ा बिजनेस है, इससे काफी लोगों को रोजगार मिलता है, ये एक बिल्कुल सही बात है।
ठीक है। हाँ, हाँ। अच्छा, हुँ। अब अब आते मुद्दे पर आ जाते हैं। देखें, पू- जो मूर्तियाँ बनती हैं, तो मूर्तियाँ तो पहले भी बनती थीं।
हाँ जी हाँ।
भारत की जितनी भी खुदाई हुई हैं, वहाँ से तो मूर्तियाँ ही मूर्तियाँ निकल रही हैं।
हाँ जी
लेकिन वो शिल्पकला जो है बौद्धों की है, जैनों की है।
हाँ जी हाँ जी।
ये है, ब्राह्मण धर्म का कोई भी मूर्ति नहीं मिला है।
जी।
तो मूर्तियाँ बनाने से जो मूर्तिकार हैं, उनको तो रोज़गार मिलता है, ये तो पूरी दुनिया जानती है।
ठीक है।
लेकिन आपका ब्राह्मण धर्म जो है, वो तो शिल्पकार को सबसे ज़्यादा गाली दे रखा है धर्म ग्रंथ में।
ठीक है।
ब्राह्मण धर्म जो है शिल्पकारों को गाली देता है। जितनी भी जातियाँ हैं जो जो काम करती हैं, का जो मतलब कार्य करती हैं, उन कामगारों को सबको गाली दिया है, चाहे वो डॉक्टर हो, शिल्पकार हो, नट हो या फिर अ, आप समझे ग्वाला हो, जितनी भी जातियाँ जो काम करती हैं, जो कुछ डायरेक्ट फिज़िकल वर्क करती हैं, उन सबको उसने गाली दिया है। और तारीफ़ उसकी की है जो बैठ के हरामखोरी की तरह पैसा खाता है, उसकी खूब तारीफ़ है, उसकी खूब वाह-वाही है।
ईश्वर की खूब वाहवाही है, वो कोई फिजिकल काम नहीं करता, उसकी खूब वाहवाही है। ब्राह्मण की खूब वाहवाही है, वो कोई फिजिकल काम नहीं करता, उसकी खूब वाहवाही है। तो इससे तो इस बिजनेस से तो सिर्फ और सिर्फ जो है, जो हरामखोरी को प्रोत्साहन मिल रहा है। तो ये धर्म जो है, आपका जो धर्म है, जब मूर्ति बन जाती है तो मूर्ति बनने के बाद से फायदा किसको होगा? पहले भी मूर्तियां बनती थी तो शिल्पकार को फायदा होता था, क्योंकि शिल्पकार जो है मूर्ति बनाता था। आज की डेट में जो मूर्ति बन रही है, उस मूर्ति तो बन तो गई, शिल्पकार को थोड़े बहुत पैसे भी मिल गए, लेकिन उस, उस मूर्ति से फायदा किसको हो रहा है? तो ब्राह्मण को हो रहा है। वो अब उसमें प्राण प्रतिष्ठा डाल रहा है और वो उसमें जो है पूरा का पूरा पैसे कमा रहा है। तो उसने क्या किया है कि एक ऐसा सिस्टम, धर्मांध सिस्टम बना दिया जो झूठा सिस्टम है। देखें, बिजनेस करना अच्छी बात है, लेकिन झूठ का बिजनेस वो नहीं फलता है। जैसे मान लेते हैं कोई स्मगलिंग कर रहा है, कोई जो है जो नशे का व्यापार कर रहा है, ये अच्छी चीज़ थोड़े है। कोई जो है आतंकवादी बन रहा है, वो भी बिजनेस ही कर रहा है, आतंकवादी भी बिजनेस ही कर रहे हैं सब, आतंकवाद का बिजनेस कर रहे हैं, वो अच्छी चीज़ थोड़े ही है। आप बिजनेस अगर कर रहे हैं तो किसी ऐसी चीज़ का कीजिए जिससे साइंटिफिक टेम्परामेंट को इंक्रीमेंट हो, जिससे लोगों में कुछ अच्छी चीज़ें मिले। इस बिजनेस से सिर्फ और सिर्फ ब्राह्मण धर्म को फायदा हो रहा है और बाकी दुनिया जो है फॉल्स होप में मर रही है। बहुत सारे गरीब लोग जो हैं वो जाते हैं मंदिर में, टेम्पल में, और उनसे दस हजार रुपया मांगा जाता है कि तुम दस हजार रुपया दो तब तुम्हें दर्शन कराया जाएगा अंदर बालाजी का या जो भी होंगे मूर्ति होगी उसके दर्शन कराए जाएंगे। अब एक गरीब व्यक्ति जो है, जो बिल्कुल ही गरीब है, निर्धन है, वो व्यक्ति किसी तरह मंदिर पहुंचा क्योंकि उसके पास एक फॉल्स होप दिया है उस सोसाइटी ने, जो सोसाइटी अपने को सबसे सर्वश्रेष्ठ मान रहा है। उसने एक फॉल्स होप दिया है कि यहाँ पे मन्नत मांगोगे तो तुम्हारी चीजें पूरी हो जाएंगी। तो उस फॉल्स होप के कारण वहां गया, उल्टे उसको दस हजार देने पड़ रहे हैं ताकि, और फिर वो जानता है कि उसके बाद से वो दस हजार ब्राह्मण के जेब में जाएंगे और उसको वहां से कुछ मिलना भी नहीं है, लेकिन उस फॉल्स होप पर वहां पे गया है। तो इस पूरे बिजनेस से सिर्फ और सिर्फ ब्राह्मण को फायदा हो रहा है, अब पब्लिक को हानि क्या हो रही है कि उसका फॉल्स होप हो रहा है। अब कोई बीमार व्यक्ति है, बीमार व्यक्ति है, उसको पांच लाख रुपए, वो सोचता है कि पांच लाख रुपए में मेरा ऑपरेशन होगा, हॉस्पिटल जाऊंगा, पांच लाख खर्चे होगा। गरीब है, पांच लाख रुपए उसके पास नहीं है। उसने सोचा कि चलो मैं बालाजी चला जाता हूँ, दस हजार रुपए दूंगा पुजारी को और मन्नत मांग लूंगा, क्योंकि वहां मन्नत मांगने से मन्नत पूरी हो जाती है, क्योंकि ब्राह्मणिकल सिस्टम ने झूठ फैला रखा है बहुत जगह पर, यहाँ की मन्नत पूरी होती है वहां। अब वो गया, वहां गया और वहां जाने से उसकी जान चली गई, पैसे भी दस हजार गए या जान भी चली गई, क्योंकि भगवान जो है या वो जो धंधा है उससे तो उस आदमी का भला होना नहीं था, वो भला तो हॉस्पिटल जाने से होता। तो इससे ये पता चलता है कि ये धंधा जो है ये सिर्फ धंधा नहीं है, एक षड्यंत्र है भारत के लोगों के साइंटिफिक टेम्परामेंट से पीछे ले जाने का धंधा है। अच्छा, सिर्फ इससे ये नुकसान नहीं है, दूसरा नुकसान क्या है कि जो यंग जनरेशन है, जो एक साइंटिफिक टेम्परामेंट आती है कि भाई दरवाज़ा हमने खोला, आवाज़ उससे कुछ चर्र से आवाज़ हुई। एक साइंटिफिक टेम्परामेंट ये सोचेगा कि भाई इसमें कहाँ पे गड़बड़ है, तो उसके कब्जे वगैरह पर देखेगा, तेल वेल डालेगा, उसको सही कर देगा, वहाँ पे वो दिमाग लगाएगा, साइंटिफिक टेम्परामेंट है। और वही अगर कोई डरपोक व्यक्ति है, डरा हुआ, सहमा हुआ व्यक्ति है, धार्मिक व्यक्ति है, तो वो क्या सोचेगा, ईश्वर की कृपा है, कोई चीज घटना घटी, ईश्वर की कृपा है, ईश्वर ने चाहा ऐसे हो गया, क्योंकि वही चीज सिखाई गई है। तो यहाँ पे हमें देखना होगा, ध्यान से समझना होगा कि ये जितनी भी बातें हैं, जो धर्म जिसको आप धंधा बता रहे हैं, वो हमारे न्यू जनरेशन को, नेक्स्ट जनरेशन को साइंटिफिक टेम्परामेंट से खींच के और एक गलत जगह पे व्यवसन के लिए डाल देती है। पढ़ाई कर रहा है इंजीनियरिंग की और सोच रहा है कि धर्म की, कि भाई धर्म में तो ऐसा कहा गया है तो ऐसे ही हुआ होगा, उसकी टेम्परामेंट गई भाड़ में। जबकि साइंटिफिक टेम्परामेंट कहता है कि आपको हर जगह अपना दिमाग यूज करना है, हर चीज पे आपको क्वेश्चनिंग भी खड़ा करनी है, और जहां पे जितना लॉजिकल हो सके अब वहां पे वो दिमाग ही नहीं लगा रहा धर्म पे। तो आपका जो हिंदू धर्म जिसको आप धर्म धंधा कह रहे हो, वो सिर्फ धंधा नहीं है, वो पूरे देश को मंदा कर रहा है। इसीलिए हम लोग दुनिया में सबसे ज्यादा आबादी, चीन के बराबर हम लोग की आबादी है। चीन कितना आगे निकल गया, भारत में सत्तर परसेंट मार्केट पे उसका कब्जा है और हम अपने ही देश के मार्केट पे हमारा अपना कब्जा नहीं है, हम इतना पीछे चले गए। चीन नास्तिक देश है, हम धार्मिक देश हैं, हमारे यहाँ तैंतीस करोड़ देवता हैं, फिर भी हम पीछे हैं। तो हमें लानत है ऐसे देव, देवी देवताओं पर, हमें लानत है ऐसे धर्म पे, चाहिए नहीं चाहिए हमें ऐसे धर्म। रही बात जो आप बुद्ध की बात कर रहे थे कि भाई बुद्ध की आप लोग बुद्ध मार्ग की, हम लोग हिस्ट्री की बात करते हैं। इस पूरे चैनल पे जितनी भी बातें आई हैं हिस्टोरिकल फैक्ट की आई हैं, और हिस्टोरिकल फैक्ट इसलिए आया है क्योंकि हमने ये देखा कि जिस मूर्ति की ये लोग पूजा करवा रहे हैं वो मूर्ति की कभी पूजा यहाँ होती ही नहीं थी। बुद्ध मार्ग में कोई मूर्ति पूजा नहीं थी। उनके बुद्ध के जाने के 500-600 साल बाद मूर्तियां बननी लार्ज स्केल पे शुरू हुई, लेकिन पूजा पाठ नहीं होता था। पूजा पाठ का पूरा धंधा इन्होंने नौवीं दसवीं सदी के बाद शुरू किया है, और उसमें भी आपने धंधा कहा ना, वो भी कंप्लीटली धंधा नहीं है। इन लोगों ने S C S T O B C को मंदिर में जाने से रोक लगा रखी थी, शूद्रों का प्रवेश वर्जित, पचासी परसेंट देश के शूद्र हैं, उनको मंदिर जाने से रोक लगी हुई थी। क्यों लगी थी भाई? अगर धंधा है तो इनको अलाउ होना चाहिए था, अगर यही भारत का बिजनेस है, यही इसका धर्म है, तो अलाउ होना चाहिए था, लेकिन नहीं। कॉन्स्टिट्यूशन आया, डंडे पे, डंडे की चोट पे ग्लोबलाइजेशन आया, डंडे की चोट जब पड़ी तब जाके अलाउ हुआ। अलाउ हुआ तो अब इनसे पैसा कमाना शुरू कर दिए, और भी इनसे भी पैसा कमा रहे हैं।
तो कुल मिला के हमें ऐसा कोई भी धर्म चाहिए ही नहीं भारत। हमें भारत का अपना ओरिजिनल कल्चर चाहिए, जहाँ पे कोई मूर्ति पूजा नहीं है, जहाँ पे हम अपने कल्चर से भी जुड़े रहें और हम अपने भारतीयता का जिसकी इतिहा- ऐतिहासिक बात होती है कि हम कभी विश्व गुरु थे, हमारे कभी परचम होते थे, जब पूरी दुनिया में कहीं एजुकेशन नहीं था, विदेश से लोग हमारे यहाँ पढ़ने आते थे, हमें वो ग्लोरी चाहिए। हम लोग बुद्ध के देश के हैं ना, उस ग्लोरी हमें वापस चाहिए। जिस चाइना जो आज हमारे मार्केट पे कब्जा किया है, कभी हमारे लोग जाके चाइना में कब्जा किए थे। जापान में बुद्धिस्ट लोग बैठे थे, कोरिया में बुद्धिस्ट लोग बैठे थे, आज ये दो देशों के पूरे सामान हमारे भारत के देश में बैठे हुए हैं और हमने क्या खोया? हमने बुद्ध। अब बुद्ध कहाँ गए? इन देशों में। हमने बुद्ध को उनको दिया, उन्होंने टेक्नोलॉजी हमें दे दी, हमने बुद्ध को खोया और टेक्नोलॉजी में ही सबसे हम पीछे हैं। भाई साइंस आया तो साइंस आया तो भारत में भी तो साइंस आया। चाइना भी गुलाम था, जापान कोरिया सब तो गुलाम तो थे, लेकिन सबने साइंस का बेहतरीन यूटिलाइज कर लिया, हम लोग नहीं, क्योंकि हम आपका ये जो हिंदू धर्म है ना, जो हिंदू का धर्म है, जो आप आवाज बन के आए हैं, इसी के चक्कर में फंस गए। जो बुद्धिस्ट देश थे उन्होंने इतना पूजा पाठ में नहीं, उन्होंने अपना दिमाग जो उनकी रैशनैलिटी बची थी वो साइंस में प्रयोग की। नागासाकी पे, हिरोशिमा पे little boy fat man atomic bomb गिरने के बाद भी उठ खड़ा हुआ, सिर्फ उठ नहीं खड़ा हुआ, उखाड़ के फेंक दिया, न जाने कितने लोगों को पीछे छोड़ दिया। आज हम कहाँ फंसे हैं? इतनी बड़ी जनसंख्या, इतने देवी देवताओं को, ऋषि मुनियों को लेके, हमें नहीं चाहिए ऐसा धर्म जो धर्म हमें साइंटिफिक टेम्परामेंट से ही पीछे खींच देता हो। हम लोग हिस्टोरिक बात इसलिए करते हैं कि हमें अपनी वो पुरानी ग्लोरी फिर से चाहिए। हम कल्चर को नहीं छोड़ना चाहते अपने, हम भारत के कल्चर को नहीं छोड़ना चाहते। हमें नहीं पसंद है कोई विदेश का अरबी कल्चर आ जाए यहाँ पे या किसी दूसरे देश का। भाई हमारा कल्चर ऑलरेडी अच्छा है, इतना अच्छा है कि दुनिया के अन्य देशों ने हमारे कल्चर को एक्सेप्ट किया है, लेकिन बिना किसी पाखंड के, बिना किसी अंधविश्वास के। आप जिसको बोल रहे थे ना बुद्ध धम्म की, हम लोग बुद्ध धम्म की भी यहाँ पे नहीं, हिस्टोरिक बात होती है प्रॉपर। हमारी क्या हिस्ट्री थी, कैसे इसको इन लोगों ने बिजनेस बना के हमें पीछे किया, हमारे लोगों को पीछे किया, सदियों तक हमें पढ़ने से रोका, पानी पीने तक सार्वजनिक तालाब पर रोक थी। बच्चे छह-छह साल की बच्चियों की ये शादी कर देते थे, ऐसे-ऐसे नियम बना दिए इन्होंने। महिलाओं को बिल्कुल नरक से भी बदतर स्थिति कर दी थी। नरक तो खैर शब्द ही वैसा है, धार्मिक शब्द की तरह लगता है ये कि कोई वो बात हो रही होगी, दैविक बात हो रही होगी। इतनी बुरी हालत ख- खड़ी कर दी थी। हमें नहीं चाहिए ना ऐसा धर्म, बिल्कुल कतई नहीं चाहिए, हमें बिल्कुल सही चाहिए। तो आपकी जो शंका है ना कि ये द्वेष, ये द्वेष नहीं है, ये।
दरअसल ये एक वो साइंटिफिक टेम्परामेंट है जो कभी 15वीं 16वीं सदी में जो यूरोप में आया था, जब जियोर्दानो ब्रूनो ने उठ खड़ा हुआ, बाइबल के खिलाफ उठ खड़ा हुआ, जिंदा जला दिया गया उसको। कोपरनिकस उठ खड़ा हुआ। कोपरनिकस पूरी जिंदगी हिम्मत नहीं जुटा पाया, लेकिन बुढ़ापे में हिम्मत जुटाया कि भैया किताब मेरी छाप दो। उसी किताब को जियोर्दानो ब्रूनो पढ़ा, गया था पादरी बनने के लिए, लेकिन जब देखा कि भाई कोपरनिकस की सारी किताबें जला दी गई, लेकिन पोप क्या करते थे, उसमें से एक दो किताब लाइब्रेरी में सुरक्षित रख लेते थे कि भविष्य में हम दिखाएंगे लोगों को कि देखो ये किताब वो लिखा था और उसको सजा दी गई थी। वही किताब गलती से लाइब्रेरी में एक दिन जियोर्दानो ब्रूनो पढ़ लिया, गया था पादरी बनने के लिए चर्च में, आ देखा वो कोपरनिकस की किताब पढ़ा, दिमाग खुल गया, अरे यार ये तो बाइबल में झूठ लिखा है। तो उसने उस धर्म को हटा दिया, उसमें नहीं फंसा, बोल दिया ये झूठा धर्म है। उसको पकड़ के पोपो ने जिंदा जला दिया। वैसे न जाने हजारों वैज्ञानिकों को इन लोगों ने जिंदा जला दिया। रोकना चाहते थे उस साइंटिफिक टेम्परामेंट को, लेकिन वो रुका नहीं ना, वो नहीं रुका वो। आज देखिए ईसाई देश ने जब इसकी कीमत चुकाई है तो वो कितने आगे निकल गए। सारे ईसाई देश जो हैं महिलाओं को अधिकार दे दिए, वहां भी महिलाओं को अधिकार नहीं था। लेकिन साइंस जो है, साइंटिफिक टेम्परामेंट जो है, अगर वो भी समझौता कर लेते वहां के वैज्ञानिक, नहीं भाई ईसाइयत को भी मान लो, पाखंड भी यहाँ का मान लो, पोपो का भी पाखंड नहीं भाई, जान देनी पड़ी, उन्होंने जान दी है, कीमत चुकाई है, तब जाके पूरा। और ये मुसलमान, मुस्लिम और जो ब्राह्मणिकल सिस्टम, इनको तो बैठे बैठाए मिल गया ना साइंस, तब तो ये धर्म का धंधा बना के खेल रहे हैं। कीमत चुकाए होते ना यहाँ पे, तो हम लोग यहाँ पे भारत में भी एक सुनहला भारत चाहते हैं। हमें पाखंड पाखंड वाला नहीं चाहिए ना भारत, हमें हमें ये ब्राह्मणिकल सिस्टम वाला नहीं चाहिए। और सबसे पहली बात कि अगर आप वास्तव में हिंदू की आवाज़, अगर आप लोग देसी हो, इस देश के वासी हो, अगर इस कल्चर से जुड़ा चाहना चाहते हो, तो ये हिंदू शब्द उखाड़ के फेंक दीजिए, नहीं चाहिए हमें आपका हिंदू शब्द। जिस हिंदू शब्द को भारत में डेढ़ सौ दो सौ साल पहले कोई जानता तक नहीं था, उसकी आप आवाज़ बने घूम रहे हैं और वो धर्म हमें पकड़ा रहे हैं। हमें अपना भारत का ही कल्चर चाहिए, नहीं चाहिए हमें कोई विदेशी कल्चर। अब विदेशी नाम, ये हिंदू वंदू नहीं चाहिए। आपके किसी धार्मिक ग्रंथ में इस शब्द का नाम नहीं है, और आजकल आप लोग बताते चले हो कि हम लोग आपसे द्वेष पाल रहे हैं। नहीं द्वेष पाल रहे हैं भाई साहब, ये आप लोगों को बलना चाहिए। जब दिवाली आती है, जब होली आती है, आप लोग द्वेष करते हो चीन से, चीन का ही आप लोग झलरी लगाते हो, चीन का ही गुलाल लगाते हो, चीन का ही आप लोग मोबाइल चलाते हो, और उसी मोबाइल पर चीन का ही व्हाट्सअप, उसी एक चाइनीज ने ही व्हाट्सअप बनाया था, उस पे आप लोग मैसेज करते हो, व्हाट्सअप खेलते हो कि चीन का सामान बैन करो, चीन का सामान बैन करो, उसी के मोबाइल से।
तो हमें नहीं चाहिए, आप लोग द्वेष पालते हो दूसरों से, विदेशियों से, अगर क्योंकि वो विदेशी है। यहाँ पे अगर हिंदू आप लिखते हो तो आप भी हमारे लिए विदेशी हो, क्योंकि हमारा कल्चर ही नहीं है। हमारे यहाँ कहीं भी हिंदू शब्द नहीं पाया गया है। तो अगर आप भारतीय कल्चर के साथ हैं तब तो इट्स ओके, हमें फिर स्वीकार है। लेकिन अगर आप लोग चाहते हो कि कोई विदेशी शब्द का, कोई विदेशी चीज हम लोगों पर थोप दो और कहो कि आप लोग द्वेष पालते हैं, तो हम लोग द्वेष नहीं पालते। हम लोग इतिहास खोलेंगे, सबके सामने प्रदर्शित होगा, हर भारत का बालक जानेगा ना अपना इतिहास, सबको अधिकार है अपना इतिहास जानने का। और सच दिखाएंगे, आर्कियोलॉजिकल एविडेंस हम लोग दिखाते हैं। यही बातें हैं जी। हिंदू की आवाज, आपको कुछ कहना हो तो कह सकते हैं, बोले। चलें, मुझे लगता है अब ये सो गए हैं, तो चलें फिर आगे। अब कौन आए हैं? अच्छा, कुछ सुपर चैट्स आए हैं, इसको हम लोग देख लेते हैं। ये प्रिया गायकवाड़ हैं, ये इनका सुपर स्टिकर आया हुआ है, शुक्रिया आपका प्रिया जी। और फिर यहाँ पे एक्स यू वी डब्ल्यू एडिटर जो हैं ये लिखते हैं, गुरु रविदास किसकी भक्ति करते थे सर, बताओ प्लीज़। जी एडिटर, गुरु रविदास जो हैं वो किसी की भक्ति नहीं करते थे। वो उनका जो बताया गया है वो एक मोची थे, जूते बनाते थे और वो किसी की भक्ति नहीं करते थे। उनको ब्राह्मणिकल सिस्टम बहुत परेशान करता था, और परेशान इसलिए करता था क्योंकि वो अपने समाज से सबसे विद्वान व्यक्ति थे। वो अपने लोगों को अच्छी बातें बताते थे। ब्राह्मणिकल सिस्टम जो थोप रहा था उससे लोगों को आगाह कराते थे, तो वो जो है बहुत चिढ़ता था ब्राह्मणिकल सिस्टम। वो किसी की भक्ति नहीं करते थे। भक्ति कर रहे होते तो वो ब्राह्मण होते, और अगर वो ब्राह्मण होते हैं तो पूरा का पूरा जो रैदास समाज है वो पूरा का पूरा मंदिर में जाने पर बैन नहीं लगा होता। ब्राह्मणों ने बैन लगा रखा था, बाबा साहब ने वो दिलवाया है, प्रवेश दिलाया है टेम्पल में, बैन लगी थी। अगर वो भक्ति कर रहे हो <clears throat> भक्ति कर रहे होते तो सारे रैदासी समाज लोग भक्ति कर रहे होते। बैन लगी थी ना, ब्राह्मण नहीं घुसने देता था। तो इसी से समझ जाइए कि जो रैदास जी हैं उन पर किस तरह से इन लोगों ने जुर्म किया होगा, उनकी हत्या तक करवा दी। फिर बाद में जब अंग्रेज आता है, विदेशी आते हैं, वो सब रैदास जी को खोज निकालते हैं, पढ़ते लिखते हैं, गुरुबानियों में रैदास जी पाए जाते हैं।
तब जाके अब इसका ब्राह्मणीकरण शुरू हो जाता है, क्योंकि उस समय शूद्र समाज, वाल्मीकि समाज या रैदासी समाज जो है वो समाज पढ़ा लिखा नहीं था, वो नहीं जानता था, तो उनकी भी बातें ब्राह्मण लिख के देता है अंग्रेजों को। अच्छा रैदास जी ये ये चीज़ कहे हैं, अब उसमें ब्राह्मणीकरण कर रहा है। आज देखिए रैदास समाज के लोग जो हैं रैदासी का फोटो लगाते, रैदास जी का फोटो लगाते हैं तो उसमें माथे पर यू मार देते हैं जैसे वो शैविज्म के हों। हाथ में जो है ऐसा दिखाएंगे जैसे लाइट निकल रहा हो, चमत्कार निकल रहा हो, वो गलत फोटो है, हटाइए। हमारे समाज से एक ऐसा बच्चा भी नहीं पैदा हुआ है जो रैदास जी की एक अच्छी सी सम्यक जो हम लोगों की समर सभ्यता थी उस तरह से पिक्चर बना सके। ये ब्राह्मण जो है वो पिक्चर बना के देता है, वो पिक्चर जो है वाल्मीकि समाज के लोग, रैदास समाज के लोग घुमाते रहते हैं। भाई इससे हम लोग उल्टा अपना ही हरास कर रहे हैं ना, अपना ही लॉस कर रहे हैं। अभी हम लोगों का समाज इतना पीछे है कि हम अपने महापुरुषों का एक अच्छा सा फोटो नहीं बना सकते। इसी तरह से गुरु नानक जी हैं, वो भी चमत्कार नहीं मानते थे, चमत्कारों का खंडन किया उन्होंने और उनको ही चमत्कारिक रूप से पेश कर दिया गया। उनकी भी फोटो आप खोजिए तो उनके भी हाथ से प्रकाश निकलता हुआ दिखाएंगे, लगेगा जैसे चमत्कार कर रहे हैं। उन पर भी कहीं-कहीं ओम लिख देंगे, कहीं-कहीं माथे पर तिलक उलक मार देंगे, कहीं माला वाला पहना देंगे। सबका ब्राह्मणीकरण करके ये बैठे हुए हैं। तो इसीलिए सतर्क रहने की जरूरत है और ऐसे जनरेशन को लाने की जरूरत है जो रेशनल चीजें दिखा सके, बता सके अपने समाज को। अच्छा, इसके बाद यहाँ पे राजू मने जी जो हैं, इन्होंने लिखा था, एसजे सर प्लीज सजेशन में जिस घर में बीस रहता हूँ उसका मालिक मुझे अचानक घर छोड़ने को कह रहा है, अगर घर नहीं छोड़ा तो मेरे बीवी बच्चों को काटने की बात कह रहा है। गए वर्ष मेरी बीवी गुजर गई है, क्या मैं उस पर पुलिस केस कर सकता हूँ? बिल्कुल कर सकते हैं राजू मने जी। अगर इस तरह की बात है तो आप जो हैं संपर्क करें, जो अपने यहाँ एडवोकेट हैं, जो भी अ, अपने लोग के एक्सपर्ट हैं, उनसे ज़रूर संपर्क करें। ऐसे कोई कैसे कह सकता है, काटने की बात कैसे कोई कर सकता है? ये तो सीधे-सीधे जान से मारने की धमकी है और धमकी पर तो केस बनता है सीधे-सीधे। अगर आप रेंट वगैरह पे हैं तो तीन महीने भी, अभी तो आया था फैसला ना, अभी तो हाई कोर्ट का फैसला आया है। एक बच्चे ने तीन महीने तक अपना नहीं दिया, रेंट नहीं दिया, तो केस कर दिया उसके मालिक ने। लेकिन उस पर यह आया कि भैया आप जो है अ, अगर नहीं देते हैं तो आप उस पर कुछ कार्रवाई या वो नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना, वो नहीं कर सकते हैं, मालिक का उस पर नहीं अधिकार है। केस ने उस जो रेंटी था उसके पक्ष में फैसला सुनाया। तो बिल्कुल आप इस पर कर लीजिए, कानूनी सलाह लीजिए इस पे, ऐसे कोई कैसे धमका सकता है आपको।
और ये जो है नेचुरल वर्ल्ड जो है ये लिख रहे हैं, सर आपको और सभी साथियों को 2.3 के टॉ-, टॉप चैट के लिए बधाई। जी बहुत शुक्रिया natural world ji. Now it's two four three nine. शुक्रिया आप सभी का, आप सभी जितने भी देखने वाले हैं आप सभी का शुक्रिया। यहाँ पे हमेशा ही बेहतरीन स्ट्रीम की जाएगी, नए नए टॉपिक ले जाएंगे और उन सारे पक्षों को दिखाया जाएगा जो कहीं कोई नहीं दिखाता है। कुणाल पाखे पाखले जी यहाँ पे लिख रहे हैं, जय भीम एस जे सर, लोगों को मूर्ख लेकिन उन्हें यह बताना तो आसान है, समझाना कठिन है कि उन्हें मूर्ख बनाया गया है। हाँ ये सही कहा आपने बिल्कुल। अच्छा, यहाँ पे अभी यादव जी का भी यहाँ सुपर स्टिकर आया है, शुक्रिया आपका अभी यादव जी। फिर यहाँ पे भानुदास भोसले जी यहाँ पे लिखते हैं, आदरणीय एस जे सर जय भीम नमो बुद्धाय। जी आपको भी जय भीम नमो बुद्धाय। फिर यहाँ पे डीएस मुलमुले लिखते हैं, जय भीम एस जे सर जी आपको भी जय भीम। और द्रविडियन इंडियन यहाँ पे लिख रहे हैं, हिंदू जैन बन करो, इस्लाम के against V I R A T word बुलाओ। क्या ये लिख रहे हैं, वीराथु बुलाओ, क्या लिख रहे हैं ये? ये बंदा दिन रात हिंदू मुसलमान करता है। ये कोई मुस्लिम लड़का है साउथ इंडिया का, और जब भी यहाँ आएगा हिंदू मुसलमान हिंदू मुसलमान। तो ऐसे जो लड़के हैं ना जो हिंदू मुसलमान वाले हैं, इनसे थोड़ा सा सावधान रहने की ज़रूरत है। ये IT cell वाले होते हैं, ट्रोल होते हैं ये। राम भाई जो हैं ये लिखते हैं, सर बहुत अंधेरे में रखा गया हमको, ये हिस्ट्री तो हमें पढ़ाई पढ़ी ही नहीं कभी। जी राम भाई जी बिल्कुल सही कहा है आपने। हम लोग भी बचपन में जब इतिहास पे नहीं जोर देते थे तब हम लोग भी नहीं समझ पाते थे, लेकिन जैसे जैसे इसमें आप गहराई में उतरिएगा सारा खेल जो है समझ में आता चला जाएगा। अच्छा चलें अब आगे देखें और कौन आए हुए हैं। इसके बाद से यहाँ पे अनार्किस्ट आए हुए हैं, अनार्चिस्ट आए हुए हैं। हाँ जी बताएं।
सर जय भीम, नमो बुद्धाय। बहुत शुक्रिया ऐड करने के लिए।
हाँ जी, नमो बुद्धाय, जय भीम जी।
तो मुझे बात इस बारे में करनी थी कि 2007 में टाइम्स ऑफ इंडिया ने एक न्यूज़ पेश की थी कि ऋग्वेदा के कुछ मैन्युस्क्रिप्ट यूनेस्को में भेज दिए गए, एक्सेप्ट कर लिए यूनेस्को ने। अब यूनेस्को की वेबसाइट पे देख रहा हूँ तो वो मिल नहीं रहे। क्या आपको पता है ये चक्कर क्या है कि वो ऐसा बोल के एक्सेप्ट किया है कि वो बीसी फाइव फिफ्टीन हंड्रेड बीसीई के है? तो ये कुछ समझ नहीं आ रहा मुझे, वो गायब क्यों है अभी वेबसाइट से फिर और क्या हुआ उनका?
नहीं, इसीलिए हमने उनके सारे डॉक्यूमेंट्स डाउनलोड करके और वीडियो बना बना के रखे हुए हैं। दरअसल हुआ क्या है कि जब से हमने वीडियो बनाई, ये तो पहले सभी लोगों को पता नहीं थी।
अ, चक्कर क्या है? और वो यूनेस्को की वेबसाइट पे दरअसल भारत से जो अ, पुणे की जो संस्था है ना भंडारकर इंस्टीट्यूट, उसने एक नॉमिनेशन फॉर्म बनाया।
हाँ।
उस नॉमिनेशन फॉर्म में उसने पूरी डिटेल्स दी कि ऋग्वेदा का जो मैन्युस्क्रिप्ट है उसका जो कार्बन डेटिंग है वो कितना पुराना है। उसका पूरा उसने फ़ेहरिस्त बनाया और बताया कि 1464 एडी का है। फिर उसमें आगे उसने लिखा कि ये जो मैन्युस्क्रिप्ट है, ये कब की है, किस लिपि भाषा में लिखी, सारा डिटेल्स उस पे लिखा और वही नॉमिनेशन फाइल जो है उसने अपने वेबसाइट पे अपलोड कर रखी थी।
ओह!
लेकिन जब हम लोगों ने ओपन करके सबको दिखा दिया, तो इन भक्तों को अब वो लग गया कि भई यहाँ से तो पोल खुल रही है कि जो अ, ऋग्वेद जो है वो 1464 एडी का पुराना साबित हो रहा है। तो इन्होंने क्या किया वहाँ से हटा दिया। लेकिन ये क्या है अभी भी कई वेबसाइट्स पे पड़ी हुई है। अब वो उसका नाम मैं इसलिए नहीं लूँगा कि अभी हम लोग नाम लेंगे फिर वहाँ से भी हटा दी जाएगी। समझ रहे हैं?
ओह! Okay, okay.
हाँ, अभी कई भा अभी भारत की कई बारी सारी वेबसाइट्स जो हैं वहाँ ऑफ़िशियली ये चीज़ पड़ी हुई है। हम लोगों ने पूरा रिकॉर्ड रखा हुआ है इनका। तो ये सारी चीज़ जो है, ये देखें धीरे-धीरे हटा रहे हैं, हटा इसलिए रहे हैं पोल खुल रही है ना क्योंकि ऋग्वेद का इनके पास सबूत नहीं है, किसी भी वेद का सबूत नहीं है इनके पास। जो इनके पास सबसे पुराना पन्ना था वो चौदह 1464 एडी का वही है। अब वही उन्होंने वहाँ पे सौंपा था, अब उनको हटाना पड़ गया वहाँ से। लेकिन हाँ, लेकिन उससे ये कुछ भी सिद्ध नहीं होता है क्योंकि बिना सबूत के आप मुँह से तो कह दीजिए कि रामायण भी 17 लाख साल पुराना है, तो मुँह से कह देने से थोड़े प्रूफ हो जाता है।
ओके, मतलब ओके, मतलब यूनेस्को को भी समझ गया ये बकवास क्लेम है इसीलिए उन्होंने हटा दिया।
हाँ, हटा दिया ब वो यूनेस्को ने भी जो है जब से हम लोगों ने दिखाया है, तो उसपे लड़कों ने रिपोर्टिंग की भी बाकायदा वो हुई थी, तो यूनेस्को ने हो सकता है कि यूनेस्को ने इसको हटा दिया हो कि भई ये चीज़ें हमने कैसे इसको पुराना बता दिया, तो उसने हटा ही दिया फिर। ये भी हो सकता है।
ओके सर अ, और एक डाउट था मुझे ये धम्मसुत्त का क्या चक्कर है?
अ, मैं समझा नहीं, फिर से पूछें?
वो जो धम्मसुत्त है कि कुछ लोग क्लेम कर रहे हैं कि वो प्रिज़र्व किया गया है श्रीलंका में बहुत पहले से, तो वो बोल से हम अज़्यूम कर सकते हैं कि ये धम बुद्धा से खुद आए हुए शब्द उसमें लिखे हैं, तो ये कितना भरोसे लायक है?
हुँ, हुँ। अ, देखें इसमें 1-2 बात हमें समझनी होगी। सबसे पहले तो ये बात कि भारत में ही जितने भी भिक्षु संघ थे, सबकी अपनी अलग-अलग विनय पिटक थी। 18 तरह की विनय पिटक थी और ये भी नियम था कि 8-8 भिक्षु जो हैं अपने हिसाब से अपना चीज़ बना सकते हैं।
हुँ।
तो अगर श्रीलंका में कोई चीज़ मिल रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वही वाला ओरिजिनल है, हो सकता है वहाँ के भिक्षुओं ने अपने लिए वो चीज़ बना के लिखी हुई हो।
समझ रहे हैं ना?
Okay.
हाँ, क्योंकि फाहियान ने ये बात लिखी है, जब पटना में गया वो प- पटना उस समय म- मगध था अ, नालंदा था। तो नालंदा में जब वो पढ़ रहा था तो उसने 3 साल वहाँ स्टडी किया, लिखा है 3 साल मैं स्टडी किया विनय पिटक, 18 तरह के विनय पिटक थी, सबको समझने का प्रयास किया, तब मुझे पता चल रहा है कि मेरे चीन का जो त्रिपिटक है वो तो बिल्कुल डिफरेंट है।
Okay, okay.
हाँ, उसने ये बात लिखी है, लिखित प्रमाण है ना नोट्स में कि वो भी स्वीकार करता है कि चीन में तो बिल्कुल डिफरेंट है। उसी तरह से हर देश में अपनी सुविधा अनुसार इन लोगों ने बताए थे, क्योंकि बुद्ध ने कहा था "अत दीपो भव", उन्होंने ये नहीं कहा था कि लकीर का फ़कीर बनो। उन्होंने कहा समय कालखंड के अनुसार चीज़ों को अपने हिसाब से बना सकते हो। तो बहुत सारी बातें जो हैं, जो 9वीं 10वीं सदी में जो अ अ, दिक्कतें आई थी, वो उसका भी सॉल्यूशन बना के अ, त्रिपिटक में लिखा गया बाद में, अरहतों ने लिखा। इसका मतलब वो नहीं है कि जो 10वीं सदी में लिखा गया वो भी बुद्ध के ही समय का है, ऐसी बात नहीं है। समझ रहे हैं ना ये चीज़?
Okay अ, वो
हाँ, ये चीज़ें होती हैं। त्रिपिटक में कभी भी, कहीं से भी अरहत लोग अपनी बातों को जोड़ सकते हैं, जिस पर अ, सब लोग सहमत हो जाएँ। सहमत हो जाने पर उसको उसमें जोड़ दिया जाता था, तब ये कलेक्शन बढ़ते जाता था।
वो बात क्या है कि मुझे किसी ने एक रिसर्च पेपर दिखा दिया, कोई मतलब वो आदमी क्लेम कर रहा है कि बुद्धिज़्म में भी कास्टिज़्म जातिवाद था, तो मैं उसको बोल रहा हूँ तो खुद क्यों नहीं नहीं मैं उसको बोला कि खुद क्यों नहीं आता?
हुँ, हुँ। नहीं, ये सब बकवास है। नहीं वो <chuckles>
हम sciencejourney से बात कर लो आप आके, तो वो बात करने से मना कर रहा है, तो वो जो रिसर्च पेपर हाँ।
हाँ। नहीं करेंगे ना वो। नहीं करेंगे, कोई नहीं नहीं कर- करेगा ना क्योंकि इनको पता है कि इनकी नस कहाँ दबी हुई है। ये दूसरों को भ्रम फैलाएँगे, असल जगह पर ये कभी नहीं आएँगे डिबेट करने।
वो बात ऐसी है, मैं उसको बोला कि ब्राह्मणों के रिसर्च पेपर्स को भाड़ में डाल दो अब मत तो वो बोल रहा है कि ये एक फॉरेनर का है गैब्रियल एलिस नाम के, लेकिन उसमें दिक्कत सबसे बड़ी ये है कि वो ये मान के चल रहा है कि ऋग्वेदा का पीरियड बुद्धा से पहले था, तो यहीं पे उसका स्टार्ट हुआ है फाउंडेशन।
<chuckles> हुँ। हुँ। हाँ। <laughs> तो ये उसी से पता चलता है ना कि वो उनकी चीज़ ही रिसर्च ही फिर गलत है।
तो
इसी से पता चल रहा है।
तो सर बात ये है कि कुछ लोगों को लगता है रिसर्च पेपर पब्लिश कर दिया मतलब वो अल्टीमेट ट्रुथ हो गया, वही सच बात है उसमें से सब और लेकिन जितने रिसर्च पेपर उठा लो, सबने यही अज़्यूम किया है कि ऋग्वेद वो वैदिक पीरियड कभी था, वो बुद्धा से पहले था, ऋग्वेद वहाँ था।
न- नहीं नहीं। देखें, जो तिपिटक में जो वेद शब्द आया है, तिपिटक में, उस वेद का मतलब क्या होता है, यही लोगों को आज तक नहीं बताया गया है। उसका मतलब है ज्ञान, उपासना, 3 बताया ना 3 विद्या की बात आई है, वेद नहीं है, 3 विद्या है और वो 3 विद्या क्या है? तो ज्ञान, उपासना और तीसरा को भक्ति कह के क्वेश्चन मार्क मारा गया है। यानी कि वो जो भक्ति आज के समय की जो भक्ति है, वो वाली भक्ति नहीं है, वो कुछ अपना डेडिकेशन है इस तरह की, उसको कहा गया है कि ये 3 विद्या थी जो उनके अन्य जो टक अ टकराहट होती थी जो विद्वानों से, वो इन तीन विद्याओं के आधार पर बुद्ध से टकराते थे, लड़ने आते थे। तो वो एक जगह कहते भी हैं कि यहाँ के जो बमड़ हैं वो तीन विद्याओं को पढ़कर अब वो हो गए हैं, त्रिविद्या पढ़कर मतलब कि मरुस्थल की तरह है। बुद्ध एक जगह कहते हैं कि ये मरुस्थल की तरह है तीन विद्या, जिसमें इनको कुछ नहीं मिलने वाला है। इन लोगों ने क्या किया, उस तीन विद्या का अर्थ बना दिया ऋग्वेद और यजुर्वेद और सामवेद। इन लोगों ने इसका ये मतलब बना दिया, अपने चार वेद को छोड़ के तीन वेद बना दिया कि हमारे तीन वेद होते हैं जी, तीन वेद होते हैं, वो वहां पे हमारी ही बात चल रही है। ये इतने बड़े धूर्त होते हैं, कलाकार होते हैं। तो इन लोगों की ये चीज, ये अब रिसर्च जो है कभी किसी ने नहीं बताया होगा कि वहां पे जो तीन विद्या की बात आ रही है वो तीन विद्याएं कौन थी। लेकिन डॉक्टर सुरेंद्र अज्ञात की जब आप किताब पढ़ेंगे तो उन्होंने साफ-साफ ये चीज मेंशन की है। तमाम जो रिसर्चर जो रिसर्च कर रहे हैं उन्होंने मेंशन की है कि उस तीन विद्या में तीन विद्या जो है वो बात हो रही है ज्ञान, उपासना और भक्ति लिख के क्वेश्चन मार्क मारा गया है, यानी डेडिकेशन की बात है। आज वाला भक्ति मत समझ लीजिएगा। वहां पे कहीं उस इस जो चार वेद इनके हैं उसकी चर्चा ही नहीं है उसमें त्रिपिटक में। लेकिन इन सब ने क्या किया, ब्राह्मणों ने यह ठहराया कि उसमें हमारे ही वेद की बात चल रही है और इसीलिए वेद हमारा पुराना है, बिना किसी सबूत के। ये इनकी गपोड़ कहानी है।
सर वो उन्होंने
इसीलिए ये डिबेट करने नहीं आते, इसीलिए ये लोग डिबेट करने नहीं आते कि उनकी नस यहाँ पे पकड़ी हुई है, आएंगे तुरंत खुल जाएगी, पब्लिक को तो गुमराह कर लेंगे।
सर ये are आर्गुमेंट ये चीज पे कंस्ट्रक्ट करते हैं कि धम्मसुत्ता में कुछ शब्द है जैसे कि वर्ण, गोत्र, कुल, नाम, तो वो बोलते हैं ये सब ज- गोत्र, वर्ण, ये इसका ये मतलब है और वो समय पे भी हुआ करता था और वो कॉन्वर्सेशंस है जो कि बुद्धा और उनके डिसाइपल्स के बीच में, उन्होंने कभी बुद्धा ने पूछा था कि तुम्हारा गोत्र कौन सा है वगैरह, तो वो ऐसी चीजों पे वो आर्गुमेंट बना रहे हैं कि वो वक्त में भी कास्ट सिस्टम था, जातिवाद था, जाति शब्द था तो इसलिए जाति थी।
हाँ हाँ बोलिए बोलिए। हम्म, नहीं नहीं अनार्चिस्ट, यही तो आपको समझना है, यही समझना है। दरअसल इन्होंने सारे शब्द ही बौद्धों से चुराए हुए हैं। बौद्धों के किस शब्द का क्या मतलब है, जैसे त्रिविद्या है, त्रिविद्या का मतलब ज्ञान उपासना से निकल रहा है और उन्होंने आपको तीन वेद उसका अर्थ निकाल दिया। मैं बार बार कहता हूं कि ये जो है ना, ये मतलब बदल देते हैं। अब मैं आपको ना कुछ चीजें दिखा ही देता हूं, एक मिनट में प्रयास करता हूं एक चीज आपको दिखाने का, इनकी गपोड़ लीला भी पकड़ में आ जाएगी कि ये लोग जो हैं कितने झूठे और कितने मक्कार लोग होते हैं। एक डिक्शनरी मैं खोलने का प्रयास करता हूं और दिखाता हूं इनकी कहानी क्या है।
सर इनको जब मैं क्रॉस चेक करने को बोलता हूँ ट्रैवलॉग्स है जैसे कि वो हैंसोंग का हो या फिर अल्बरूनी का हो, तो वो करने से मना ही कर देते हैं।
अ,
हम उसके क्रॉस चेक नहीं करेंगे बोलते, उधर तो कुछ मेंशन नहीं है इनके सो कॉल्ड वैदिक धर्म और इनके जो सनातन है उसका कुछ, तो वो कोई रिसर्चर भी नहीं इनको मेंशन करता, जैसे कि इनसे डर ही है, मतलब करेंगे लेकिन इसको जरा बाहर साइड में रखो, वो अल्बरूनी का हो ट्रैवलॉग या फिर मैगस्थनीज का हो। ये एक टेंडेंसी बहुत दिखाई देती है इनमें।
हाँ, वो वो इसलिए दिखाई देती है ना क्योंकि इनको इनको पता है ना कि इनकी पोल खुल जानी है। इनको जो है ये बात अच्छी तरह से पता है कि ये पोल खुल जानी है। अब मैं जो है ये एक इनका डिक्शनरी दिखा रहा हूँ और इनके डिक्शनरी में दिखाता हूँ, एक शब्द दिखाता हूँ इन लोगों को। बहुत बहुत लोग पूछते भी थे कि सर कहाँ लिखा है, वो दिखाता हूँ, अभी कुछ क्लियर हो जाएगा सब लोगों को। ये देखिए, ये इनकी एक डिक्शनरी है, संस्कृत की डिक्शनरी है। और इस संस्कृत की डिक्शनरी में सबसे निचला लाइन पढ़िए क्या लिखा हुआ है।
देवानाम प्रिय मूर्ख, देवों का प्रिय, अफूल, देव।
हाँ, हाँ, अफूल, फूल लिखा है ना? अफूल लिखा हुआ है।
हाँ।
अच्छा, डियर आगे तो लिखा हुआ है और भी उसको भी पढ़ा देता हूँ, उसमें भी क्या लिखा हुआ है वो भी सब लोग देख ही लें, उससे भी क्लियर हो जाएगा उसके आगे क्या लिखा हुआ है। हम्म, ये ये देखिए, वो लिखा था ना डियर टू द गॉड, आगे क्या लिखा है, that is a fool और अ सिंपल पर्सन। मतलब देवान देवान प्रिय जो है उसका क्या मतलब है?
ओके।
To the dear to the god है ना, that is, that is लिखा हुआ है, मतलब डियर टू द गॉड मतलब जो गॉड का प्रिय है, लेकिन इसका मतलब क्या लिखा है इन्होंने, that is a fool और अ सिंपल पर्सन।
हाँ।
या तो ये बहुत ही साधारण पर्सन है या फिर ये मूर्ख है।
ओके।
अब ये बताइए कि देवान प्रिय जो शब्द है वो तो अ, सम्राट अशोक अपनी उपाधि लगवाते थे।
ओह! ओके।
अब ये बताइए संस्कृत उस समय होगा? देवान प्रिय का मतलब संस्कृत उस समय होगा?
नहीं, ये तो कभी लिखा हुआ मिला ही नहीं है पत्थरों पे।
हाँ, तो संस्कृत नहीं होगा। अब जरा सोचिए, जब संस्कृत नहीं होगा तो वेद कहाँ से होगा, उपनिषद कहाँ से होगा? और देवान प्रिय अगर शब्द है और सम्राट अशोक जो हैं, सम्राट अशोक जो इतने बड़े सम्राट हैं, वो देवानप्रिय लिखवा रहे हैं। गुप्ता वंश भी देवानप्रिय अपने को लिखवा रहा है। अब उसका अर्थ ये लोग क्या करते हैं, फूल मूर्ख करते थे संस्कृत में। अब जरा बताइए, संस्कृत में जो मूर्ख शब्द होगा, राजा उसकी उपाधि लेगा?
नहीं, बिल्कुल नहीं।
आज आज हमारे जितने भी पीएम हैं, सीएम लोग हैं या हमारे जितने भी वज़ीर लोग हैं, क्या ये लोग अपनी कोई भी ऐसी गाली वाले शब्द की उपाधि लेंगे ये?
नहीं, बिल्कुल नहीं।
ये लोग जैसे आज के शब्द में चंडाल शब्द है, चंडाल को ये नीचा बना रखे हैं शब्द को, तो ये लोग गुरु द्रोणाचार्य प्राइज़ तो दे देंगे, लेकिन चंडाल प्राइज़ देते हैं ये?
हाँ। <chuckles> नहीं।
नहीं देते ना। तो ये बताइए कि अगर उस समय संस्कृत होता अच्छा इनकी जितनी डिक्शनरी है, कोई भी डिक्शनरी संस्कृत की उठा के देख लीजिए। हर डिक्शनरी में जो है इन्होंने यही चीज़ दिखाया है कि इसका मतलब जो है मूर्ख होता है। मूर्ख होता है देवानप्रिय। अब बताइए संस्कृत अगर होता तो कोई मूर्ख की डिग्री लेता? 5वीं सदी का राजा जो है वो भी अपने को ले रहा है। 5वीं छोड़ दीजिए, 7वीं सदी का हर्षवर्धन जो है, 7वीं सदी में हर्षवर्धन जिसका जो अ, कवि है ये बाणभट्ट जो कवि है, अ, जो मिश्रित संस्कृत लिखा करता था। मिश्रित संस्कृत, मिश्रित मतलब पाली प्राकृत लिखता था 7th century में बाणभट्ट। वो बंदा भी इनको देवानप्रिय कहता है किसको? तो अ, हर्षवर्धन को, दरबारी कवि। अब बताइए कोई अपने राजा को मूर्ख कह सकता है?
नहीं, बिल्कुल नहीं।
अच्छा मान लीजिए इडियट शब्द है, इडियट का एक मतलब हो गया मूर्ख हो गया, बेवकूफ हो गया। और उसी में से कोई कहे कि नहीं इडियट मतलब अच्छा भी होता है, कोई कह दे कि चलो अच्छा भी होता है। तो क्या कोई अ, व्यक्ति जो है अपने राजा को ऐसे दोहरा शब्द प्रयोग कर सकता है कि आप इडियट हैं? और फिर कहे कि नहीं, नहीं मैं अच्छा वाला इडियट कहा हूँ आपको, कह सकता है?
नहीं, इतनी हिम्मत कौन करे।
नहीं कर सकता ना, हिम्मत नहीं है किसी की। इससे पता चलता है कि 7th century तक भी संस्कृत के ये जो मीनिंग बता रहे हैं, ये चीज़ें नहीं अस्तित्व में थी। ये सारी गपोड़ लीला 7th century के बाद, 8th century के बाद इन्होंने की, सबके अर्थ बदले हैं। शब्द चुराए बौद्धों से, जैसे ये शब्द चुरा के मूर्ख बना दिया, उसी तरह से जो वर्ण की बात कर रहे थे, गोत्र की बात कर रहे थे, वो शब्द भी इन्होंने चुरा के उसके अर्थ बदल दिए। ब्राह्मण शब्द 7th 8th century में बौद्ध बौद्धों के लिए इस्तेमाल होता था। मुगलों ने जो अ, तबाके नासिरी ऐसे करके जो किताब है, उसने बौद्धों को ब्राह्मण लिखा है। वि- विदेशी भी जितनी किताबें लिखते हैं, सब बौद्धों को ही ब्राह्मण लिखते थे। तो जब बौद्ध को ही ब्राह्मण लिखते थे या लिख एक बाकायदे लिखे भी हैं कि सर मुड़ा के रहता था, चीवर पहन के रहता था और बौद्ध विश्वविद्यालय का वो था अ अ, टीचर था, तो वो बौद्ध भिक्षु की जगह ब्राह्मण लिखते थे कि ये ब्राह्मण था, ब्राह्मण ही कहते लगे थे उस समय। तो वो शब्द भी बौद्धों के हैं। लेकिन आज की डेट में ब्राह्मण को इन लोगों ने अपना जातिवादी रेसिस्ट शब्द बना लिया है, गोत्र को इन्होंने अपना रेसिस्ट बना लिया है, वर्ण को इन्होंने अपनी वर्ण व्यवस्था बना ली है, उसको भी रेसिस्ट बना लिया है। शब्द इन्होंने सारे चुराए हैं बौद्धों के। चुरा कर अर्थ बदल लिया बाद में। अब ये क्या कहानी कहते हैं, चूंकि ये शब्द वहां पे है तो आज वाला जो अर्थ हमने बताया ना, यही अर्थ उस समय भी होगा। तो भैया यही अर्थ होगा तो बता दो हमें कि जो संस्कृत में देवानप्रिय का मतलब मूर्ख लिखे हो, क्या यही मूर्ख जो है सम्राट अशोक के समय उसका मतलब मूर्ख होता था? किसी की हिम्मत थी ईरान तक बोल देने की उनको मूर्ख? बता दीजिए, सारे उन्होंने अपने अभिलेख में देवानप्रिय लिखवा रखा है।
वैसे सर ब्राह्मण शब्द भी एज़ it is नहीं था ना ब्राह्मण ऐसे?
तो न ब्राह्मण नहीं था ब्राह्मण नहीं था, बमण था। बमण का इन लोगों ने ट्रांसलेशन जो है बाद में ब्राह्मण-ब्राह्मण करना शुरू कर दिया।
नहीं तो ये छोटा क्लिप बनाएँगे कि science journey ने बोला ब्राह्मण बौद्धों को बुलाता है ऐसा।
हुँ, हुँ। नहीं, हम वो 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 हम समय टाइम पीरियड डाल देते हैं ना कि 7th 8th century के बाद हम टाइम पीरियड डाल देते हैं। हम टाइम पीरियड इसीलिए डाल देते हैं, जब भी मैं बोलता हूँ इस बात का ख़्याल रखता हूँ क्योंकि ये इतने धूर्त होते हैं कि क्लिप कहीं से काट कर कहीं जोड़ देते हैं।
ये
और फिर कहेंगे science journey ने यही बोला है।
ओके और और सर ये आए दिन कोई ना कोई किधर से कोई पत्ता लेके आ जाता है, कोई पेपर लेके आ जाता है जिस पे संस्कृत में कुछ लिखा है और बोलता है ये इतने साल पुराना है तो इसीलिए संस्कृत इतनी पुरानी है। तो सबसे सॉलिड एविडेंस क्या है कि संस्कृत भाषा देवनागरी लिपि एग्ज़िस्ट ही नहीं करती थी। इसका सबसे स्ट्रॉन्ग एविडेंस क्या है जो मुँह पे फेंक के मार सके ऐसे लोगों पे?
इस पर अ, मैंने वीडियो 140 दिखाया है। Video 140 science journey science journey पे देखिएगा, स्पेशली सेकंड वाला पोर्शन।
140 okay.
ठीक है ना?
Okay, okay, okay.
उसको उसको एक बार देखेंगे ना उसमें मैंने दिखाया है कि जब देवनागरी जब ये पता लगाया अंग्रेज़ों ने कि देवनागरी लिपि तो तुम्हारी हज़ार साल पुरानी है, तो 2 ब्राह्मण बेचैन हो गए। ठीक है ना? 2 ब्राह्मण बिल्कुल बेचैन हो गए।
Okay.
उन्होंने देवनागरी को पता है, एक ने 2500 साल पुराना साबित करने का प्रयास किया, एक ने 3000 साल पुराना साबित करने का प्रयास किया। एक बोल रहा है सिंधु घाटी सभ्यता में देवनागरी लिपि ही चलती थी और उन्होंने फर्जी-फर्जी किताबें और पत्रिकाएँ निकाली थी।
Okay, okay.
ये इतने बड़े धूर्त होते हैं, जब इन लोगों को पता नहीं था ना धम्म लिपि के बारे में अंग्रेज़ों के समय में, ये तो वो अंग्रेज़ आके पढ़ा है, खोज-खोज के। इनको तो पता था देवनागरी, तो इन्होंने क्या किया कि जब धम्म लिपि का पता चला ना, तब ब्राह्मणों ने एक षड्यंत्र खेला कि देवनागरी को इन्होंने साबित किया कि जो सबसे पुरानी है ना, 5000 साल पुरानी देवनागरी लिपि है। फिर चित्र लिपि को इन्होंने देवनागरी लिपि साबित करने का प्रयास किया। बहुत खूब कुकर्म किए थे, मैंने दिखाया है, वीडियो 140 आप देखिएगा science journey पे। आगे भी स्ट्रीम भी कभी कर दूँगा इनके गपोड़ लीला पर। इनकी नसें कहाँ-कहाँ फँसी हुई हैं वो हमें पता है ना।
Okay और सर एक जाते जाते-जाते एक ही बात करना चाहूँगा सब व्यूअर्स के लिए, वो जो बंदा है ना, वो भी बोल रहा था कि ये तो बुद्धिस्ट चैनल है, इधर जाना नहीं है।
ठीक है। हाँ, बोलिए जी। हाँ।
तो मैं सब व्यूअर्स को बताना चाहता हूँ कि ना इधर किसी ने बुद्ध धर्म की दीक्षा लेनी पड़ती है बुद्धिस्ट होने के लिए, बात नंबर 1, उसके बिना ऐसे ही बुद्धिस्ट नहीं बोल सकते। बात नंबर 2, अगर आप आर्कियोलॉजी की बात करो तो जमीन खोदो तो बुद्ध ही निकलते, तो बुद्ध की ही तो बातें करेंगे और क्या करें फिर? आपके धर्म का निकले तो उनका बातें करो ना। ये भारत की जमीन पे खोदो, भारत छोड़ो, पाकिस्तान और अफगानिस्तान में भी जमीन खोदो तो बुद्ध ही निकलते हैं, तो फिर किसकी बातें करें?
<laughs> दरअसल जिनको भागना है डिबेट से ना, उनके पास ये यही सब बहाने होंगे ना, उनके पास यही बहाने होंगे क्योंकि उनको पता है पोल वहाँ खुल जानी है, तो वो तरह-तरह के बहाने बना के भागते रहेंगे।
ठीक सर।
ठीक है अनार्ची, ओके।
हाँ सर, जय भीम, नमो बुद्धाय।
हाँ, जय भीम, नमो बुद्धाय। अच्छा, इसके बाद से यहाँ पे आ, नागमोहन डीएल जी का यहाँ पे सुपर स्टिकर आया है, शुक्रिया आपका। ये संतोष कुमार चंद्रवर्षी जी का भी सुपर स्टिकर है, शुक्रिया आपका। और नेतराम मीना जी ने लिखा है जय भीम नमो बुद्धाय, नमो बुद्धाय हिंदू। अच्छा, हिंदू क्यों लिखा है मुझे नहीं समझ पा रहा हूँ मैं, मतलब हिंदू का इसमें क्या मतलब है, या गलती से लिखा है या क्या लिखा है, क्योंकि हिंदू शब्द जो है ये थोड़ा पच नहीं पाता है, ठीक है ना। अच्छा, इसके बाद यहाँ पे नमो बुद्धाय महावीर गायकवाड़ जी सुपर स्टिकर है, शुक्रिया आपका। और X U V W editor ये लिखते हैं कुछ ओबीसी वाले इतने ब्राह्मणिक, ब्राह्मणिकल को क्यों मानते हैं सर? वो दरअसल वो अपने को छतरी मानते हैं ना, तो जो छतरी होता है वो फिर महाभारत पढ़ता है, आदि पर्व पढ़ता है, उसका 64 सर्ग पढ़ता है, उसमें पता चलता है कि उसमें छतरी जो है उनकी उत्पत्ति कैसे हुई है। छतरी की उत्पत्ति कैसे हुई है इस पर स्ट्रीम की थी ना मैंने ना, वीडियो क्लिप पड़ा हुआ पड़ा हुआ है, एक बार देखिएगा उसको। तो फिर उससे ना उनका अपना आपसी संबंध बन जाता है, इसीलिए वो ऐसा करते हैं। अब कुछ ओबीसी तो अज्ञानी हैं, वो नहीं समझ पाते हैं, तो इसलिए वो ऐसा करते हैं। लेकिन ज्ञान तो सबका अधिकार है ना, सब तक पहुंचना चाहिए। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज्ञान जो है सब तक पहुंचे और वो समझ सके। देर सबेर तो समझेंगे ही समझेंगे, कितना भागेंगे। सत्य जो है, सत्य से कितना देर कोई भाग सकता है। प्रशांत सोनवाने जी का भी सुपर स्टिकर है, शुक्रिया आपका। और नेचुरल वर्ल्ड यहाँ लिखते हैं आपकी जड़ें खोदने का इरादा नहीं, हमारी विरासत दफन तो आपने ही किया, हम खोदते जाएंगे, जड़ें काट काट कर संभाल रखा है सीने में, दर्द वक्त आपने दिया। हाँ, बहुत शुक्रिया आपका नेचुरल वर्ल्ड जी, बिल्कुल सही कहा है आपने कि आपने उस समय तो दबा दिया, लेकिन वो ज़मीन है कि कितना आप दबाएंगे, चीज़ें तो हैं ही, निकल के सामने आ ही रही हैं। एनआर मेघवाल जी लिखते हैं आज गुप्ता जी की हालत ऐसी हो गई कि बार बार म्यूट होकर गुप्त काल की गुफा में छिपे जा रहे हैं। हाँ, गुप्ता जी जो हैं उनको कुछ तकलीफ हो गई थी, भाग ही गए बेचारे। इस सत्यार्थ प्रकाश का सच देख लिया उन्होंने, आज लाइट ऑफ रे उनको दिख गई, तो फिर वो निर्वाण की ही प्राप्ति कर लिए। अच्छा, चलें आगे, हम लोग आगे बढ़ते हैं। और कौन आए हुए हैं यहाँ पे?
ये हाँ, ये आए हैं समरजीत सिंह आए हुए हैं डिबेट करने। चलें इनसे बातें करते हैं। हाँ जी, समरजीत सिंह बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
हेलो।
हाँ जी, बताइए क्या कहना चाहते हैं?
सर मैं कहना नहीं पूछना चाहता हूँ।
अच्छा जी, आप तो बोलिए, बोलिए क्या पूछना चाहते हैं?
सर आप अ, मतलब अ, बता पढ़ाया गया है स्कूल में वो गलत इतिहास पढ़ाया गया है। तो मैं जानना चाहता हूँ आपके हिसाब से भारत के इतिहास का मतलब सही क्रोनोलॉजी क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर मतलब काम कालक्रम क्या होना चाहिए।
अच्छा, समरजीत सिंह आपको क्या लगता है? यहाँ पे जितना भी आप देखते हो वीडियो उसको देखकर आपको क्या लगता है?
मैं कंफ्यूज हो गया हूँ, आप किसी वीडियो में कुछ बात बोलते हैं, किसी में कुछ बात बोलते हैं।
अच्छा, किसमें क्या-क्या बोल देते हैं? बताइए हमें, किसमें क्या बोलते हैं? किसमें आप कन्फ्यूज़ हो गए हैं? बताइए।
कभी आप बोलते हैं कि कभी आप बोलते हैं कि संस्कृत अलबरूनी के टाइम पर आई आई थी, कभी आप बोलते हैं कि वेदा जो है वो मतलब अलबरूनी के टाइम पे था, कभी बोलते हैं कि चौदहवीं सदी में लिखी गई।
हुँ।
तो मैं इसी बात पे कंफ्यूज हूँ, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि एक्चुअली में एक्चुअली में एक्चुअली में मैं कालक्रम क्या रखूँ मतलब
हुँ, हुँ। अल-बरूनी का समय कौन-सा था? अल-बरूनी का समय कौन-सा था? अल-बरूनी का क्या समय था? आप सुन पा रहे हैं?
दसवीं सदी के आसपास में मान लीजिए ना, दसवीं सदी के आसपास में मान लीजिए।
10 11वीं सदी 11वीं सदी, मान लीजिए नहीं 11वीं सदी है ही उसका।
हाँ।
तो 11वीं सदी 11वीं सदी में आया।
हाँ दस, हाँ वही दसवीं ग्यारहवीं के आसपास में है। हाँ तो वही।
हाँ, 11वीं सदी आया ना? तो उसने उसने क्या लिखा उसमें 11वीं सदी में?
अच्छा, हाँ।
11वीं सदी में उसने क्या लिखा? वेदों के बारे में कुछ लिखा उसने?
नहीं मैंने नहीं पढ़ा, आपने अपने एक वीडियो में शायद नहीं नहीं।
नहीं पढ़ा ना? हाँ, तो नहीं पढ़ा तो मुझसे जानिए ना जब मैं मुझसे जब पूछ रहे हैं तो।
नहीं मैंने नहीं पढ़ा है, आपने शायद एक एक वीडियो में आपने बताया है, आपने बताया है, आपने बताया है कि हाँ आपसे ही पूछ रहा हूँ इसलिए ना कि आपने बताया था कि उस उस समय उस समय ब्राह्मणों ने जो है ऐसा बोलकर अपनी पत्नियों से भी वेदों की बात नहीं करते थे, ऐसा बोल ने लिखा है, आपने अपने एक वीडियो में बताया है।
हाँ, तो मुझसे पूछिए। हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, तो बताइए ना आप बताइए, डरिए मत। हाँ, हाँ, बोलिए।
लेकिन आप कभी कभी बोलते हैं कि वेद जो है चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी में आए, तो मैं जानना चाहता हूँ कि असली में वेद कब आए हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, देखिए, ये ये समरजीत सिंह हैं और ये जो है एम.एड किए हुए हैं, ये बता रहे थे एम.एड किए हैं, बी.एड किए हैं, बहुत एजुकेशन लिया, बहुत एजुकेशन।
दो
अब इनको जो है सवाल जो खड़ा करना चाहिए था जो चीज़, वो सवाल नहीं पूछे। कन्फ्यूज़ इसलिए हो गए हैं क्योंकि ये ब्राह्मणवादी हैं, ईश्वर मानते हैं, आत्मा मानते हैं, सब मानते हैं। अभी पूछूँगा तो सब बताएँगे, पिछले बार भी बताए थे, आज भी बताएँगे ये। दरअसल इनकी प्रॉब्लम क्या है कि अभी पूछा जाए कि वैदिक काल कब स्थापित किया है ब्राह्मणों ने? समरजीत सिंह वैदिक काल कब स्थापित किया है ब्राह्मणों ने?
सोलह, एक सेकंड।
हाँ हाँ बनाए थे।
हाँ जी, वैद वैदिक
आ रहे हैं, हेलो।
वै वैदिक सभ्यता कब स्थापित किया गया है?
नहीं स्थापित नहीं, आपका आपका कालक्रम क्या है उसको बोलिए, फिर मैं बताऊंगा ना।
अब मैं तो अपना बता ही रहा हूँ। अरे मैं बता तो रहा हूँ, आप बताइए ना वैदिक सभ्यता कब स्थापित किया है ब्राह्मणों ने?
जी हम लोग को जो एकेडमिक्स में जो पढ़ाया गया है, ब्राह्मण नहीं, एकेडमिक्स में जो पढ़ाया पढ़ाया गया है उसको लेके चलते हैं ना, अभी सब लोग तो वही को लेके चल रहे हैं।
हुँ। हाँ, तो ब्राह्मणों ने पढ़ाया होगा ना? हाँ, तो ब्राह्मण ही ने पढ़ाया है ना?
क्योंकि नहीं नहीं
अरे भाई साहब आपका पूरा सिलेबस ही ब्राह्मण ने डिज़ाइन किया है। पूरा भारत में जितने प्रोफ़ेसर हैं, जितना एजुकेशन सिस्टम है, वो सारा ब्राह्मणों के कब्जे में है। एजुकेशन सिस्टम तो पूरा ब्राह्मणिकल सिस्टम है। उसमें तो हाल-फिलहाल तक कहीं-कहीं जगह पे पूरा 100 के 100% थे, 1-2 ठाकुर मुश्किल से पहुँचते थे। 1-2 स श्रीवास्तव वगैरह भी बहुत मुश्किल से दिख जाएँगे। सारे के सारे कब्ज़ा था ब्राह्मणों का। अब जाके ओबीसी वगैरह रिज़र्वेशन आया, कुछ-कुछ आया है, अभी एक भी प्रोफ़ेसर ओबीसी नहीं बन पाया। ये हालत है। आप बोल रहे हैं कि नहीं, नहीं एकेडमिक अरे एकेडमिक के नाम पर आप ब्राह्मणिकल सिस्टम कहाँ छुपा रहे हैं? आप सोच रहे हैं कि आप कह देंगे एकेडमी में ये पढ़ाया गया है तो वो छुप जाएगा कि पूरा का पूरा एनसीईआरटी का जो चेयरमैन है वो ब्राह्मण, जब से देश आज़ाद हुआ तब से ब्राह्मण ही बना वहाँ पे। जितनी इनकी सेंट्रल यूनिवर्सिटियाँ हैं, जहाँ से ये चीज़ें बनती है, सबके सब ब्राह्मण, ए टू जेड ब्राह्मण। सारा सिलेबस डिज़ाइन करने वाला ये सारी चीज़ें थोड़े छुप जाएँगी। आप कह देंगे एकेडमी में पढ़ाया गया है। सारा सिस्टम जो काम कर रहा है वो ब्राह्मण के हाथ में है। आप यहाँ नाम ले लिए एकेडमिक, उससे ब्राह्मण का काम थोड़े छुप जाएगा, नहीं छुपेगा। हाँ, तो आप बताइए ना आपको कब पढ़ाया है वैदिक काल? बताइए। कौन-सी सदी में पढ़ाया?
ब्राह्मण नहीं, वर्ल्ड इतिहास में भी यही पढ़ाया गया है, आपको पता है ना ये चीज?
अरे भाई साहब मैं आप न सब हमको पता है, आप बताइए ना आपको कब पढ़ाया गया है? सब पता है, हम सब खोल देंगे पोल।
तो विश्व इतिहास में ब्राह्मण कहाँ से आया?
हुँ। हाँ, तो वही तो पूछ रहा हूँ ना वही तो पूछ रहा हूँ मैं, आपको कब पढ़ाया गया है?
तो वही तो बता रहा हूँ ना।
कहाँ बता रहे हैं?
तो आप कब पढ़े हैं?
मैंने पूछा आपसे कब पढ़ाया गया है? आपको कब पढ़ाया गया वैदिक काल?
मैंने पूछा उसका आंसर दिया ही नहीं, आप हमसे पूछ रहे हैं।
हाँ, तो भाई साहब ऐसे नहीं चल पाएगा, फिर ज़्यादा टिस टिक नहीं पाओगे फिर। अगर हम मुझसे कुछ जानना है ना, जो पूछ रहा हूँ वो भी बताना पड़ता है। नहीं बताओगे तो टिक नहीं पाओगे फिर। बाद का कुतर्क करोगे तो नहीं टिक पाओगे। आपने मुझसे पूछा कि भैया 14वीं सदी और 11वीं सदी, मैंने कहा कि आपको बिल्कुल जवाब दूँगा। मैंने पूछ लिया कि कन्फ्यूजन आपको 11वीं सदी या 14वीं सदी में हो रहा है, तो आपको ब्राह्मण धर्म ने कब पढ़ाया है वैदिक काल, ऋग्वेद, उसका बताने में आपको शर्म आ रही है। वो भी तो एक बार बता दो ना, तब तो पता चलेगा कि 11वीं सदी का है कि 14वीं सदी का है। अब की बार आप नहीं जवाब दोगे तो नहीं टिक पाओगे फिर, समरजीत सिंह। बताएँ, कब पढ़ाया है?
सर देखिए, सर शर्म मुझको नहीं आ रही, शर्म आपको आ रही बताने में।
आपको आ आप तो फिर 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 चलो फिर निकल लो, फिर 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 निकल लो फिर।
मैं तो बता रहा हूँ कि किताबों में लिखी हुई।
किताब में लिखी है तो शर्म क्यों आ रही है बताने में? अगर किताब में लिखी है तो शर्म क्यों आ रही है बताने में? क्यों नहीं बता रहे हो कि कब पढ़ाया है? कौन-सी सदी में आया था वेद? ये बताने में इतनी शर्म आ रही है। किताबों में पढ़ाया है किताब अरे कब पढ़ाया है? ये क्यों नहीं बता रहे हो कि कब पढ़ाया है? कौन-सी सदी में आया था वेद? बताओ ज़रा मुझे। कौन-सी सदी में आया था?
ईसा से 1500 ईस्वी पूर्व, ऐसा किताबों में लिखा है।
कौन स 1500 ईस्वी पर, ऐसा किताबों में लिखा है, सबूत दिया है?
लेकिन आप क्या मानते हैं ये बताइए।
सबूत दिया है उसमें? कुछ सबूत दिया है, आर्कियोलॉजिकल कुछ एविडेंस दिया है 1500 ईसा पूर्व का?
आप किसको सबूत मानते हैं पहले ये बताइए।
मैं हर चीज़ को सबूत मानता हूँ जो सबूत के योग्य हो। हर वो चीज़ जो सबूत के योग्य हो, मैं उसको योग्य मानता हूँ, सबूत मानता हूँ मैं उसको।
तो
बताओ क्या सबूत दिया है उसका 1500 बीसी का?
आपका मतलब सबूत किस किस आर्कियोलॉजिकल सबूत होता है, लिटरेरी सोर्स होता है?
तो अरे भाई साहब क्यों रो क्यों रहे हो? मैं जब बोल दिया कि आपने उसमें क्या आपको सबूत दिया तो मुझसे क्यों पूछ रहे हो कि क्या होता है, क्या होता है? आप बताओ ना उसने क्या सबूत दिया है? भई जिसकी बात चल रही हो ना वही बात करते हैं। जब मैंने बोल दिया कि अगर आपको 1500 बीसी पढ़ाया है तो सबूत क्या दिया है? तो आपको बताओ ना कि क्या सबूत दिया है? उल्टे आप ही मुझसे पूछ रहे हो कि आप क्या सबूत मानते हो, क्या मानते हो? अरे हम कुछ भी मानते हैं, आप बताओ ना आपको क्या पढ़ाया है उसने, क्या सबूत दिया है, वो बताओ। हुँ, बताओ।
क्या बता, सुनो बता रहा हूँ, सुनो सुनो। देखो,
हुँ, बताओ।
अ, बिना बीच में टोके सुनना सीखो, पहले सुन लो, ठीक है। तो सबूत ये है उसमें।
नहीं, अब मैं मैं सुन बिल्कुल सुनूँगा, लेकिन सबूत बताओगे तब सुनूँगा मैं। बताओ क्या-क्या सबूत दिया है?
हम्म, तुम्हारे पास कंट्रोल है, बोल लो। चलो मैं बताता हूँ अभी, सुनो।
देखिए, अब ये देखिए ये बंदा जो है, ये बंदा अब तू तड़ाक पे आ गया।
सबूत
ये बंदे की जब जब भी इनकी फटती है तो ये फिर तू तड़ाक पे आ जाते हैं, तुरंत बोल बिगड़ जाते हैं। जैसे सबूत इनसे माँग लीजिए, तुरंत बोल बिगड़ते हैं क्योंकि इनके पास सबूत नहीं होता। इस बंदे ने मेरा 10 मिनट खा गया, लेकिन मैंने इससे एक ही चीज़ पूछी थी कि भैया आपके ब्राह्मण ने आपको कौन-सी सदी में वेद पढ़ा दिया है जो इतने कन्फ्यूज़ हो गए मेरे को लेके? और क्या सबूत दिया है? वो अभी तक नहीं बता पाया। अब तू तड़ाक पे आ गया ये बंदा। बोल बिगड़ने लगे तो समझ जाइए कि बंदा जो है पसीना छोड़ रहा है। चले अब इनसे सबूत भी सुन लेते हैं, फिर बोल बिगड़ेगा तो टाटा बाय बाय कर देंगे। हाँ, बताएँ समरजीत सिंह, सबूत दीजिए।
हम्म, देखो देखो सबूत ये दिया हुआ है इसमें अ, कि सबसे पहले लिटरेरी सोर्स, क्योंकि उस टाइम का आर्कियोलॉजिकल कुछ अवेलेबल नहीं है, तो जो साहित्य साहित्यिक सोर्स मिले हुए हैं उसके अकॉर्डिंगली बोला जाता है, मतलब जो।
नोट करते जाइए साथियों, साथियों नोट करते जाइए आर्कियोलॉजिकल कोई कोई सबूत नहीं मिला है, 1 नंबर।
जी जी, नोट करते जाइए। पेन और कलम।
2 नंबर अ, लिटरेरी सोर्स, 2 नंबर क्या था?
हाँ, तो लिटरेरी सोर्स है, हाँ।
लिटरेरी सोर्स ना? हाँ, तो लिटरेरी सोर्स हाँ, कब का मिला है लिटरेरी सोर्स?
तो पेन निकालिए और पहला पॉइंट लिखिए। जी जी, पेन निकालिए और पहला पॉइंट लिख लिए।
लिटरेरी सोर्स कब का मिला है?
जी जी, वही बता रहा हूँ।
हाँ, पेन निकला हुआ है, बता बताते जाओ बताते जाओ।
बीच में व्यवधान ना डालें, आप सुने कृपया।
अरे भाई साहब रो क्यों रहे हो रो क्यों रहे हो?
तो
सबूत देने में इतना पसीना क्यों छोड़ रहे हो भाई? सबूत ही तो देना है ना, पेन निकालो, ये निकालो, अरे इतने फ्रस्ट्रेट मत हो, इतने ओवर मत हो, आपको सबूत देना है, सबूत देते जाओ। आपने कहा आर्कियोलॉजिकल एविडेंस नहीं है, ठीक है भैया।
जब आर्कियोलॉजिकल एविडेंस ही नहीं है तो मामला ही खत्म हो जाता है। लेकिन अब बात आ रहा है वो लिटरेरी सोर्स। तो लिटरेरी सोर्स यानी कि लिखित प्रमाण। तो लिखित प्रमाण दो तरह के, तीन तरह के होते हैं। एक होता है कि अ, जो कागज पे लिखा गया, भोजपत्र पे लिखा गया, एक दूसरा होता है कि शिलालेखों पे लिखा गया, ऐसा होता है। तो चले देखें इनका कौन सा अ, शिलालेख मिला है वेद का। हाँ बताएं समरजीत सिंह, कौन सा लिटरेरी शिलालेख नहीं मिला है?
नहीं शिलालेख नहीं, सुनिए तो पे निकालिए, लिखिए पहला पहला पॉइंट यह है लिटरली, सुनिए ना, पहला पॉइंट लिखिए कि पहला पॉइंट लिखिए कि जो वर्णन किया गया है ऋग्वेद में भारत की भौगोलिक स्थिति का, वो भौगोलिक स्थिति जिस समय से मेल खाती।
शिलालेख नहीं मिला है, इंस्क्रिप्शन नहीं मिला है। हाँ अ, ठीक है, ठीक है, ओके, हो गया, हो गया। तो साथियों सुना आपने, इन्होंने कहा कि इसका कोई इंस्क्रिप्शन नहीं मिला है। अब ये सबूत क्या दे रहे हैं? सबूत दे रहे हैं कि ऋग्वेद में जो लिखा है, इन्होंने क्या कहा है? ऋग्वेद में जो लिखा है और जो भौगोलिक स्थिति दी है, यानी कि मैं एक डायनासोर की किताब लिखूं आज की डेट में और मैं उसमें डायनासोर की बातें लिख दूं, तो अब कोई ये कह देगा कि मेरी ये जो किताब है ना, ये आज से 16 करोड़ साल पुरानी है। मतलब आज मैंने एक डायनासोर पे किताब लिख दी, आज कितना तारीख है? 11 सितंबर 2022। इसमें मैंने एक किताब लिखी डायनासोर के बारे में, और अब मैंने ये कह दिया कि चूंकि डायनासोर अ, जो की बात इसमें आ गई है, तो इसीलिए अब ये किताब भी कितनी पुरानी हो गई? 16 करोड़ साल। क्या पॉसिबल हो सकता है 16 करोड़ साल पुरानी ये किताब हो जाए? इन्होंने कहा लिटरेरी सोर्स, और लिटरेरी ये नहीं बता रहे हैं कि वो कब लिखा गया, ये बोल रहे हैं उसमें जो लिखा गया है वो पुराना है। अरे भाई साहब, लिखा कब गया ये तो बता दो। इंस्क्रिप्शन, रॉक इंस्क्रिप्शन पे मिला नहीं। रॉक इंस्क्रिप्शन पुराने होते हैं, जैसे सम्राट अशोक के रॉक इंस्क्रिप्शन मिले जो साढ़े बाईस सौ साल, तेईस सौ साल पुराने हैं, वो सबसे पुराने हैं। तो रॉक इंस्क्रिप्शन पे इनका कुछ नहीं मिला। तो अब जो लिटरेरी सोर्स है कौन सी लिपि में लिखा हुआ मिला, जरा इनसे ये भी पूछ लेते हैं। हाँ जी, कौन सी लिपि में लिखा हुआ मिला लिटरेरी सोर्स ये ऋग्वेद? लिपि क्या है उसकी, कौन सी लिपि में लिखा हुआ मिला है?
अरे भाई सुनो, पहले तुम बीच में ना टोक देते हो, बीच में एक पॉइंट उठा के बोलते हो, पहले पूरा बात सुनो।
देखिए ये फिर फिर देखिए फिर फिर देखिए ये ये बंदा जो है फिर इसके बोल बिगड़ गए, फिर ये बंदा जो है तुम बोलना शुरू कर दिया। अभी शुरू में आप आप चल रहा था, अब ये बंदा जो है इतना फ्रस्ट्रेट हो गया है, पसीना छोड़ चुका है कि अब तुम बोल रहा है कि तुम बंद कर देते हो। ये बंदे से मैं पूछ रहा हूँ कि भैया लिटरेरी सोर्स कौन सी लिपि में लिखा हुआ मिला है जब रॉक इंस्क्रिप्शन पे नहीं मिला? तो उसमें लिखा है, अरे तो लिखा है तो किताब में तो डायनासोर की भी बातें लिखी है, तो क्या किताब हम मान लें? अब डायनासोर पे फिल्म आई थी 1998 में, तो क्या हम उसको 16 करोड़ साल पुराना मान लें? क्योंकि उस फिल्म में डायनासोर को दिखा दिया इसलिए वो फिल्म ही सो- पुरानी हो गई, वो फिल्म ही इसीलिए 16 करोड़। और वो लैंग्वेज जो प्रयोग किया गया उसमें बोलने के लिए जो हीरो हीरोइन बोल रहे थे वो क्या 16 करोड़ साल पुराने हो गए भाषा लिपि जिसमें लिखे गए हैं? कैसी बात कर रहा है भाई ये?
और इसी पे ये जो बंदा अपने को डींग हाँकता है कि बहुत पढ़ाई किए हैं, बीएड कर लिए हैं, एमएड कर लिए, बहुत ज़्यादा पढ़ाई कर लिए हैं, अब बोल बिगड़ रहे हैं। किसी भी एजुकेटेड व्यक्ति का बोल नहीं बिगड़ता है अगर एविडेंस की बात होती है तो। जब भी एविडेंस उसको देना हो, उसके पास सफिशिएंट एविडेंस हो, तो वो एविडेंस पे बात करेगा, भाई हमारे पास ये एविडेंस है, आप ये एविडेंस ले लीजिए, इस पे बात कर लीजिए। इनके पास नहीं है। अभी मैंने पूछा कौन सी लिपि में है, तो ये बोल रहा है तुम तुम तुम, अब तुम तुम कर रहा है। चले फिर से एक और मौका देते हैं, नहीं तो फिर टाटा बाय बाय कर देंगे अगर ये नहीं बताते हैं तो। भाई साहब मेरी क्वेश्चन जो है उसको ध्यान से सुन लो, उसी का आपको जवाब देना है। ये तू तड़ाके यहाँ पे चलेगी नहीं, ज़्यादा समय नहीं टिक पाओगे फिर। सवाल ये है कि आपने जिस लिटरेरी सोर्स का हवाला दिया कि इस लिटरेरी सोर्स में भौगोलिक स्थिति दी हुई है, तो मैं ये पूछना चाहता हूँ कि जो भग जिसने भी लिखा है उस बात को, कब लिखा, किस सदी में वो लिटरेचर को लिखा, किस लिपि में लिखा, बस ये मेरा सवाल है। किस सदी में लिखा और किस लिपि में लिखा, बस इसका वो ऋग्वेद को, जो आपका सबसे पुराना जो ऋग्वेद है, जिस लिटरेरी सोर्स का आप हवाला दे रहे हो, बताएँ। बताएँ समरजीत सिंह। देखें अब ये जो है, अब ये बोलेंगे ही नहीं महोदय, अब ये कोमा में चले गए। अरे भाई, हाँ बोले महोदय।
हेलो।
हाँ हाँ बोले। सवाल सुना आपने?
हेलो, सुन रहे हैं ना?
सव, सवाल आपने सुना?
हेलो।
सवाल आपने सुना कि नहीं सुना?
हाँ, मैं बोल रहा हूँ कि सुनिए।
हम्म।
हाँ मैंने सुना था, सुनिए पहले। जी जी, आप बीच में मत टोकिए मुझको। जी मैंने सुना, मैं आंसर दे दूंगा, आप शांत रहें थोड़ा सा, दो मिनट टाइम दीजिए मेरे को।
हम्म हम्म। सवाल फिर से दोहरा।
मैं आपको अपना जवाब भी एक्सप्लेन कर दूंगा और पॉइंट्स।
हाँ हाँ, स- सवाल सवाल मैं सवाल मैं दोहरा देता हूँ।
देखिए, सुनिए, पहला पहला पहली बात, पहला पहला सोर्स जो आर्कियोलॉजिकल सोर्स, मैं मैं सवाल मुझको याद है, ठीक है, मैं बता दूंगा।
हाँ, आर, अच्छा आर्कियोलॉजी। हम्म हम्म हम्म।
सुनिए, तो मैं साहित्यिक सोर्स की बात कर रहा था, उसमें आपने जैसे बताया कि डायनासोर का टाइम का अगर लिख देंगे अभी तो क्या उतना पुराना हो जाएगा, वैसे नहीं होता है।
वो छो, वो छोड़ दीजिए, वो छोड़ दीजिए। मैं साहित्यिक आपने जो बताया ऋग्वेद में जो लिखा है, मैं ये जानना चाहता हूँ कि आपका पहली बार ऋग्वेद जो लिखित है वो किस लिपि में लिखा गया और किस ईस्वी में लिखा गया, मैं ये जानना चाहता हूँ।
नहीं सर, आप मेरे पॉइंट को समझ नहीं पाए तो मैं एक्सप्लेन करूंगा ना उस पॉइंट को, आपको समझाऊंगा ना आपको, आप ना समझ है।
नहीं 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 नहीं, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, वो वो हमारा मुद्दा ही नहीं है। हमारा मुद्दा ही नहीं है। हमारा ये मुद्दा है कि आपने कहा कि भाई आर्कियोलॉजिकल एविडेंस कुछ मिला नहीं, लिटरेरी सोर्स मिला है। तो मैं ये जानना चाहता हूं कि वो लिटरेरी सोर्स पहली बार कब लिखा गया और किस लिपि में लिखा गया, बस सिंपल सा है। आप शायद इसका या तो आपके पास उत्तर नहीं है या जानबूझ के आप भाग रहे हैं इस प्रश्न से। अगर आप मेरी बात क्लियर हो गई है तो इसका उत्तर दीजिए। जिस लिटरेरी सोर्स का आप हवाला देना चाहते हैं वो लिटरेचर या वो जो किताब है कब पहली बार लिखी गई, किस सदी में लिखी गई और किस लिपि में लिखी गई, सिंपल सा सवाल है, बस इसका उत्तर देवें।
सर आपने मेरे पर इल्जाम लगाया है कि मैं गलत आंसर दे रहा हूँ आपको, तो मैं उसको सही नहीं करूँ, आप बताइए।
देखिए भाई, अरे भाई साहब, आप कोई गलत आंसर नहीं दे रहे हैं, कोई गलत आंसर नहीं दे रहे हैं। वो पब्लिक देख रही है, सुन रही है ना, वो जान जाएगी कि आप कितना गलत है कितना। आपको सफाई देने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ जो पूछा हूँ उसका उत्तर दीजिए। आप क्यों बार-बार डिबेट को खींच क्यों रहे हैं? यहाँ पे पब्लिक इतनी सारी लाइन में है, मैं आपको जितना समय दे रहा हूँ उतना ही आप डिबेट को खींच रहे हैं। ये डिबेट इतना आसान है, आपने आपको सबूत देना था, मैं सबूत से रिगार्डिंग कुछ सवाल खड़े कर रहा हूँ, उसका आपको जवाब देना है। आप इधर-उधर की बात किए जा रहे हैं, टाइम पास किए जा रहे हैं। क्या मैं ये समझूं कि आपके पास जवाब नहीं है? आप भी बाकी अन्य कॉलर्स की तरह टाल-मटोल कर रहे हैं? अगर जवाब है तो जवाब दीजिए। आपने जिस लिटरेचर का हवाला दे रहे हैं वो लिटरेचर पहली बार कब लिखा गया और किस लिपि में लिखा गया? बस इसका जवाब दीजिए।
तो मैं तो जवाब दे रहा हूँ, आप बीच में मेरे को बीच में लोक लेते हैं।
हाँ, दीजिए ना।
पहला आंसर पहला आंसर आपने घुमा फिरा के क्या बताया, डायनासोर वाले लेके गए।
नहीं, दीजिए ना आप। हुँ।
मैं कुछ और बता रहा था, आप कुछ और समझ गए।
अरे भाई, फिर आपने फिर आप देखिए देखिए फिर फिर आप जो है मुद्दे को फिर खींचने लगे। मेरा सवाल फिर से दोहराता हूँ, सवाल सुने। आपने जिस लिटरेचर का हवाला दिया वो लिटरेचर पहली बार कब लिखा गया और किस लिपि में लिखा गया? बहुत सिंपल से है, इसी का उत्तर दीजिए।
इसका उत्तर इससे पहले क्या क्वेश्चन किया था आपने, वो बताइए पहले।
तो दे, देखिए दे, तो न देखिए देखिए साथियों, ये मुझे लग रहा है कि इनके पास शायद नहीं है और ये मुझे लग रहा है कि शायद झूठ-मूठ का टाइम पास कर रहे हैं क्योंकि इनके पास कोई सबूत नहीं है।
पहले उसका क्लियर करते हैं, उसके बाद आगे बढ़ेंगे।
इनसे सिंपल सा सवाल पूछा है मैंने, बार-बार रिपीट किया है, फिर भी ये इधर-उधर भाग रहे हैं और यही वैदिकों का हाल है। ये सबसे पढ़े लिखे जो वैदिक लोग हैं, जो अपने को दावा करते हैं कि मैं सबसे ज़्यादा ज्ञानी हूँ, वेद का सबूत दूंगा, उन लोगों का ये हाल होता है। उनमें से ये एक है। इनका दावा था, ये हमेशा से दावा करते हैं कि बहुत ज़्यादा एजुकेटेड हूँ, मैंने ये ये डिग्रियां ली हैं, वो डिग्रियां ली हैं, लेकिन जैसे ही मैं सवाल कर रहा हूँ तो ये भाग रहे हैं उस सवाल से। कभी कह रहे हैं उससे पहले वाला सवाल दूंगा, उससे पहले, लेकिन इसका जवाब नहीं दे रहे हैं। जिस लिटरेचर का आप हवाला दे रहे हैं वो कब लिखा गया, पहली बार किस लिपि में लिखा गया, ये आप जवाब देंगे या नहीं देंगे समरजीत सिंह? ये लास्ट आपका प्रश्न है, बता दीजिए। इसका जवाब आप दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं, ये बताइए।
जी देता हूँ, चलिए। तो मैं जिस लिटरेचर का हवाला दे रहा हूँ इसी का जवाब दे रहा हूँ अभी, सुनिए।
बोलिए। हम्म। हम्म।
तो मैं जिस लिटरेचर की बात कर रहा हूँ उसको सबसे पहले ऐसा माना जाता है कि ईसा से 1500 वर्ष पहले लिखा गया, लेकिन किस लिपि में लिखा गया वो ज्ञात नहीं है और अभी मिला भी नहीं है वो, ठीक है। और सबसे वर्तमान जो मिलती है, क्योंकि पहले क्या होता थे, हाँ अब वही तो बता,
अच्छा, पता कैसे चला? पता कैसे पता पता कैसे चला कि 1500 साल पहले लिखा गया?
क्योंकि उस समय जो स्थितियाँ थी तो आदमी तो पास्ट में देख के या रिसर्च करके तो नहीं पता कर सकता था, जो आदमी देखता था वही लिखता था। तो वो उन लोगों ने जो जो देखा भौगोलिक स्थिति अपने आसपास, वही उन्होंने लिखा है पुस्तक में। इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि वो उतनी पुरा कम से कम उतनी पुरानी है, उससे ही पुरानी हो सकती है, लेकिन कम से कम उतनी पुरानी है वो।
मतलब कुल मिला के कुल मिला के आपने एक अनुमान यहाँ पे व्यक्त किया कि कोई 1500 साल पहले कुछ लिखा गया, हमारे पास कोई एविडेंस नहीं है, ऐसा लोग मानते हैं। ठीक है, बात खत्म हो गई। कोई एविडेंस नहीं है तो कोई उसको सबूत ही मानने की बात नहीं होती है, सिर्फ़ एक गेस है। मुद्दे पर आइए, आप जिस लिटरेचर का हवाला देने जा रहे हैं, जिसके आधार पर आप कुछ कहने जा रहे हैं, वो पहली बार कब लिखा गया? गेस की बात नहीं कर रहा हूँ मैं। भई वैसे तो हम भी बैठ के यहाँ पे कह देंगे कि डायनासोर पर बुलबुल पर बैठकर सावरकर घूमते थे, पूरे भारत में यात्रा करके आते थे। ये तो किताबों में कर्नाटका बोर्ड में आ गया ये। ऐसे थोड़ी कहानी बनती है या वैदिकों की ऐसी ही कहानी बनती है। भई आप जो है कंप्लीट जो है ये बताएँ सीधे-सीधे कि आपको जहाँ से भी ये सब वेद के लिखे हुए प्रमाण मिले हैं, पहली बार वो किसने लिखा, कहाँ से पहली बार लिखित प्रमाण मिला? अनुमान तो छोड़ दीजिए, अनुमान तो इन्होंने त्रेता युग, सतयुग पता नहीं कितने युग रच रखे हैं, उसका हम क्या करें? छोड़े उसको हटाइए। आप बताइए आपको पहली बार लिखित किसमें मिला और किस लिपि में लिखा हुआ मिला? ये इसका जवाब दीजिए। देखिए, अब ये ये ना बोलेंगे ही नहीं। हाँ, बोलिए।
मुझको सबसे पहले लिखित मिला 2003 के एडिशन में, एनसीईआरटी पब्लिकेशन में।
हाँ। ज़रा दिखाइए, दिखाइए अभी यहीं पे चेक हो जाएगी।
वो किताब तो मैंने कबाड़ी वाले को भी दे दिया, क्या से दिखाऊँगा आपको।
हाँ, तो साथियों सुना आपने? इनका इतना अ, जो है ये रिसर्च किए हैं, इतना जाँच किए हैं और ये गेस के आधार पर कि किसी ने कह दिया था कि 1500 साल पहले वेद लिख दिया गया था, उसको एविडेंस मान के उस समय से टाइम पास कर रहे थे। और बोल रहे हैं लिटरेरी एविडेंस है। पूरा दुनिया जानता है कि भारत में लिखित प्रमाण मिले हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन के और उसको आज तक नहीं पढ़ा जा सका। उसके बाद से सीधे-सीधे सम्राट अशोक के इंस्क्रिप्शन मिलते हैं जिसको अंग्रेजों ने आके पढ़ा, ब्राह्मण नहीं जानते थे उस लिपि को, गुप्त काल की लिपि नहीं जानते थे, गुप्त काल की लिपि भी फ्लीट ने आके पढ़ी भारत में। अंग्रेज आके पढ़ते हैं गुप्ता काल की लिपि। तो मौर्यंस की नहीं जानते, गुप्ता की नहीं जानते, इधर जो है 13वीं 14वीं सदी तक की नहीं जानते। वहाँ पे जो क्या नाम था उसका, तुगलक जो था, सारे ब्राह्मणों को खड़ा कर दिया कि सम्राट अशोक का जो स्तंभ है इसको एक बार पढ़ तो ले बेटा, क्या लिखा हुआ है, नहीं पढ़ पाए इसमें से कोई नहीं जानता था ये। ये बोल रहे हैं 3500 साल पहले किसी लिपि में लिख दिया, कौन सी लिपि में वो भी नहीं पता है। भौगोलिक स्थिति देख के लिख दिए।
अब मैं इतने सारे रिसर्च पेपर दिखा चुका हूँ जिसने जो साफ-साफ ये बात कहते हैं कि भाई ब्राह्मणिकल सिस्टम जो है मौर्यंस के समय में आया ही नहीं था। अभी सम्राट अशोक का ही मैंने एग्जाम्पल दिखाया कि जो शब्द वो प्रयोग किए हैं वो संस्कृत में गाली है। सेवेंथ सेंचुरी तक भी राजा जो है उस शब्द का प्रयोग करते थे, या तब भी उस शब्द का संस्कृत में, संस्कृत तब भी अस्तित्व में नहीं था, संस्कृत उसके बाद भी आया है। उसके बाद संस्कृत का इन लोगों ने ब्राह्मणीकरण किया है या जो भी किया है, तब जाके गाली गलौज भरी है। ये इनका हालत है। चले बाय बाय टाटा, जब आपके पास जवाब ही नहीं है तो आप क्या करेंगे यहाँ पे, निकले फिर। देखें दोस्तों, ये लेवल है ब्राह्मणिकल सिस्टम का। ब्राह्मणिकल सिस्टम का ये लेवल है कि इनके जो सबसे पढ़े एजुकेटेड लोग हैं वो लोग आ जाते हैं, कहीं पे कोई चीज़ पढ़ लेते हैं, लिख लेते हैं, सबूत नहीं जानते हैं कि एक बार सबूत खोज लें। बस ये ये सोचते हैं कि बस क्या हमको पढ़ा दिया गया है, वो क्या गलत पढ़ा दिया गया है? अरे भैया तो गलत ही तो पढ़ाया गया है, सबूत खोजो ना, उससे मांगो ना, आरटीआई डालो उसको, डालो उसको, पूछो ना कि वो क्या पढ़ा रहा है, कैसे पढ़ा रहा है, चाणक्य पढ़ा रहा है वो, बिना सबूत के चाणक्य को स्थापित किए पड़े हैं। तो गलत चीजें पढ़ा रहा है, आप क्वेश्चन नहीं कर रहे हो, अंधभक्त बन रहे हो। ये भी पढ़ा लिखा अंधभक्त इसको कहते हैं ना। जब आपको गलत चीजें पढ़ाई जाए और आप उस पर क्वेश्चन ना खड़े कर सको तो वो भी एक अंधभक्ति ही है। और ये उसी तरह के अंधभक्ति में ये लोग जी रहे हैं। जहां क्वेश्चन खड़ा करना है वहां नहीं। अब इनका उस सवाल का भी मैं जवाब दे देता हूं जो इन्होंने कहा था कि कभी मैं अलबरूनी के ग्यारहवीं सदी में बोलता हूं और कभी चौदहवीं पंद्रहवीं सदी में बोलता हूं। दरअसल जब भी मैंने अलबरूनी का जिक्र किया है तब मैंने साफ-साफ कहा है कि अलबरूनी एक बात कहता था कि यहाँ के जो ब्राह्मण हैं वो ये कहते हैं कि वेद जो है उसको घर में नहीं पढ़ते थे, बीवियों के सामने नहीं पढ़ते थे, और कोई भी ब्राह्मण जो है अपने बीबी तक को वेद नहीं बताता था और वो किसी को नहीं बताते थे। अलबरूनी तक खुद नहीं सुना था वेद के बारे में, केवल उसने ये सुना था कि कोई वेद है। समझ रहे हैं ना? अलबरूनी भी नहीं जानता था कि वेद में क्या लिखा हुआ है। दरअसल कोई नहीं जानता था ग्यारहवीं सदी में भी। अलबरूनी में बस ये लिखा है कि ये जो ब्राह्मण हैं इतने नौटंकीबाज होते हैं कि ये कहते हैं कि अगर कोई वेद सुन लेगा तो वैश्य, वैश्य और जो शूद्र हैं इनकी जनसंख्या देश में नब्बे प्रतिशत से अधिक थी, नब्बे पंचानवे प्रतिशत। तो इन दोनों को वेद सुनने का अधिकार नहीं था, यानी भारत के नब्बे से पंचानवे प्रतिशत जनसंख्या वेद जानती ही नहीं थी। अच्छा, दूसरा कि अपनी बीवी को नहीं सुनाते थे, तो जो दस परसेंट बचे हैं क्षत्रिय और वैश्य, नहीं क्षत्रिय और ब्राह्मण, उनकी कोई बीवी तक नहीं जानती थी, यानी पांच परसेंट जनसंख्या और काट लीजिए। अब बचे पांच परसेंट, उस पांच परसेंट में से ढाई परसेंट जो क्षत्रिय थे उनको वेद से क्या मतलब, वो सुन के ही क्या करेगा, उसका काम तो लड़ाई का है, तो उसको कोई मतलब नहीं। अब बचे जो ढाई परसेंट ब्राह्मण, उस ढाई परसेंट ब्राह्मण में से सारे ब्राह्मणों को आता नहीं था, क्योंकि अलबरूनी खुद एक बात और लिखा है कि ये तो रट्टू तोते होते थे, कुछ भी रट लेते थे, उसका अर्थ उर्थ कुछ नहीं जानते थे। वो लिखा है, ये बात लिखा है, मैंने <laughs> दिखाया है आप लोगों को। अलबरूनी पे स्ट्रीम करूंगा तो फिर से दिखाऊंगा। वो लिखता है कि ब्राह्मण रट्टू तोते की तरह बोलते हैं कि कुछ हम रट लेते हैं, लेकिन उसका अर्थ वर्थ वो नहीं जानते हैं, ऐसे ही बस रट लेते हैं। और वो ऐसा इसलिए करते थे ताकि वो त्रिपिटक जो है ना, उसकी जगह पर वेद को खड़ा कर सके। भारत में <coughs> भारत में इनको त्रिपिटक की जगह पे वेद को स्थापित करना था, इनको दिखाना था कि कोई वेद वेद है, क्योंकि त्रिपिटक जो है उस समय इनको खात्मा करके वहां पे लाना था। इन्होंने धम्मपद को खत्म करके गीता लाने का प्रयास किया। हर वो काम किए, बुद्धिस्ट के हर चीज को रिप्लेस करने की कोशिश की। ये पूरी कहानी है दोस्तों, ये कोई नहीं बताने वाला। आ क्वेश्चन खड़ा करने वाला, जिसको क्वेश्चन खड़ा करना चाहिए वो बेचारा इसी पे कंफ्यूज है। अभी बंदा को बता नहीं पा रहा था कि 1464 में पहला एक भोजपत्र का पन्ना मिला है जिस पर ऋग्वेद के सायण के कमेंट्री लिखी हुई है, सायण की, मैक्स मूलर को मिला था 1464 एडी का। ये बंदा नहीं बता पा रहा था। 1464 की एक भोजपत्र पे उठा के अब 3500 साल की कहानी गपोड़ना, ये कितनी झूठी बात है, बताइए, कितनी झूठी बात है। वेद को देख के लगता है कि आपको कि भारत की रचना है, नहीं रचना है भारत की। सारा चीज तो उसका ईरान और से मैच करता है, इधर का है ही नहीं। बोल रहे भौगोलिक स्थिति देख के लिख दिए। अरे भाई कौन सी भौगोलिक स्थिति देख लिए थे? तो ये झूठी बातें हैं दोस्तों। और चौदहवीं पंद्रहवीं सदी में लिखित रूप में पहली बार लिखा हुआ मिला। ग्यारहवीं सदी तक इन्होंने हवा फैलाना शुरू कर दिया था, क्योंकि कि त्रिपिटक के जगह पर हम कोई ये ला चुके हैं, वेद ला चुके हैं, और धम्मपद की जगह पे कोई गीता वेता ला रहे हैं, इस तरह की कुछ चर्चाएं इन्होंने शुरू की थी। बस ये छोटी सी इनकी कहानी है। इसीलिए अलबरूनी में वेद की चर्चा तो आ जाती है, लेकिन ये चर्चा नहीं आती है लिखी। वो लिखता भी है कि आज तक कोई नहीं लिखा है, क्योंकि वो डरते हैं कि कहीं लिखेंगे तो गलती हो जाएगा। अरे भाई तुम लोग फिर किस बात के विद्वान थे? एक ब्राह्मण किस बात का विद्वान था जो इसी बात से डरता था कि वो वेद लिख देगा तो गलती हो जाएगी, और आज तक नहीं लिखा था, अलबरूनी तक नहीं लिखा था ग्यारहवीं सदी तक। इससे पता चलता है इनका वेद अस्तित्व में ही नहीं था, ये झूठा प्रोपोगेट कर रहे थे, फर्जी चीज है। अच्छा, इसके बाद से जो है आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पे पर्व आए हुए हैं, इनको ऐड कर लेता हूँ, लेकिन पर्व जी जरा एक मिनट रुके। राम भाई जी ने यहाँ पे लिखा है, देश का प्रधानमंत्री विदेश में जाकर बताते हैं कि मैं बुद्ध की धरती से आया हूँ, लेकिन लोग नहीं मानते। मजबूरी है ना, देश में वहाँ पे नहीं बताएँगे। ये सदगु-, sadguru जो था, ये इसकी हिम्मत है कि बुद्ध की बुराई कर दे विदेश में? नहीं करेगा। जानता है कि पब्लिक जो है उसको इसीलिए सुनने आ रही है क्योंकि बुद्ध की दो चार तारीफ करता है, धीरे से शिव का प्रोपेगेंडा करता है। इनमें से किसी की भी जो है ना, ये चीज समझिएगा, ये सब लोग बुद्ध के नाम पर विदेश में खेलते हैं। सुनील कास्ट जो है लिखते हैं, सर सॉरी I late, जय भीम। जी जय भीम आपको। और इसके बाद से एक्स यू वी डब्ल्यू एडिटर जो है ये लिखते हैं, सर मुझे पीडीएफ दे दो जो आपके पास बुक्स है प्लीज़। अरे मेरे पास बुक्स जो है उसकी पीडीएफ आपको कैसे मिलेगी, ठीक है ना। इसके लिए जो है आप लोग, अच्छा मैं करूँगा, या तो इसकी वेबसाइट वगैरह बनेगी तभी आप लोगों को कुछ चीज़ें मिल सकेगी, नहीं तो बुक जो मैं सजेस्ट करता हूँ ना वो लोग आप लोग अरेंज कर लिया करें। अपने लेखकों को थोड़ा सा फायदा भी तो होना चाहिए ना, इतनी मेहनत से लेखक लिखते हैं, उनकी किताबें नहीं बिकेगी, किताबें बिकेंगी तो थोड़ा और प्रोत्साहित होंगे और चीज़ें नई रिसर्च करके लिखेंगे ना। अच्छा, मिस्टर इंडिया यहाँ पे लिखते हैं, please like share and subscribe the channel, जय भीम। जी बहुत शुक्रिया आपका मिस्टर इंडिया। और इसके बाद यहाँ पे सागर शाह जी ने लिखा है, सर प्लीज़ प्रोवाइड लिंक, जय भीम नमो बुद्धाय। अच्छा सागर शाह जी, पिछले बार भी आपका, आप शायद आए भी थे कुछ देर, मैं देख नहीं पाया था, पर आप आ जाइए, मैंने लिंक शेयर कर दिया है अगर आप हमें सुन पा रहे हो तो। और इसके बाद से यहाँ पे फनी रोहन जी का सुपर स्टिकर आया है, शुक्रिया आपका फनी रोहन जी। सुनील कास्ट लिखते हैं, आपका टाइम बहुत मूल्यवान है, फालतू लोगों को हटाओ। अच्छा जी, बिल्कुल सही कहा आपने। प्रभाकर जाधव लिखते हैं, एस जे सर आपके काम को सलाम, धन्यवाद सर, जय अ, सर जय भारत। जी आपको भी जय भारत। और मदन गोपाल यहाँ पे लिखते हैं, इधर उधर की बात ना कर या बता गुलिस्ता क्यों लूटा। अच्छा जी, <laughs> वो उसके कॉलर के लिए कह रहे हैं, लेकिन वो कॉलर तो भगोड़ा ही है। अ, जेम्स मार्स लिखते हैं, बुद्ध से बुद्धि से बुद्धिमान से बुद्धिमत्ता। हाँ, वो शब्द ही बुद्ध से बुद्धि बना है, बुद्धि शब्द जो है उन्हीं से ही बना है। हेमंत कुमार लिखते हैं, सर मत रुलाए बेचारे टुन्नी को, जय विज्ञान जय भारत। हाँ, अब वो क्या करे बेचारा, जा जाते हैं जबरदस्ती, ठीक है ना। अच्छा, यहाँ पे ऋषिकेश गौतम जी लिखते हैं, जय भीम सर, आप कैसे हैं? जी ठीक हैं ऋषिकेश जी। तो चलें देखें, सागर शाह आए हुए हैं, ये दो तीन बार से आ रहे हैं, इनसे बात नहीं हो पा रही थी। अच्छा पर्व, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, पर्व जी को मैंने जोड़ रखा था, पहले इनसे थोड़ी बात कर लेता हूँ फिर।
हेलो।
हाँ पर्व जी बताएँ क्या कहना चाहते हैं।
सबसे पहले तो जय भीम सर, होप ऑडिबल।
हाँ हाँ जी, जय भीम, you are audible या।
हाँ एक चीज अ, मैं जानना चाहूँगा, स्पेशली जो ये ऑरा जो बोला जाता है एक्चुअली, जो अपना ये sadguru हैं या एक टर्मिनोलॉजी है रेकी, तो उसमें एक एनर्जी के प्रवाह को माना जाता है और sadguru की जो इनर इंजीनियरिंग की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं शायद वो ध्यान और कंसंट्रेशन की बात करते होंगे, क्योंकि मैंने उनके उनको कभी फॉलो नहीं किया, बट कुछ जो बीच में उनके बारे में इनर इंजीनियरिंग जो पब्लिकली मतलब वो देखने को मिलता है, तो वो जो इंजन इनर इंजीनियरिंग अगर आपको समय मिला हो उनको थोड़ा स्टडी करने के लिए, तो क्या ये बुद्ध मार्ग में या you know उस समय में कुछ ऐसे पैरेलल्स हैं जो कि हम लोग कह सकते हैं कि ये एक्चुअल में फायदेमंद हैं, अ, मतलब ध्यान लगाना या मतलब कंसंट्रेशन बढ़ाना, और ये वहां से पैरेलल ड्रॉ करके इन लोगों ने अपने नाम दे दिए गए हैं, तो आपका क्या कहना है उस बारे
अ, देखें पर्व जी, भारत में जो मेडिटेशन की जो प्रणाली आई है वो बुद्ध मार्ग से ही आई है। मेडिटेशन, विपश्यना और बाद में तो इसकी टाइप बढ़ती गई है। जितने भी इसके आगे जैसे जैसे अरहतों ने जो जो चीज़ें खोज की वो सारी चीज़ें इसमें ऐड होती गई। इन लोगों ने तो बैठे बिठाए बुद्ध मार्ग का ही उठ के ब्राह्मणीकरण तो बस किया है ना, और कुछ थोड़े किया है।
में? ओके ओके तो मैं एक चीज़ जो मुझे <clears throat> verbally सुनने को मिली थी वो कहीं गूगल पे करने को भी मिल रही है कि जिसमें लॉर्ड बुद्धा के ऑरा को लगभग 3500 किलोमीटर माना जाता है कि मतलब जो उनकी वाइब्स हैं वो अ, मतलब उनको साढ़े तीन किलोमीटर तक उनको उनकी वाइब्स को फील करा जा सकता था। तो ये क्या ब्राह्मणिकल कन्वर्जन है उनका या ऐसा कुछ आर्कियोलॉजिकल एविडेंस वगैरह कुछ ऐसा भी मिलता है कि कहीं लिखा हुआ पाया जाता है?
देखें, ये ब्राह्मणिकल सिस्टम जो है इसने बुद्ध मार्ग को धर के गाली देना शुरू किया नाइन्थ सेंचुरी से। इसके जितने भी लेखक हैं सबने धर धर के गाली दी है। तो जब ये जरा सोचें, जो लोग बुद्ध मार्ग को गाली दे रहे थे और उसी में से कुछ जो है बुद्ध का, बुद्ध के, अ, स्तूपों को, तो थेरवादी थे, उनके स्तूपों को लिंग कहना शुरू किए और कुछ ने बुद्ध की जो मूर्तियां थी उसको विष्णु का अवतार कहना शुरू किया।
हम्म,
तो बुद्ध को इन्होंने अपना बिजनेस के लिए इस्तेमाल किया, चाहे वो थेरवाद हो और चाहे वो महायान का हो, दोनों को इस्तेमाल किया और जहां मन पड़ा वहां धर धर के गाली भी दी।
हाँ राइट राइट
तो इससे आप एक चीज समझ सकते हैं कि इनको चमत्कार भी दिखाना था। अब पब्लिक जो है किसी को सुनना नहीं चाहती थी, वो सिर्फ बुद्ध को सुनना चाहती थी।
पब्लिक जो है, पूरा विश्व जो है बुद्ध के नाम पर संगठित था ना। पूरे चीन से लेकर जापान ये सब बुद्ध के नाम पर, तो सब लोग बुद्ध को जाना, तो इनको हर चीज में बुद्ध का सहारा लेना पड़ा।
करेक्ट।
इनको चमत्कार भी दिखाना था, बुद्ध मार्ग में तो चमत्कार है नहीं। वो तो बोल रहे हैं कि कोई लिखित बात, मेरी भी बात मत मान लो तुम तर्क पर। आ कुछ लोग आ रहे हैं त्रिपिटक दिखा रहे हैं कि देखो त्रिपिटक में, अरे बेवकूफो हो तो बुद्ध कह रहे हैं कि मेरी भी बात मत, बात मत मानो अगर तुम्हारे तर्क और बुद्धि पर खरी नहीं उतर रही तो। तो यहाँ से एक चीज हमें समझना होगा कि ये सारा ब्राह्मणिकल सिस्टम ने अपना चमत्कार भी दिखाने के लिए बुद्ध का नाम इस्तेमाल किया बाद में, कि बुद्ध में बुद्ध तो ऐसी कहते थे, बुद्ध के दांत इतने बड़े थे, बुद्ध के हाथ इतने बड़े थे, बुद्ध जन्म लेते सात पैर चले।
हम्म
ये सारा काम 14वीं 15वीं सदी में ब्राह्मण ने किया है, ब्राह्मणिकल सिस्टम ने किया है। पूरा चमत्कारिक रूप जो बुद्ध का आया है, ये पूरा 14वीं 15वीं सदी में प- ब्राह्मणों ने खड़ा किया ताकि इनके लोग चमत्कार को मानना सीख जाएं।
हम्म,
जब चमत्कार मानना सीख जाएंगे तो हम तो आसानी से अपने जाल में फंसा लेंगे। अंग्रेजों वाला हाल, भारत में कोई चाय पीता नहीं था, अंग्रेजों ने फ्री में चाय पिलाया, एक बार लत लगी तो चाय बिकने लगा। ब्राह्मणों ने यही किया, बुद्ध के नाम पर पहले चमत्कार परोसा कि बुद्ध तो चमत्कारिक हैं, और चमत्कारिक कार्य करते करते फिर जैसे ही लोग चमत्कार और अंधविश्वास में फंसे, खंड में फंसे, तो उसने सट दे अपने ब्राह्मण धर्म में घुसेड़ लिया। ये हुआ है, पूरा प्रोसीजर है ना इसका, एक एक करके। अब लोग उठाते हैं उसी का रेफरेंस उठा के, उसी का रेफरेंस उठा के लोग आ जाते हैं कि भाई इसमें क्या ये चीजें जुड़ी हैं, तो भैया वो ब्राह्मण का किया हुआ काम है, ब्राह्मण का ही किया हुआ काम है ना वो।
ठीक है सर। हम्म
जी ओके प्रभु जी।
हम्म, हाँ, thank you sir, thank you. जय भीम।
हाँ ओके, थैंक यू। हम्म, अच्छा, सागर शाह जी आए हुए हैं, इनको मैं जोड़ लेता हूँ। हाँ सागर जी बताएं क्या कहना चाहते हैं।
जी, जय भीम, नमो बुद्धाय सर।
हाँ हाँ, जय भीम, नमो बुद्धाय। जी।
अ, जी सर, मेरा एक सवाल था कि ये जब आप बोलते हो कि ब्राह्मण्स बाद में आए, राइट, आफ्टर बुद्धा, तो सर ये जब मतलब ऐसा बहुत मि- सुनने में मिलता है कि ब्राह्मण्स बहुत क्रिटिसाइज करते थे, तो सर ब्राह्मण्स तो मतलब एग्जिस्ट भी करते थे वो टाइम पे?
हम्म हम्म। नहीं नहीं, ब्राह्मण कोई, ब्राह्मण की टकराहट ही नहीं है बुद्ध से। बुद्ध से आपको लगता है बुद्ध से ब्राह्मण की टकराहट होती है, उनकी प्रजाति बच जाती। भाई बुद्ध से जिनकी टकराहट हुई उन सारी प्रजातियां खत्म हो गई, आजीविकों की प्रजाति बची, सब उनमें सम्मिलित हो गए। मेखल गोस्वाल से लेकर निगंठनाथ पूत तक जो लोग हैं सब के सब इनके अनुयायी थे। पूरे ए टू जेड 16-17 जितने भी ब्रांच थे सारे के सारे इनके अनुयायी थे। आप सेवेंथ सेंचुरी में, सेवेंथ सेंचुरी की आप बाणभट्ट की किताब पढ़ लीजिए। बाणभट्ट जो हर्षचरित, हर्षचरित लिखा है, जो हर्षवर्धन सम्राट हर्षवर्धन सेवेंथ सेंचुरी के जो राजा थे उनके बारे में लिखा है, उस, उस बाणभट्ट को भी ये लोग कह देते हैं कि वो भी ब्राह्मण था। उसकी किताब को इन लोगों ने संस्कृत में लिख दिया है, कहते हैं कि संस्कृत में लिखता था, लेकिन वो बंदा क्या लिख रहा है, देवानप्रिय हर्ष, अ, हर्षचरित। अब वो बुद्ध की तारीफ कर रहा है, वो पराशर भिक्षु को बता रहा है कि ये सारे बुद्धिस्ट भिक्षु थे।
वो बोल रहा है कि उनके आश्रम में, उनके महाविहार में 16, 17, 18 तरह के लोग प्रजाति जाते थे और वो हटा 18 में से सबका नाम लेता है कि उस समय ये प्रजाति थी, ये थी, ये सब के सब बुद्धिस्ट से शिक्षा लेते थे। भागवत धर्म से लेकर ये धर्म से लेकर सारे के सारे लोग जो हैं वो उन्हीं को बुद्धिस्ट से ही शिक्षा लेते थे। अब बुद्धिस्ट के ही वो ब्रांच थे, वो अपनी किताब में लिखता है। अब जरा सोचिए वो जो जो पराशर जो गोत्र ब्राह्मण बना के घूम रहे हैं, उस पराशर को भी उसने पराशर भिक्खु लिखा। तो ये चीजें जो है ना, हाँ, वो पराशर देखिए आप जा चले जाइए ना ब्राह्मणों में, इन लोगों में कहेंगे पराशर हमारा गोत्र है, लेकिन बाणभट्ट की किताब सेवन सेंचुरी का पढ़िएगा, जो महायानी बुद्धिस्ट है, वो कहता है कि ये सारे बुद्धिस्ट भिक्षु थे और राजा हर्षवर्धन जो हैं उनकी बहन जो है वहीं खोजते हुए वहीं पहुँचे थे।
हाँ।
और वो पूरा लिखा है कहानी कि इनके आश्रम में कहाँ-कहाँ से, महाविहार में कहाँ-कहाँ से लोग पढ़ने आते थे, क्या-क्या चीजें, इस पर मैंने स्ट्रीम भी कर रखी है। ये बातें कोई नहीं बताने वाला है, इसलिए नहीं बताएँगे कि पोल खुल जाएगी कि इनके सारे जिसको ये गोत्र बना के घूम रहे हैं, जिसको ऋषि बना के, वो सब के सब बुद्धिस्ट भिक्षु थे। इनके पास अपना एक नाम तक नहीं है, ये नाम तक जो है बुद्धिस्टों का चुराए हुए हैं। अभी आज से एक साल पहले तक ये लोग क्या कहते थे कि अरे तुम लोगों का ये जो नाम है ना, ये नाम भी तुम लोगों ने हिंदुओं से लिया है। अब जब इनकी पोल खुल गई है, पूरी दुनिया को पता चल गया है कि इन्हीं लोगों ने अपना पूरा नाम जो है बौद्धों से चुरा के लिया है। इनका राम जातक कथा से चोरी है, इनका कृष्ण वासुदेव जो है जातक कथा से चोरी है, हर नाम इनका चोरी है बौद्धों से।
हाँ।
इनके देवता तक चोरी हैं बौद्धों से।
सर वो उनका सिंबल ही चोरी है, ओम माड़ी पंदव।
हाँ, हाँ, वो भी चोरी है। <laughs> तो ये पूरा का पूरा जो है ना चोरी है।
वो
और जिसको ये बता रहे हैं ना कि ये ब्राह्मण है, दरअसल वो सारे के सारे बौद्ध भिक्षु थे। अब वो चूँकि इन्होंने जाति बना ली बाद में 9वीं 10वीं सदी के बाद में, इन अब उसी को ये अपना गोत्र बना लिए हैं। अब इसीलिए ये क्या करते हैं, चाल खेलते हैं, कहेंगे कि आज की डेट में ये हमारा गोत्र है ना, तो इसका मतलब ये हमारे ऋषि थे। लेकिन इतिहास पढ़िएगा, एविडेंस पढ़िएगा, तो सारे के सारे बुद्धिस्ट भिक्षु थे। समझ रहे हैं? वो सारे के सारे बुद्धिस्ट भिक्षु थे। ये उसी तरह से है जैसे जो मुहम्मद थे, उन्होंने क्या किया, ईसा को क्या किया था, ईसा को कहा कि भाई वो भी हमारे नबी थे, कहा ना उन्होंने, ईसा भी हमारे नबी थे, मूसा भी हमारे नबी थे, सबको, लेकिन वो तो ईसाई थे।
हम्म।
ईसा तो ईसाई मतलब वो अलग थे, मूसा अलग थे, लेकिन जो बाद में आया उसने सबको अपना बता दिया।
हाँ वो हाँ
तो ब्राह्मण ने यही किया है, सारे बौद्ध भिक्षुओं को अपना ऋषि बता दिया, ये हमारे ऋषि थे, ऋषि थे।
मतलब जैसे सर वो प्रॉफेट मोहम्मद ने बोला कि सारे ये सब प्रॉफिट ही थे, सेम सिनारियो यहाँ क्रिएट किया गया है, राइट?
लेकिन हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, यही किया गया है।
हाँ हाँ, ओके ओके। और सर दूसरा ये था क्वेश्चन, मैं एक और लास्ट क्वेश्चन है सर, इसके बाद सिर्फ एक छोटी सी बात रखनी थी अ, कि सर जो अ, जैसे कि जो ज्योतिषी है, मतलब जब अ, बुद्धा पैदा होने वाले थे तो वो सपना आया था उनमें, वो सब बातें सही है क्या मतलब?
हुँ। नहीं, वो सारी झूठी बातें हैं। वो पूरी की पूरी झूठी बातें हैं। वो जिस किताब से हवाला देते हैं, वो किताब ही संस्कृत में है।
बराबर बराबर, मतलब वो जो पूरा ये बात है कि अ, ये
समझ रहे हैं? हाँ, हाँ, हाँ। ये देखें, ये ये महायान मैं आपको बताता हूँ, महायान बुद्ध के 300-400 साल बाद आया। फिर इसने जो है अपनी नई-नई कहानियाँ बनानी शुरू की बुद्ध का। ये शिल्प कला में बनाता था, शिल्प कला में। इसके जो राजा हुए ये शिल्प कला बनाते थे। इसी में से एक हुए थे ये अ, अश्वघोष। तो अश्वघोष जो थे वैसे तो वो सर्वस्तिवादी थे, लेकिन महायान में वो शामिल हो गए थे, दोनों का ट्रेस मिलता है। तो इन्होंने काव्य लिखा, काव्य में उन्होंने ये भी लिख दिया कि इस काव्य में मैंने बहुत कुछ इमेजिन किया है खुद से, क्योंकि वो बुद्ध के बहुत समय बाद लिखे थे, बुद्ध से कम से कम 700-800 साल बाद लिखे थे। तो उन्होंने इमेजिन करके लिखा। उसमें उन्होंने क्या कह दिया कि उस समय जो हाथी होता था ना, हाथी बहुत ही अ अ, पवित्र माना जाता है। आज भी देखिएगा पूरे भारत में ये जितने हिंदू बने घूम रहे हैं, सब हाथी की पूजा, गणेश की पूजा करते पाए जाएँगे। इनको ये पता नहीं है कि वो आज का इनका नहीं है, बल्कि वो बुद्धिस्टों का है। बुद्धिस्ट में ही पवित्र माना जाता था हाथी और उसी से चोरी करके ये लोग काम वही कर रहे हैं, जनता वही काम कर रही है, बस ब्राह्मण वहाँ बुद्ध की जगह ब्राह्मण बैठ गया है, बुद्धिस्ट की जगह, और उन रेशनैलिटी की जगह पाखंड और कर्मकांड आ गया है, बस यही हुआ है।
हाँ, क्योंकि सर मैं तो सोचता हूँ अगर बुद्धा ऐसा बोलते थे कि ये मेरी बातें खुद क्वेश्चन करो, तार्किक बनो, तो मेरे को कभी भी नहीं लगता है कि ये सब हो सकता है।
हुँ, हुँ। हाँ, हाँ, हाँ।
यही मतलब कि
हाँ, तो उसमें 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 ना उसने दिखाया महायानी ने जब वो अपनी महाकाव्य लिखा 700-800 साल बाद, उसमें वो क्या दिखाया कि अपने महाकाव्य को अच्छा बनाने के लिए, अच्छा दिखाने के लिए कि जो रानी थी उनको सपना आया, सपने में उन्होंने अपना पवित्र कमल का फूल देखा, चूँकि कमल के फूल पर ये लोग सारी चित्रकला बनाते थे, तो कमल का उसने वर्णन किया। फिर दूसरा वर्णन किया कि उसमें एक हाथी, सफ़ेद हाथी भी आया आता हुआ सपने में दिखा। तो ये तो पूरा हिस्टोरिक प्रमाण है, पूरी दुनिया में प्रमाण है कि जितनी भी जो महिलाएँ होती हैं, वो सपने देखती हैं और चर्चा करती हैं कि आज मैंने सपने में ये देखा, वो देखा। तो वो सपने की वहाँ पे बात थी कि वो देखा, तो इस तरह की बातें हैं सपने देखने लेकिन लोग क्या जोड़ते हैं कि भई उन्होंने सपना देख लिया, तो उसके बाद से ये हो गया, वो हो गया। अरे ऐसे थोड़ा ही होता है, सपना मतलब सपना होता है। सपना मतलब नाइटमेयर आते हैं।
हाँ और चलो देख।
सपना नाइटमेयर आते हैं, सबके आते हैं, जो कह रहा है उसकी माँ को भी सपने आए होंगे, जब वो बच्चा पेट में होगा ना तो उसकी माँ को भी नाइटमेयर आया होगा। जो भी प्रेग्नेंट महिला होती हैं, उनको सपने आते हैं, ये तो यूनिवर्सल ट्रुथ है।
तो सपने आने से वो बच्चे पैदा होने से क्या रिलेशन है?
जी सर
<laughs> जी।
हाँ। और सर कोई नहीं, thank you बाकी डाउट्स क्लियर करने के लिए।
हाँ।
और सर दूसरा मैं ये बोल रहा था कि आपने एक्चुअली वो रील देखा मैंने जो भेजा था, मतलब मैंने मेरा नाम नहीं था, आ, मतलब उसका उसमें सीन आया है, शायद आपने देखा हो तो, क्योंकि उसमें ऐसा था कि सब मतलब दुनिया के सारे नास्तिक एज ब्रदरहुड रहते हैं, हमारे लिए कोई बाउंड्रीज नहीं है, हम पाकिस्तानी हो, अमेरिकन हो या डच हो, फ्रेंच हो, सारे एथिस्ट सब लोग साथ में है।
जी। हुँ, हुँ।
बहुत अच्छी रील बनाई थी उसमें, मतलब मैंने आपको शेयर किया था, शायद आपने देखा हो तो। अ, मेरी इंस्टा आईडी ट्रूथ ऑलवेज से आया था शायद।
अच्छा ओके, अगर नहीं देखा होऊँगा तो मैं इसको देख लूँगा और आपका अ, बहुत-बहुत शुक्रिया आपका आने के लिए, ठीक है ना?
जी जी, okay okay, thank you sir, thank you, good night sir.
चलिए। hmm. ठीक। Okay, okay, good night. तो आज जो है अ, काफ़ी समय भी हो गया है और मेरे ख्याल से क्या और कॉलर को लेना चाहिए? अच्छा, एक आध कॉलर ले ही लेते हैं यहाँ पे। वीर बहादुर आए हुए हैं, इनसे दो बातें लेते हैं। हाँ जी, वीर बहादुर जी बताएँ क्या कहना चाहते हैं? और वीर बहादुर जी से पहले यहाँ पे कुछ सुपर चैट्स आए हैं। मिस्टर इंडिया लिखते हैं, सर आपने दिखा दिया कि एजुकेशन की ताकत क्या है। जी शुक्रिया आपका मिस्टर इंडिया। पंकज ढोरे जी लिखते हैं, सर समस्या यह है कि हम लोग जब स्कूल में पढ़ते थे तब यह समझाया ही नहीं गया कि सबूत होता क्या है। मैं सभी को कहना चाहूँगा कि देखें डॉकिंस की सेल्फिश जीन पढ़ें, बहुत कुछ समझ आएगा। जी ओके, अ, पंकज ढोरे जी। और फिर यहाँ पे ऋषिकेश गौतम लिखते हैं, बाबा साहब को गणेश बना दिए, ये गलत है या सही बताएँ? बिल्कुल गलत है, नहीं बनाना चाहिए ना भाई। हमारी सिविलाइजेशन लॉस्ट थी, पहले हमारे पूर्वज जैसे भी शिल्प कला बनाते थे, लेकिन आज की डेट में अगर कोई ऐसा कर रहा है तो हम उन्हीं उसी से फाइट कर रहे हैं और वही चीज़ ढोएंगे तो फाइट कैसे होगी फिर। मिस्टर इंडिया लिखते हैं, सर कभी महान अशोक की मुलाकात बुद्ध से हुई थी? नहीं जी नहीं, कैसे होगी, दोनों के बीच में सौ साल का अंतर है ना, दोनों के टाइमलाइन में सौ साल का अंतर है। अच्छा, एन आर मेघवाल जो हैं वो लिख रहे हैं, हिंदू की आवाज़ के अनुसार हिंदू मूर्तियां बिजनेस है फिर भी जायज है, पर ऐतिहासिक तथ्यों के लिए बुद्धिज्म की बात न करो, इससे हिंदू धंधे की हानि होती है। नहीं, वो दरअसल वो ब्राह्मण था, वो वो जो हिंदू आवाज़ बन के आया था उसको मैंने अभी देखा इसमें प्राइवेट चैट में बहुत म-, मतलब माँ बहन की गाली दे रहा है ये, ये नास्तिकों को माँ बहन की गाली दे रहा है। और वो यहाँ पे आके बता रहा था ना कि आप लोग ईर्ष्या फैलाते हैं, दरअसल वो ब्राह्मण था और वो खुद ही ईर्ष्या फैला रहा था।
ये दरअसल ये ट्रोल होते हैं। ये ट्रोल आके यहाँ पे अ, सामने आके ऐसे दिखाएँगे कि ये बड़ा अच्छा सा कुछ है, और जैसे ही इनके आप पढ़ोगे ना, कमेंट पढ़ोगे, यहाँ पे आप प्राइवेट चैट में अगर आप लोग देख रहे होते या जो लोग भी देखे होंगे वो देखे होंगे हिंदू की आवाज़ नाम से जितनी भी, अ, गा-, कितनी गंदी गंदी गालियाँ यहाँ पे दिए जा रहा था। तो इनके ये चेहरे हैं, ब्राह्मण का दरअसल यही चेहरा है, ठीक है ना। ब्राह्मण जो है इसका यही चेहरा है, ये हिंदू की आवाज़। चले अब यहाँ पे और एक मिनट, यहाँ पे और कौन आए हैं? हाँ, यहाँ पे वर्ल्ड ऑफ मोरालिटी जो है ये यहाँ पे लिख रहे हैं, SJ sir voice is the power of truth that is helping everyone understand our own true culture, our own civilization, this is what we all should be proud of, thank you so much for your efforts. जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका वर्ल्ड ऑफ मोरालिटी जी। हाँ बताएं वीर बहादुर जी, क्या कहना चाहते हैं?
सर मुझे एक ये पूछना था कि जो क्षत्रिय हैं ये मतलब ये वास्तव में कौन थे? मतलब हम लोगों के बीच में तो जैसे ब्राह्मण तो ईरानी और इराक वगैरह से आए हुए कुछ लोग थे, तो ये क्षत्रिय कौन थे? ये हम ही लोगों के मतलब मूल निवासी थे कि ये भी वहीं के ही मतलब पार्ट के ही लोग थे?
अ, देखें वीर बहादुर जी, जब भी आप किसी भी देश में जाएंगे तो उस देश पे जब आप जाएंगे ना, तो उस देश के जो जवान होंगे, जो जवान लड़के होंगे, वो क्या करेंगे आपको आ, मतलब आपको <coughs> वो करेंगे, अ, विरोध करेंगे। मतलब आप जब उनकी चीज़ों को हड़पने जाएंगे तो वहाँ के जो जवान लड़के होंगे वो खड़े हो जाएंगे कि अरे भैया मेरे एरिया में कैसे घुस रहा है, तू मेरे एरिया में कैसे घुस रहा है, यहाँ कैसे कब्जा करेगा। वो लड़ेंगे, फाइट करेंगे। जब उन्हें ऐसा पता चलेगा कि उनके घर की महिलाओं को या उनकी जमीन जायदाद पर, अ, खतरा हो सकता है, तो सारे जवान लड़के जो उस मोहल्ले गांव के होंगे वो सब लड़ने को तैयार हो जाएंगे। तो हर दुनिया में यही होता है। यहाँ पे जब ब्राह्मण कायर बन गए, जब इन्होंने जब देश को गुलाम बनवा दिया, अब कोई लड़ने को बचा नहीं, तो इन्होंने एक फर्जी टर्म ईजाद किया कि हम छतरी हैं, मतलब यहाँ के लोग कुछ छतरी हैं। ये पूरा वर्चुअल इसने खड़ा किया। जब देश के लोगों को इसने मरवा दिया, यहाँ के सारे जो लड़ने वाले लड़ाके लोग थे मरवा दिया, तो इसने एक फर्जी टर्म इस्तेमाल किया छतरी का, और उसके बाद से प्रचार करने लगा कि ये छतरी होता है, जो छतरी सारे मर गए। अरे कब मरे थे, कब मरे थे? कौनों सीधे सीधे के मरवा दिया था मिलके। जब मरवा दिया था तो कोई बचा नहीं, तो जब बचा नहीं तो इसने क्या लिख दिया कि उनसे जो बच, जो, अ, जब, अ, वो महाभारत में लिखा तो है, आदि पर्व में दिखाया है मैंने।
जी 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 जी।
वो हाँ, कि ग-, गर्भवती करवाया सारे छत्री छतरानियों को ब्राह्मण ने, सब उसके पास दौड़ के गई कि भैया हमें जो है गर्भवती कर दो, बच्चा पैदा करना है। तब उससे जो बच्चा पैदा <laughs> हुए हैं तब जाके जो है छतरी आया। ये इसने लिख रखा है, इतनी गंदी संदी बातें लिखा है।
नहीं तो सर जैसे ये ब्राह्मणों ने जिनको बना रखा है ये वास्तव में मतलब कौन है?
तो
ये मतलब मूल निवासी ही हैं कि
हाँ, तो हम हम यही यही नहीं, ये चीज़ हमें समझना पड़ेगा कि ब्राह्मण ने एक वर्चुअल सिस्टम खड़ा किया।
ये भी ब्राह्मण।
उसने अपनी वर्ण व्यवस्था के लिए फर्जी चीज़ खड़ा की ना। दरअसल हर देश के जो लड़ाके होते हैं, हर मोहल्ले में लड़ाके मिलेंगे। आप किसी गाँव में चले जाओ, किसी गाँव में जाओगे या जब गाँव के लड़के को उस घर का जो मर्द होगा वो तो लड़ने आएगा ना जब उसको खतरा महसूस होगा। अपने ज़मीन पे, अपने अ, जर पे या महिला पे जब भी खतरा महसूस तो वो लड़ने जाएगा।
जी
तो वही तो छ उसी को इन्होंने क्या कहा कि जो लड़ने जाएगा वो क्षत्रिय होगा। समझ रहे हैं?
जी जी जी
जो लड़ने जाएगा क्षत्रिय होगा। इसका ये मतलब था कि भारत के मूल निवासियों को लड़ने ही नहीं देंगे, तुमको हम हथियार ही नहीं देंगे या तुमको गुलाम बनवाएँगे मुगलों का, ताकि हम अपनी इस वर्चुअल वो जो अ, ब्राह्मणिकल सिस्टम उसको खड़ा कर सकें। इसको अच्छे से समझने की ज़रूरत है।
जी।
आपको शूद्र कहने का क्या मतलब है कि तुमको हम लड़ने ही नहीं देंगे, जिसको हम बुलाए हैं ना वही राजा बनेगा, तुमको लड़ने नहीं देंगे, ये इसका मतलब था। लोगों ने क्या समझा कि क्षत्रिय जो है वो लड़ने जाएगा। अरे नहीं भाई साहब, वो रोक रहा था कि देश की 85-90% जो जनसंख्या है तुमको लड़ने ही नहीं देंगे, तुमको बस गुलाम बन जाना है। ये इसका मतलब था। तो ठीक है, वीर बहादुर जी।
तो थोड़ा सा सर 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 थोड़ा सा एक और क्वेश्चन था मुझे।
हाँ, हाँ, बोलिए।
जैसे ही इनके वर्ण व्यवस्था में जो है ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र चार अ, इन्होंने पार्ट कर रखा है, ये एस सी एस टी का भी इन्होंने इजाद कर दिया इसमें।
हुँ। हुँ। एससी-एसटी का इजाद देखें कैसे हुआ है, धीरे-धीरे हुआ है ना। जब अच्छा ये बताइए आप कि आप जो है किसी के दूसरे का ज़मीन छीन लेंगे, किसी दूसरे का अ, जो किसी चीज़ पर कब्ज़ा कर लेंगे, अब वो आदमी जब आपके अगल-बगल दिखाई देगा तो आप उसको घुसने देंगे अपने घर में दोबारा, जहाँ पे आप कब्ज़ा किए हैं?
हम्म,
नहीं घुसने देंगे ना।
जी जी
कहेंगे भैया दिखाई दोगे तो मार देंगे, काट देंगे तुमको। समझ रहे हैं ना?
जी जी।
तो इन्होंने क्या किया ना कि सबकी भारत के तो हर इंसान का जो दिल है वो तो बुद्ध में बसता था, तो इन्होंने बौद्ध विहारों पे कब्ज़ा कर लिया। अब लोग जब कब्ज़ा कर लिया तो लोग जाते थे बौद्ध विहार पे तो भगाता था, मारता था, कहता दिखाई दोगे तो मार देंगे, काट देंगे तुमको। या तो तुम हमारे ब्राह्मण धर्म का बन जाओ, सु मतलब हमारे ब्राह्मण धर्म एक्सेप्ट कर लो। तो ये लोग कहते थे स्वाभिमानी थे, नहीं एक्सेप्ट करेंगे तो कहता था दिखाई दो तो मार देंगे तुमको, मुस्लिमों से ये करवाएँगे और तो भगाना शुरू किया ना, नहीं घुसने देता था टेंपल वगैरह में, तब वहाँ से अछूत परंपरा इसने शुरू करवाया है।
अच्छा, ये ये
टेंपल में हाँ, हाँ, टेंपल में ना घुसने देना ये उम, जब मुगलिया सल्तनत आने वाली थी आई तब से इन्होंने शुरू किया, उससे पहले तो महाविहार था। बौद्ध राजा थे, तब तो सब लोग जाते थे। सब लोग सब लोग जाते थे, तब तो कोई प्रतिबंध नहीं था।
जी
कभी सुना है आपने कि बौद्ध राजाओं ने कभी रोका हो किसी को?
हम्म, जी नहीं।
ये पूरा ब्राह्मण ने खड़ा किया ना, घुसने ही नहीं दिया, नहीं घुसने देंगे, इसमें सिर्फ़ अब मेरा अधिकार है।
तो वहाँ से अछूत परंपरा शुरू हो गई कि ये सब अछूत है, इनको घुसने मत देना, कहीं से मत घुसने देना, इनको पूरा बहिष्कृत कर दो। ये आ जाएँगे ना तो पहचान जाएँगे अपने बुद्ध को। तब तो वो लहंगा, चुनरी, साउर, ब्लाउज़ पहना बना के देवी-देवता बना पाया बुद्ध को, तब बना पाया ना जब उसके आदमियों को हटा दिया वहाँ से।
जी जी
ये पूरी कहानी हुई।
जी मतलब ये मतलब ओबीसी का जो फर्दर जो इन्होंने डिवाइड कर रखा है ये इन्होंने मुगल पीरियड में किया।
हाँ, ये पूरा का पूरा जो है अ, स देखिए राजा होना चाहिए ना। जब शासक आपका होगा, उसकी चाटुकारिता करते रहोगे तो आपका भी तो 2 काम करेगा।
जी जी जी।
आप उसका 10 काम करोगे तो वो आपका 1-2 काम नहीं कर देगा। अ, वही अगर बौद्ध राजा रहता तो वो तो सुनता नहीं फिर इनकी, वो तो फिर बुद्ध की सुनता ना वो।
जी।
वो तो फिर बुद्ध की सुनता, इक्वालिटी की बात करता वो।
अरे
हाँ।
एक सर छोटा सा एक क्वेश्चन बस और है। ये जो त्रिपिटक और विनय पिटक में सर अंतर क्या है? मैं ये थोड़ा सा आपके मतलब चैनल देखता हूँ तो इसमें ये दो अ, हमेशा आप जिक्र करते रहते हैं विनय पिटक त्रिपिटक, दोनों में अंतर क्या चीज है? क्या त्रिपिटक विनय पिटक का, का मतलब जो है कंबाइन हुआ रूप है?
देखें न नहीं, नहीं, इसको इसको मैं आपको बता देता हूँ। अ, इस पे जो है ना आ, एक चैनल है, शायद सम्यक कल्चर है, उस पे उन्होंने शायद बनाया है त्रिपिटक वगैरह पे। मैं आपको बता देता हूँ। देखें, इसमें क्या होता है कि त्रिपिटक को कहा गया है कि 3 पेटियाँ, मतलब 3 अलग-अलग कलेक्शन। एक है उसमें से सुत्त पिटक। तो सुत्त पिटक में कई सारे सेक्शन हैं, जैसे मध्यम निकाय है, दीघ निकाय है, उसी में जातक कथाएँ वगैरह सारी चीज़ें आती जाएँगी, तो वो पूरा एक कलेक्शन है उसमें। बहुत सारी किताबों का कलेक्शन है, उसको कहा जाएगा कि ये जो है सुत्त पिटक है। फिर विनय पिटक आएगा, उसमें बहुत सारे विनयों का, अलग-अलग विनयों का कलेक्शन है। फिर आएगा आपका अभिधम्म पिटक। तो अभिधम्म पिटक जो है वो काफ़ी बाद में जुड़ा गया है, बौद्ध भिक्षुओं का उसमें संग्रह है, बहुत सारी चीज़ें हैं। ये अ, थेरी-वेरी गाथा जो है और बहुत सारी चीज़ें जो काफ़ी बाद में ऐड की गई हैं, तो वो चीज़ें हैं, बुद्ध के बहुत बाद में ऐड की गई हैं। तो ये सब का कलेक्शन है। इस 3 पेटियों का कलेक्शन को कहा जाता है कि ये त्रिपिटक है। ठीक है ना?
अच्छा, इसी तरह से हर कंट्री ने अपना अलग अलग त्रिपिटक बना लिया।
हाँ। हाँ, बौद्ध भिक्षु सँभाल के रखते थे ना, बौद्ध भिक्षु अलग-अलग संघ था, अलग-अलग महाविहार था, तो हर जगह का जलवायु अलग है, हर जगह का पहनावा, खान-पान अलग है।
जी
अब कहीं पे पहले शुरू में नियम था कि एक बौद्ध भिक्षु जो है अपने महाविहार से अ, कहीं दूसरे जगह जाएगा तो सिर्फ़ 1 दिन किसी अतिथि के यहाँ रह सकता है। अ, पहले वो भी नहीं था, पहले था कि नहीं रुक सकता है अ, बौद्ध विहार में आना है, फिर नियम बना 1 दिन रुक सकता है, फिर आगे चल के बौद्ध भिक्षुओं ने उसको 3 दिन एक्सटेंड किया। तो ये अलग-अलग जगहों पे समय के अनुसार अपने नियम कानून को परिवर्तित कर सकते थे, इन्होंने कभी लकीर का फ़कीर नहीं बना। बुद्ध मार्ग की सबसे ख़ास बात रही कि इसमें कोई भी लकीर का फ़कीर नहीं है कि बुद्ध ने ये कहा है, वो कहा है।
जी जी।
ऐसा कुछ भी नहीं है इसमें, यही चीज़ थी इसमें। ठीक है वीर बहादुर जी, ओके।
ठीक, Okay, thank you.
हाँ, ओके। अच्छा, इसके बाद से यहाँ पे सूरज जी ने यहाँ पे लिखा है, एक पीढ़ी का पाखंड दूसरे पीढ़ी की परंपरा बन जाती है। बिल्कुल सही कहा है आपने सूरज जी। और गौतम गायकवाड़ लिखते हैं, जय भीम नमो बुद्धाय, आपका काम अच्छा है जी, शुक्रिया आपका। और इसके बाद से यहाँ पे ये मेटा गैलेक्सी जो हैं ये लिखते हैं, PM says outside he is from the land of Buddha, why don't he say it is it in this country. हाँ, ये आपका बहुत सुंदर प्रश्न है कि अपने देश में क्यों नहीं कहते। सबको पता है ना कहाँ पे क्या चीज़ कहने पर क्या फ़ायदा है, सबको पता है। बस अपने ही जो, अ, जो बहुजन समुदाय के लोग हैं, जो भारत के समण परंपरा के लोग हैं, बस इन्हीं को ये चीज़ नहीं पता है। बाकी जो पूरी दुनिया से जानता है, समझता है, सबको पता है बुद्ध की बात, अब भारत के इतिहास की बात, समण कल्चर की बात, बस अपने ही लोग इससे अजान हैं। तो यही चीज़ है। तो इसी के साथ आज का जो है हम लोग सेशन यहीं पे क्लोज़ करते हैं और मैं कहूँगा सभी साथियों से कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और फिर हम लोग ट्यूसडे को आते हैं। साथियों, Tuesday, Thursday, Sunday seven P M to eleven P M या 11:30 पी एम, इसी के बीच में रहता है सेशन। जुड़ने का बहुत आसान तरीका है, किसी भी जो चैट सेक्शन होता है जब लाइव होगी तो लिंक दी जाती है, उसको क्लिक करके आप जुड़ सकते हैं। अगर आप Patreon मेंबर पे जुड़े हुए हैं, जिसका लिंक हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में होता है, तो आपको वो सीधे-सीधे वहाँ पे, अ, लिंक प्रोवाइड कर दी जाती है जो Patreon मेंबर्स हैं। अगर आप नहीं मेंबर हैं तो फिर यहाँ चैट बॉक्स में आपको दिया जाता है, यहाँ से आप लिंक क्लिक करके आ सकते हैं। तो बहुत सिंपल सा प्रोसेस है। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का अंतिम तक बने रहने के लिए। और चलिए आप लोग आराम करें सभी लोग, फिर मिलते हैं ट्यूसडे सेवन पी एम पे।